Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं इस वीडियो लेक्चर से। क्लास 11th पॉलिटिकल थ्योरी की ये जो आपकी प्यारी सी बुक है, जी हाँ सच में प्यारी सी बुक है, इस बुक को हमने स्टार्ट किया है। पिछले वीडियो लेक्चर में मैंने आपको एक चैप्टर कंप्लीट कर चुका हूं, ठीक है। जो चैप्टर 1 था एक बेसिक इंट्रोडक्शन था सब्जेक्ट के बारे में। अब अगर हम वहां देखते हैं कि सब्जेक्ट क्या है, व्हाट इज पॉलिटिकल थ्योरी, तो political theory is the systematic study of political ideas और values. And what are those political ideas and values? तो उन्हीं पॉलिटिकल आइडियाज और वैल्यूज को अब आप सिस्टमैटिक वे में वन बाय वन पढ़ने वाले हैं। और जो पहला आइडिया आप पढ़ने वाले हो वो है फ्रीडम, आजादी। फ्रीडम एक बहुत अच्छी वैल्यू है, मतलब कह सकते हैं एक ऐसा आइडिया, एक ऐसा भाव है फ्रीडम, ठीक है, जो हर इंसान चाहता है, ठीक है, आजादी चाहते हैं हम। अब, अब फ्रीडम की जब बात करते हैं तो फ्रीडम भी बहुत ब्रॉड डायमेंशन के साथ आती है। क्या है, कैसे है, पॉलिटिकल थ्योरिस्ट जो होते हैं वो इस चीज को कैसे पढ़ते हैं, सारा सब कुछ हम सिस्टमैटिक वे में इस पूरे के पूरे चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। पहला वीडियो लेक्चर है, इंट्रोडक्टरी वीडियो लेक्चर होता है। इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको थीम बताता हूं कि चैप्टर किस बारे में है, और थीम बताने के साथ साथ मैं आपको ये बताता हूं कि हम कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। क्लियर है? तो ये सारी चीजों को हम इस चैप्टर में एक तरह से कह सकते हैं समराइज करने वाले हैं। एक थीम समझ में आ जाएगी आपको चैप्टर की, चैप्टर के टॉपिक्स क्लियर हो जाएंगे। फाइन, स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज जो है, तो बहुत लेमैन डेफिनेशन अगर हम रखते हैं उस चीज की, तो फ्रीडम, आप फ्रीडम को कब से जानते हो? ठीक है, फ्रीडम कोई इंसान नहीं है, लेकिन आप फ्रीडम का जो आइडिया है, फ्रीडम के बारे में जो सुनते हो तो कहां से सुनते आए हो? क्या होता है कि ह्यूमन बींग्स जब सीखते हैं ना कुछ भी चीज, तो एक प्रोसेस होती है, जैसे हम विजुअलाइज करते हैं। मतलब मैं तो ऐसे सीखता हूं और मुझे जितना मैंने पढ़ा है कि आप लोग भी ऐसे ही सीखते होंगे। जैसे मैंने बोला पॉलिटिशियन, तो पॉलिटिशियन बोलते ही आपके दिमाग में एक पिक्चर आई, ठीक है। तो वैसे क्या होता है कि हम विजुअलाइज करते हैं चीजों को। तो अब मैंने फ्रीडम बोला तो फ्रीडम शब्द सुनते से आप क्या विजुअलाइज करोगे? बहुत सारे लोग जो हैं तो फ्रीडम शब्द सुनते से ही आ, आ, देश आजाद हो रहा है वो उनके विजुअल मतलब वो हो जाता है विजुअलाइजेशन, ठीक है। जैसे इंडिपेंडेंस बोला तो नेशनल इंडिपेंडेंस डे जो है वो विजुअलाइज करने लगते हैं कि स्कूल में लड्डू मिल रहे हैं, ठीक है, तिरंगा लहरा रहा है, तो ये सारी चीजें। तो उसी तरह से फ्रीडम जो है ना, फ्रीडम की भी अगर हम बात करते हैं तो फ्रीडम हिस्ट्री में अगर आप उठा के देखोगे तो एक नहीं अनेक एग्जाम्पल है जहां पे हमें, जहां से हमें सीखने को मिलता है कि फ्रीडम एक इतना इंपॉर्टेंट वैल्यू है कि लोग उसके लिए हर हद तक जाने को तैयार थे, ठीक है। तो history is full of examples, history of full of incidents जहां पे आपको ये देखने को मिलेगा कि there are multiple heroic struggles for freedom, ठीक है, जहां पे आपको ये देखने को मिलेगा कि लोग लड़ रहे हैं, ठीक है, हीरोइक स्ट्रगल से लोगों ने अपनी जान की बाजी लगा दी है। और क्यों जान की बाजी लगाई है? सिर्फ आजादी के लिए, सिर्फ अपनी फ्रीडम के लिए, सिर्फ अपनी इंडिपेंडेंस के लिए।
ठीक है, तो अब आप बोलोगे सर ऐसा कब हुआ, कहां हुआ, तो दूर क्यों जाना, हम अपना ही एग्जाम्पल अगर लें, ठीक है, हम अपना ही एग्जाम्पल लें तो हमारे देश ने आजादी पाई कब, 1947 में। 1947 में हमें आजादी मिली, इंडिपेंडेंस मिली। तो उस इंडिपेंडेंस को ऐसा तो नहीं है कि ब्रिटिशर्स ने थाली में परोस के ला दी होगी इंडिपेंडेंस की, ये लो इंडिपेंडेंस ले लो। उस इंडिपेंडेंस के लिए कितने ही हमारे आ, कह सकते हैं जो फ्रीडम फाइटर्स थे, उन लोगों ने अपनी जान निछावर कर दी देश के ऊपर, ठीक है। उस फ्रीडम के लिए कितने ही लोग मुस्कुराते मुस्कुराते फांसी के फंदे पर झूल गए। तो इस सेंस में ये कैसा भाव है, सोचो कि लोग अपनी जान तक देने को तैयार हैं और उन्हें पता है कि हम जान दे देंगे, हमें आजादी से कोई लेना देना नहीं है, मतलब हम तो ऊपर चले जाएंगे ना, आजादी किसको मिल रही है, दूसरों को मिल रही है। तो अपने लोगों के लिए, अपने देश के लिए वो भाव, वो जो आइडिया है, वो जो वैल्यू है फ्रीडम का, वो लाने के लिए लोग अपनी जान तक देने को तैयार हैं, ठीक है। तो history is full of heroic struggles for freedom. In those heroic struggles you can you can see that people are even willing to sacrifice or die, people are even willing to sacrifice sacrifice their life or die, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ एक आइडिया के लिए, फ्रीडम के लिए। अब जब एक ऐसा आइडिया जिसके लोग जिसके लिए लोग मरने मारने पे उतारे हैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि हम सिर्फ जान देना ही जानते थे, लड़े भी है, लड़के हमने मतलब कह सकते हैं ना, आज़ादी छीनी भी है, आज़ादी ब्रिटिशर्स ने दे के नहीं गए, आज़ादी हमने छीनी भी है। अब क्या होता है देखो, हम आज़ादी को अभी सिर्फ नेशनल मूवमेंट तक ही सीमित रख के पढ़ते हैं ऐसे, क्यों? क्योंकि वो रिसेंट पास्ट है, मॉडर्न इंडिया का पास्ट है, तो हम उसको ऐसे पढ़ लेते हैं कि हाँ आज़ादी हमें अभी सौ साल का लंबा स्ट्रगल रहा, ये सारी चीज़ें, वो ये सब कुछ। लेकिन ऐसा नहीं है कि आज़ादी के लिए पहले लोग नहीं लड़ते थे। अगर आप देखोगे तो मिडिवल पीरियड में भी हमारे जो रूलर्स रहे, राजा रहे, महाराजा रहे, उन लोगों ने अपनी स्वतंत्रता के लिए, आज़ादी के लिए क्या किया, अपनी जान निछावर की है, ठीक है। जैसे जो फॉरेन इन्वेडर्स थे या फिर कह सकते हैं कि जो फॉरेन रूलर्स थे जो यहाँ पे आकर रूल करने लगे, तो लोगों ने अपना स्वाभिमान, अपनी स्वतंत्रता को सबसे ऊपर रखा, बाकी दूसरी चीज़ों को पीछे रखा, ठीक। वो घास की रोटी खाना पसंद कर गए, लेकिन आ, मतलब इंडिपेंडेंस के साथ में, अपनी फ्रीडम के साथ में कॉम्प्रोमाइज नहीं किया उन्होंने। फिर यही चीज़ आप एंशिएंट हिस्ट्री में उठा के देख लोगे तो जो फॉरेन इन्वेडर्स आए उनसे लड़ते रहे लोग, लेकिन अपनी इंडिपेंडेंस को नहीं छोड़ा। तो इंडिपेंडेंस एक, कह रहा हूं मैं आपको, एक बहुत ही सेंसिटिव इशू हो जाता है। फ्रीडम एक ऐसा आइडिया हो जाता है जिसके लिए हर चीज से गुजरने के लिए इंसान तैयार हो जाता है, ठीक है, एवरीथिंग फॉर फ्रीडम। तो हम कह सकते हैं, ठीक है, हम कह सकते हैं कि फ्रीडम क्या है इंसान के लिए, फ्रीडम क्या है, तो आप बोलोगे सर फ्रीडम इंसान के लिए सब कुछ है, सब कुछ तो है फ्रीडम, लेकिन उसको अगर आप वर्ड्स में क्या कह सकते हैं फ्रेम करोगे तो freedom is the desire of people to be in control of their own lives. और ये सारी चीजें इंसान जान तक देने को क्यों तैयार हो जाता है फ्रीडम के लिए, क्योंकि इंसान चाहता है कि उसकी जो लाइफ है, ठीक है, उसकी जो डेस्टिनी है, उस पर उसका ही अधिकार रहे, ठीक। जैसे अब क्या होता है कि कोई फ्री नहीं है, कोई फ्री नहीं है मतलब किसी को बंदी बना के रखा है। अब बंदी बना के रखा है तो मैं आपको बहुत ग्राउंड लेवल के एग्जांपल से बता रहा हूं, किसी को बंदी बना के रखा है तो क्या उसका उसकी लाइफ पर अधिकार होगा? नहीं, उसको बांध के रखा होगा बेड़ियों में, ठीक है, उससे बोल दिया जाएगा इधर से इधर चलो, वो उधर जाएगा, उससे बोल दिया जाएगा इधर से इधर चलो, वो उधर जाएगा, ठीक। तो इस सेंस में क्या है, लोग फ्रीडम इसलिए चाहते हैं क्योंकि freedom is a desire of the people to be in control of their own life. उनकी उनकी लाइफ पे उनका खुद का कंट्रोल रहे, and destinies, and to have the opportunity to express themselves, and to have the opportunity to express themselves, इस शब्द को अंडरलाइन करो, उसको समझना, ठीक है, express themselves freely through their choices and activities. क्या है कहानी, कहानी समझो। अब फ्रीडम की जब बात आती ना, तो जैसे मैंने आपसे बोला विजुअलाइज करो फ्रीडम, मैंने बोला तो अधिकतर हम क्या सोच लेते हैं, किसी को बंदी बना के रखा है, एक पिंजरे के अंदर एक तोते को बंद करके रखा है, फ्रीडम मतलब हम किसी को बांध के रखना फ्रीडम के अगेंस्ट समझते हैं, लेकिन किसी को बांध के रखने से भी ज्यादा फ्रीडम का नोशन होता है, फ्रीडम का होराइजन इससे भी ज्यादा होता है। कैसे? फॉर एग्जाम्पल, आपको पूरी छूट दी, आपको जहां जाना है वहां जाओ, आप हिमालय पे घूम के आओ, आप स्विट्जरलैंड चले जाओ, आप अफ्रीका चले जाओ, आपको जहां घूमने जाना है घूमने जाओ, ठीक है, यू आर फ्री, ठीक है, फ्रीडम है आपके पास, बोलोगे हाँ फ्रीडम है सर, लेकिन मैं बोल दूंगा कि आप मुंह से एक शब्द नहीं बोलोगे मेरे पूछे बिना, ठीक है, मेरी परमिशन के बिना आप एक शब्द नहीं बोलोगे। तो अब यहां पे क्या हो गया, फिजिकली तो आपको फ्रीडम दे दी गई है कि आप, आप हाथ पैर आपके चारों खुले हैं, बांध के नहीं रखा है आपको, आपको जहां जाना है वहां जाओ, ठीक है, आप सोच भी सकते हो, आपको जो सोचना है वो सोचो, लेकिन आप बोलोगे नहीं। तो फ्रीडम के अंदर ये पार्ट भी आता है। वही मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि आप फंडामेंटल राइट में जब फ्रीडम, राइट टू फ्रीडम को पढ़ते हैं, तो फ्रीडम का नोशन जो है, फ्रीडम का होराइजन जो है ना, उस फंडामेंटल राइट का होराइजन सिर्फ फ्री मूवमेंट तक सीमित नहीं है, सोचने में, आपके कर्म में, ठीक है, you are free to act, ठीक है, आप जैसा करना चाहें वैसा करो, ठीक है, आप जैसा सोचना चाहें वैसा सोचो, आप जैसा बोलना चाहें वैसा बोलो। तो फ्रीडम का जो आ, कह सकते हैं होराइजन है, ठीक है, फ्रीडम जिस पैरामीटर्स पे आप देखते हो वो बहुत बड़े होते हैं और इंसान उन्हीं सारे पैरामीटर्स पे अपनी फ्रीडम को एंजॉय करना चाहता है, ठीक है। तो individuals as well society seek independence, और ये जो फ्रीडम का नोशन है तो ये इंडिविजुअल लेवल पर इंडिविजुअल भी चाहता है कि उसे आजादी मिले, सोसाइटल लेवल पर हर सोसाइटी भी चाहती है। जैसे आप देखोगे इंडियन सोसाइटी जो थी, तो जब हम कॉलोनियल पास्ट में जी रहे थे, जब हमारे ऊपर क्या था, जब हमारे ऊपर ब्रिटिश रूल था, जैसे कह सकते हैं हम कि जब वो लोग हमारे ऊपर, उन लोगों का शासन था, ठीक है, ब्रिटेन का शासन था, तब क्या हो रहा था, तब इंडिविजुअल्स की तो फ्रीडम गई जो गई, ठीक है, पूरी की पूरी सोसाइटी जो है, पूरी की पूरी सोसाइटी क्या कर रही थी, गुलाम बनी हुई थी। पूरी की पूरी सोसाइटी किसके अंडर में थी, ब्रिटेन के अंडर में थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर में थी। तो उस सेंस में क्या होता है कि individuals as well as society both seek independence. अब अच्छा, इंडिपेंडेंस चाहिए क्यों, गुलाम है तो गुलाम बन के बैठे रहो, लेकिन गुलाम बन के जब आप बैठते हो ना, तो आप अपनी आइडेंटिटी खो देते हो। समझना इस चीज को। आपको जैसे वही आजादी है मूवमेंट की, लेकिन आपको कुछ बोलने नहीं दूंगा मैं, ठीक है, कुछ बोलने नहीं दूंगा, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है आपको। अब जब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है तो उस केस में क्या होगा आपके साथ, दो मिनट के लिए खुद सोचो। उस केस में आपके साथ ये होने वाला है कि आप अपने विचारों को व्यक्त नहीं कर पाओगे। आप सोचोगे, आप घूमोगे, सारी चीजें करोगे, लेकिन आप अपने विचारों को व्यक्त नहीं कर पाओगे, आप बोल के नहीं बता पाओगे अपने थॉट किसी को। अब जब आप अपने थॉट नहीं किसी को बोल के बता पाओगे तो क्या आप अपनी आइडेंटिटी को रख पाओगे लोगों के सामने? नहीं। आप क्या बन जाओगे? आप बस एक चलते फिरते पुतले की तरह रहोगे जो खा रहा है, पी रहा है, घूम रहा है, सोच भी रहा है, लेकिन वो कुछ बोल नहीं पा रहा है। क्यों? क्योंकि उसकी आइडेंटिटी वो एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा, वो फ्री नहीं है। ठीक है, तो इस सेंस में सोसाइटी, इंडिविजुअल, सभी लोग इंडिपेंडेंस सीक करते हैं। क्यों? To protect their culture and future. ठीक है, वो अपनी आइडेंटिटी, अपने कल्चर को प्रोटेक्ट कर पाएंगे कब? जब वो फ्री होंगे। ठीक है, when they, when they would be in control of their own lives and destinies. ठीक है, जब उनके पास में अधिकार होगा कि वो अपने चीजों को, अपने आइडियाज को, अपने थॉट्स को, अपने कल्चर को, अपने भविष्य को अपने हिसाब से संभाल सके। ठीक है, तब जाके कहीं फ्रीडम मिलती है। या फिर कह सकते हैं कि इसी, इसी टेस्ट के कारण क्या है, लोग मरने मारने को तैयार रहते हैं। इसी टेस्ट के कारण लोग, people are willing to sacrifice their life. क्यों? क्योंकि उन्हें चाहिए कि उनकी लाइफ पे उनका पूरा अधिकार हो। ठीक है, और ये हर इंडिविजुअल चाहता है, हर सोसाइटी चाहती है, आप भी चाहते हो, मैं भी चाहता हूं। ठीक, गुलामी किसी को पसंद नहीं। तो इस सेंस में ये आइडिया जो है, ये आइडिया बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है फ्रीडम का। क्लियर हुआ? ठीक है, अब देखो एंजॉयमेंट ऑफ फ्रीडम समझना, देखो बहुत ब्रॉड डायमेंशन बता रहा हूं मैं आपको इस आइडिया के। वैसे आपने फंडामेंटल राइट्स में जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क वाली बुक में मैंने जब आपको फंडामेंटल राइट बताए तो वहां पे भी थ्योरी से जोड़ के बताइए चीजों को। ठीक है, तो अगर पहले वो बुक पढ़ ली है तो रिलेट करना और आसान हो जाएगा चीजों को। ठीक है, जैसे यहां पे क्या है कि enjoyment of freedom, enjoyment of freedom requires some rules and regulations. ठीक है, मतलब हम कह सकते हैं कि फ्रीडम को एंजॉय करना है तो करो, लेकिन उसके ऊपर आप मतलब उस फ्रीडम के ऊपर कुछ कॉन्स्ट्रेंट्स भी रहेंगे। आप सभी का ध्यान इधर ही जा रहा होगा, मुझे पता है, अभी समझाएंगे, रुको। ठीक है, देखो समझना आइडिया क्या बोल रहा हूं। एक तरफ तो मैं फ्रीडम का क्या बन गया, बहुत बड़ा, वो बन गया सपोर्टर कि फ्रीडम तो बहुत इंपॉर्टेंट आइडिया है, हिस्ट्री हमारी फ्रीडम पे बेस्ड है पूरी की पूरी। आप अगर जैसे आगे देखोगे तो आगे सोसाइटी, इंडिविजुअल सभी लोग फ्रीडम को चाहते हैं। लेकिन मैं आपको यहां पे एक चीज ये भी बोल रहा हूं कि आपको अगर फ्रीडम एंजॉय करना है ना, तो फ्रीडम एंजॉय करना हो तो कुछ रूल्स और रेगुलेशन के दायरे में रह के करना होगा। मतलब आपकी आजादी के ऊपर कुछ कॉन्स्ट्रेंट्स लगाए जाएंगे। अब आपके मन में सवाल आया होगा क्या कि कॉन्स्ट्रेंट्स लगा, लगा दोगे तो फिर फ्रीडम कैसी सर? ठीक है, मतलब आप जब बोल रहे हो कि फ्रीडम तो है आपके पास, लेकिन उस फ्रीडम पे कुछ रोक, रोक होगी, और रोक लगाना ही एक तरह से क्या है, फ्रीडम को रोकना है, तो फिर ये फ्रीडम फ्रीडम कैसे रह गई है? लेकिन नहीं बाबू, ठीक है, यहां पे गहराई से समझना होगा कंसेप्ट को, और ये इसीलिए पॉलिटिकल थ्योरी में पढ़ रहे हैं हम। क्या कि फ्रीडम का मतलब ये नहीं कि आप जैसा चाहो जो चाहो वो करो। अब जैसे क्या होता है कि जब कॉन्स्ट्रेंट्स लगाए जाते हैं ना फ्रीडम के ऊपर, फ्रीडम के ऊपर कॉन्स्ट्रेंट्स मतलब रुकावटें या फिर कुछ रूल्स रेगुलेशन डाली जाती है फ्रीडम के ऊपर, तो it make us feel free from insecurity and provide us condition to develop our self. ठीक है, it make us free, make us feel free from insecurity and provide us condition to develop our self. गहराई समझो इस स्टेटमेंट की। यहां पे मैंने क्या बताया आपको कि फ्रीडम क्या होता है कि लोग चाहते हैं फ्रीडम में कि They should have control of their own lives, मतलब उनके जीवन के साथ क्या होना है ये खुद वो तय करें, ठीक। अब क्या होता है, अगर आपने सभी को आजादी दे दी कि आपका जीवन है, आपको जैसे करना है वैसे करो, जो करना है वो करो, ठीक है, तो उसमें लोग क्या करने लगेंगे पता है, उसमें लोग सिंपल सी चीज ये है कि फिर जंगल राज चलेगा। जंगल राज कैसे चलेगा कि जो पावरफुल है ना वो पावरफुल वीक को डराएगा, धमकाएगा, ठीक है। पावरफुल जो है तो वो बोल देगा भैया फ्रीडम है, ठीक, फ्रीडम है तो मैं अपने हिसाब से कुछ भी करूं, ये चिकारा बन जाएंगे लोग, ठीक है। लोग फिर एक दूसरे का मर्डर कर देंगे, जो पावरफुल है वो तो सर्वाइव कर जाएगा, जो वीक है वो क्या है, वो वीक अपनी खुद की लाइफ को एंजॉय नहीं कर पा रहा, ठीक है। जो उनकी डिजायर है, they have the desire to have control on their own life, ठीक है, तो वो अपनी खुद की लाइफ पे कंट्रोल चाहते हैं, लेकिन पावरफुल लोग उन वीक लोगों को सर्वाइव नहीं करने देंगे, तो उनकी फ्रीडम का क्या हुआ, ठीक है। तो फ्रीडम एक तरह से किसी की फ्रीडम एंजॉय करते करते किसी की फ्रीडम तो क्या हो गई है, चले गई। तो उस सेंस में फ्रीडम का एक आइडिया, एक डेफिनेशन ये भी होती है कि फ्रीडम हमें क्या फील करवाए, हमें जो सेंस ऑफ इनसिक्योरिटीज है, ठीक है, उनसे क्या करवाए, मुक्ति दिलवाए, ठीक है। Freedom should make us feel free from insecurity, ठीक, हमें ऐसा लगे कि नहीं हमारी जीवन जो है, हमारी लाइफ जो है उस पर हमारा कंट्रोल है और दूसरे हमें कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं। उनकी लाइफ में वो कुछ भी करें छत पे जाके, ठीक है, वो रात में दो बजे डीजे बजाना है उनको बजाए, लेकिन अगर वो हमें डिस्टर्ब कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, तो हमारी लाइफ पे जब वो आ, आ, क्या कर सकते हैं, एनक्रोच करेंगे, तो हमारी फ्रीडम भी तो ये है कि हम आराम से सोएं, लेकिन वो आराम से सोने नहीं दे रहे हैं हमें। तो इस सेंस में एक बैलेंस बहुत जरूरी है। तो बैलेंस कहां से आएगा, जब आप क्या करोगे, कुछ रूल्स रेगुलेशन लगाओगे, ठीक है, आर्बिट्रेरी फ्रीडम के ऊपर कुछ कांस्टेंट लगाओगे, और उन कांस्टेंट की मदद से ही क्या कर सकते हैं हम, we can make that constant can make us feel free from insecurity and provide us conditions to develop ourselves, ठीक है। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना कि फ्रीडम जो है, फ्रीडम का मतलब ये नहीं होता कि अनलिमिटेड uh, कह सकते हैं आर्बिट्रेरी पावर्स दे दी जाए आपको, ठीक है। Freedom comes with constraints and those constraints are very much essential. हम क्या कह सकते हैं यहाँ पे, uh, यहाँ पे आप कह सकते हो कि फ्रीडम का मतलब ये नहीं कि आपको जो लग रहा है आपके हिसाब से सही है आप वो करो, आपको सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से चीजों को देखना होगा, ठीक है। और उसी चीज को पॉलिटिकल थ्योरी में समझाया जाता है। तो political theory, political theory tries to evolve these principles कि फ्रीडम कहाँ, कितनी, कैसी सही होगी, ठीक है, क्या क्या डायमेंशंस हैं, वो सारी चीजें जो है आप इस चैप्टर में जानने को मिलेगी आपको। और मजेदार तरीके से पॉलिटिकल साइंटिस्ट जो है, फिलोसोफर जो है, तो उनके पॉइंट ऑफ व्यू से आपको फ्रीडम जानने को मिलेगी, समझने को मिलेगी, ठीक है। जैसे अब क्या होता है कि मैंने आपको बताया ना कि बहुत लाइव सब्जेक्ट है, लाइव सब्जेक्ट ऐसा कि आप जोड़ सकते हो, अपने आजू बाजू कनेक्ट कर सकते हो चीजों को। तो एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं कि फ्रीड, आप बोलोगे फ्रीडम है, घर से बाहर निकलना है हमें, हमें जैसे घूमना है वैसे घूमने दो, ठीक है, लेकिन अभी लॉकडाउन लगा दिया गवर्नमेंट ने, तो आप मुझे दो मिनट के लिए बताओ कि इससे आपकी फ्रीडम एनक्रोच हुई क्या, ठीक है, इससे आपकी फ्रीडम खत्म हुई क्या? अब आप एक, एक व्यू पॉइंट तो ये रहेगा कि हाँ सर फ्रीडम खत्म हो गई, लॉकडाउन में अब हमारे को अंदर बंद कर दिया, बाहर निकलने नहीं दे रहे, बाहर जा रहे हैं तो पुलिस वाले डंडे से मार रहे हैं, ठीक है। तो उस सेंस में क्या हो रहा है, उस सेंस में आपको ऐसा लगता है कि फ्रीडम खत्म हो गई है, लेकिन वो कांस्टेंट जरूरी है, ठीक है, वो रूल्स एंड रेगुलेशन जरूरी है। क्यों? ताकि क्या हो, ताकि आपको बचाया जा सके है कोरोना वायरस से, ठीक है। तो उस सेंस में फ्रीडम का एक डायमेंशन नहीं है, फ्रीडम मल्टीपल डायमेंशन से देखी जानी चाहिए, और वो जो उसके प्रिंसिपल्स हैं वो इवॉल्व होते हैं, उन सारे प्रिंसिपल्स को एक्सप्लेन किया जाता है पॉलिटिकल थ्योरी में, ठीक है। तो freedom, socially necessary constraint and other restriction. तो फ्रीडम को आप कैसे देखना, आप आपकी फ्रीडम के पर्सपेक्टिव से देखना, लेकिन उसी के साथ साथ सोशली नेसेसरी कंस्ट्रेंट्स को भी कंसीडर करना। सोशली नेसेसरी कंस्ट्रेंट्स जैसे लॉकडाउन जो हुआ, तो लॉकडाउन एक आ, कह सकते हैं कि एक सोसाइटल नीड थी, अगर नहीं लगाते तो क्या है कि कितने ही लोगों की जानें चली जाती है। आपको मान लो आप पॉजिटिव रहते हैं और अगर आपको छोड़ दिया जाता तो लोगों के घर पे जा जाके आप दरवाजे ठोक ठोक के आते हैं, सबको कोरोना वायरस देखे आ जाते हैं, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है, फ्रीडम जो है, तो फ्रीडम अपने आप में तो जो आइडिया है वो समझेंगे ही समझेंगे कि फ्रीडम, और उसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि फ्रीडम कैसे एक सोशली नेसेसरी कंस्ट्रेंट है, और इसके साथ साथ में जो दूसरे रिस्ट्रिक्शंस हैं, दूसरे डायमेंशन हैं, वो सारी चीजें आपको इस चैप्टर में जानने को मिलेगी। आया ना समझ में? तो I hope the theme is clear, ठीक है। मैंने आपको थीम बता दी है। Now what we are going to study in this chapter, topics कौन कौन से पढ़ेंगे हम? तो देखो, सबसे पहले हम दी आइडियल ऑफ फ्रीडम में हम दो केस स्टडी देखेंगे, दो एग्जाम्पल देखेंगे। दो एग्जाम्पल किस किस के देखेंगे, एक नेल्सन मंडेला का, दूसरा आंग सान सू की, ठीक है। तो आंग सान सू की और नेल्सन मंडेला का एग्जाम्पल देखने वाले हम हम इनकी कहानी देखेंगे कि इन लोगों ने कैसे, why they are known as the ideals of freedom, ठीक है, उन्होंने क्या किया ऐसा आजादी के लिए, तो उनकी कहानी पढ़ेंगे, दो मजेदार कहानियां हैं, ठीक। फिर आगे क्या देखेंगे हम, व्हाट इज फ्रीडम। तो सवाल यही आता है कि हम फ्रीडम चैप्टर पढ़ रहे हैं तो इससे सिस्टमेटिक तरीके से स्टार्ट किया जाएगा, व्हाट इज फ्रीडम, फ्रीडम का आइडिया आखिर है क्या, क्या बताना चाहता है फ्रीडम। फिर कंसेप्ट ऑफ स्वराज। देखो तो मैंने आपको बताया एक चीज शायद अभी नहीं बताई तो अब बताता हूं कि फ्रीडम का जो ये आइडिया है ना, तो लिबर्टी, इक्वालिटी, जस्टिस, ये सारे आइडियाज जो हैं, ये आइडियाज कहीं ना कहीं फ्रेंच रेवोल्यूशन से, जो मॉडर्न पॉलिटिकल थिंकर्स है वो इन सारे आइडियाज को एट्रीब्यूट करते हैं फ्रेंच रेवोल्यूशन को, कि फ्रेंच रेवोल्यूशन से ओरिजिनेट होकर आया। लेकिन फ्रीडम जो है, तो फ्रीडम का जैसे जो हमारा इंडिजीनियस कंसेप्ट रहा है स्वराज का, ठीक है, तो स्वराज का कंसेप्ट क्या है, महात्मा गांधी क्या कहते हैं, तो उसे हम बताएंगे आपको, ठीक है। जो बॉक्स में डिटेल उसे डिस्कस करेंगे कि concept of Swaraj, what is the concept of Swaraj, Bal Gangadhar Tilak क्या कहना चाहते थे स्वराज के कंसेप्ट के हिसाब से, वो मैं आपको बताऊंगा। फिर दी सोर्स ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स, तो सोर्स ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स, अब मैंने आपको बताया फ्रीडम क्या है। फ्रीडम एक तरह से आपको फ्री कर देना, ठीक है। Freedom is giving you the ability to develop yourself, आप अपने आप को डेवलप कर लो, आप अपनी लाइफ पे खुद कंट्रोल कर लो, वो आपकी फ्रीडम हो गई है, ठीक है। But that freedom comes with some constraints, ठीक है, कुछ उसके ऊपर क्या रहते हैं, रूल्स रेगुलेशन आएंगे। तो वो रूल्स रेगुलेशन कहां से आएंगे, क्यों आना चाहिए, ठीक है, क्या क्या जरूरत है उनकी, why do we need such constraints, तो वो सारी चीजें हम समझेंगे इन पैराग्राफ्स में, इन टॉपिक्स में। फिर उसके बाद में क्या है, जैसे फ्रीडम से जुड़ी हुई आइडियोलॉजी है एक, कौन सी है, लिबरलिज्म। तो ये लिबरलिज्म मैंने आपको पिछले चैप्टर में बताया भी था कि सारी आइडियोलॉजीज को एक बार ब्रशअप कर लेना जो आप नाइन्थ क्लास में, टेंथ क्लास में कहीं कहीं चैप्टर्स के बीच में पढ़ के आए हो। देखो तो वो चीजें अगर आपने वहां पे सिर्फ एक शब्द की तरह पढ़ी थी कि लिबरलिज्म सर आंसर में याद करके लिख देंगे लिबरलिज्म खत्म, तो वैसा नहीं काम करना था बाबू, ठीक है। उस चीज को अच्छे से समझना था। अगर वहां पे आप समझ के आए हो तो आज मजा आएगा आपको, ठीक है। लिबरलिज्म आइडियोलॉजी जो है इसे समझेंगे, टेंशन मत लो। कुछ लोग सोच रहे होंगे सिर पकड़ लिया होगा हमने, वहां तो समझी नहीं थी, आज समझाऊंगा मैं आपको, ठीक है। तो क्या होगा कि आप यहाँ पे सीखोगे लिबरलिज्म का आइडिया क्या है। हार्म प्रिंसिपल जो है, तो जॉन स्टुअर्ट मिल के प्रिंसिपल्स के साथ में हम देखेंगे हार्म प्रिंसिपल में वो क्या कहना चाहते हैं। फ्रीडम के अलग अलग डायमेंशन जो आपको समझना चाहिए कि फ्रीडम को इस नजरिए से भी देखा जा सकता है, फ्रीडम को इस नजरिए से भी देखा जा सकता है, वो सारी चीजें हम हार्म प्रिंसिपल में पढ़ेंगे। Negative and positive concept of liberty, liberty के दो कंसेप्ट होते हैं, ठीक है। फ्रीडम लिबर्टी क्या है, ये सारी चीजें भी मैं आपको आगे बताऊंगा। फ्रीडम और लिबर्टी में डिफरेंस कैसे, क्या ओरिजिनेट हो सकते हैं। तो ये तो पूरा ट्रेलर है, अभी पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है, नेगेटिव लिबर्टी पॉजिटिव लिबर्टी का क्या कंसेप्ट है वो आपको समझाएंगे। साथ ही साथ में freedom of expression John Stuart Mill जो है, तो जॉन स्टुअर्ट मिल के हिसाब से फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन क्या है। मैं आपसे कहा ना कि फ्रीडम सिर्फ आपके मूवमेंट तक सीमित नहीं है, वो आपके थॉट्स, सोचना, अपने आप को एक्सप्रेस करना, इन सारे डायमेंशंस पे भी आ, मतलब इन सारे डायमेंशंस पे तोली जाती है फ्रीडम। तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है जॉन स्टुअर्ट मिल जो है उन्होंने क्या आइडिया दिया है उनके बारे में समझेंगे। जॉन स्टुअर्ट मिल के बारे में भी थोड़ा बताऊंगा मैं आपको। तो ये पूरा हमारा ग्राउंड है, इस ग्राउंड के अंदर अब हम क्या करने वाले हैं, फ्रीडम को समझने वाले हैं। इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दी आइडियल ऑफ फ्रीडम। दो एग्जाम्पल होने वाले हैं हमारे पास में, हम नेल्सन मंडेला के बारे में पढ़ेंगे और दूसरा हम आंग सान सू की के बारे में पढ़ेंगे। अब इन दो एमिनेंट पर्सनालिटीज के बारे में पढ़ेंगे और इन दोनों के लाइफ को, ठीक है, इनके लाइफ के स्ट्रगल को आपको फ्रीडम से जोड़ना है, फ्रीडम के आइडिया से जोड़ना है। कैसे, क्या, कितना, वो सारा सब कुछ अभी आपको वीडियो में समझ में आ जाएगा, चीजें कनेक्ट करते चलना बस। नेल्सन मंडेला, ठीक है, नेल्सन मंडेला को याद किया जाता है साउथ अफ्रीका को अपार्थाइड रिजीम से आजादी दिलाने के लिए। एक बहुत लंबा स्ट्रगल किया उन्होंने, ठीक है। तो अगर थोड़ा सा आपको और बेसिक्स से बताएं तो अपार्थाइड रिजीम साउथ अफ्रीका में चलता था, ये आप क्लास नाइन्थ में और भी छोटी क्लासेस में पढ़ के आए हो, जहां पे रंग के आधार पर, ठीक है, ब्लैक्स, व्हाइट्स और कलर्ड के बीच में डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था। कलर्ड का मतलब ये नहीं कि रेनबो की तरह लोग होते थे, ठीक है, कलर्ड का मतलब ये है कि जो नॉन ब्लैक्स होते थे, जैसे इंडियंस थे, तो महात्मा गांधी भी जब गए थे साउथ अफ्रीका तो उनके साथ भी डिस्क्रिमिनेशन हुआ था। मजे की बात क्या है कि नेल्सन मंडेला जो हैं तो वो महात्मा गांधी से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे, उन्हीं के आइडियाज से प्रेरणा लेते हुए, उन्हीं के आइडियाज से इंस्पिरेशन लेते हुए उन्होंने नॉन वायलेंस को अडॉप्ट किया और अपने देश को इस अपार्थाइड रिजीम से आज़ादी दिलाई। कैसे, क्या, सारी चीज़ें समझते चलो। देखो तो he is Nelson Mandela, clear है। और इनकी जो ऑटोबायोग्राफी है, ऑटोबायोग्राफी उसका टाइटल क्या है, long walk to freedom, long walk to freedom. Idea आ गया हमारा फ्रीडम। अब देखो समस्या क्या है, अगर आप देखेंगे तो
जो साउथ अमेरिका में अपार्थाइड रिजीम चलता है, उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी में इन्हीं सारी चीजों के बारे में बताया। In his autobiography he talks about the apartheid regime in South Africa. उसमें क्या होता था कि रंग के आधार पर लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव होता था। व्हाइट्स के लिए सारी फैसिलिटी, ब्लैक्स के लिए कुछ नहीं। आ, जैसे बहुत सारी मूवीज भी बनी है इनकी ऑटोबायोग्राफी जो है, और उसके अलावा भी इनके लाइफ से जुड़ी बहुत सारी मूवीज बनी है। तो कुछ मूवीज देखना अगर आप देख पाओ तो, तो उसमें आपको समझ में आएगा कि कैसा डिस्क्रिमिनेशन। प्लेग्राउंड, इधर व्हाइट्स जो हैं, ठीक है, जो माइनॉरिटी व्हाइट्स थे, जो कभी कह सकते हैं कभी जिन्होंने कॉलोनी बना के रखी, तो ऐसे देखा जाए तो कॉलोनाइजेशन तो खत्म हो गया था, लेकिन वो अपार्थाइड रिजीम जो था तो वो बाय लॉ वहां पे लागू था, जिसमें डिस्क्रिमिनेशन जो था तो वो गवर्नमेंट खुद करती थी। तो गवर्नमेंट ने हॉस्पिटल बनाए व्हाइट्स के लिए, वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी, सारा सब कुछ। ब्लैक्स के लिए क्या है, ब्लैक्स जो है तो वो स्ट्रेचर पे ही अपनी जान गंवा दे रहे हैं। प्लेग्राउंड की बात आएगी तो ब्लैक्स के जो प्लेग्राउंड इतने गहरे गड्ढे हैं उसमें कि बच्चे गिर जाएं तो बॉल तो भी गई और बच्चे भी गए, और व्हाइट्स के ग्राउंड बहुत अच्छे हैं, ठीक है। उसके अलावा पब्लिक टॉयलेट्स, ट्रांसपोर्टेशन, हर चीज में, पब्लिक फैसिलिटीज में डिस्क्रिमिनेशन था इस तरह का, ठीक है। और ये जो डिस्क्रिमिनेशन था ये सेग्रीगेशनिस्ट पॉलिसीज के द्वारा चलाया जाता था। मतलब सेग्रीगेशनिस्ट पॉलिसी मतलब क्या है कि अपार्थाइड सिस्टम जो था it was based on the segregation, कि सारी व्हाइट्स की चीजें अलग होगी, सारे ब्लैक्स की चीजें अलग होगी। ब्लैक्स और व्हाइट के बीच में स्ट्रिक्ट सेग्रीगेशन, स्ट्रिक्ट सेपरेशन था, ठीक है। सेपरेशन था वहां तक ठीक है, लेकिन उस सेपरेशन में भी फिर क्या है, ऊंच नीच बहुत ज्यादा थी, सब कुछ व्हाइट्स के लिए, ब्लैक्स के लिए कुछ नहीं, ठीक है। इस तरह का सिस्टम जो था वो साउथ अफ्रीका में एग्जिस्ट करता था। और अपनी जो ऑटोबायोग्राफी है, अपनी ऑटोबायोग्राफी में नेल्सन मंडेला इस पूरे के पूरे सिस्टम के बारे में लिखते हैं, बढ़ चढ़ के लिखते हैं, ठीक है, अपने पूरे विचार व्यक्त करते हैं। तो सेग्रीगेशनिस्ट पॉलिसी जो थी व्हाइट रिजीम में, व्हाइट रिजीम क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि व्हाइट जो है वो डोमिनेट कर रहे थे उस समय पे साउथ अफ्रीका पे, ठीक है।
तो अगर आप एक फैक्ट समझोगे तो 1994 में इस अपार्थाइड रिजीम से आज़ादी मिलती है साउथ अफ्रीका को। 1994 में इस अपार्थाइड सिस्टम से आज़ादी मिलती है। तो आप समझ लो कि ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, ऐसे नहीं कोई आज से हज़ार दो हज़ार साल पुरानी बात करें तो आप इस चीज़ को मान भी लोगे कि, कि हाँ ब्लैक्स और व्हाइट के में डिस्क्रिमिनेशन होता होगा, ठीक है। तो ये रिसेंट पास्ट की बात है, हमें आज़ादी मिल गई, हमने आज़ादी मिलने के बाद बहुत कुछ कर लिया, हमारी इकोनॉमी जो है ग्रो करना स्टार्ट हो गई है। उस टाइम पीरियड की बात करें हम, उस टाइम पीरियड में इस तरह का डेवलपमेंट देखने को मिल रहा था साउथ अफ्रीका में। साउथ अफ्रीका में लोग उस टाइम पीरियड पे ब्लैक्स और व्हाइट्स के बीच में रेशियल डिस्क्रिमिनेशन को फेस कर रहे थे, ठीक है। तो अब क्या है, समस्या क्या थी पता है कि ये जो अपार्थाइड रिजीम था, ये जो सेग्रीगेशनिस्ट पॉलिसीज थी, तो due to these policies humiliation, hardship and police brutalities were suffered by blacks, ठीक है।
क्या होता था कि जब ये अपार्थाइड रिजीम चल रहा था तो ब्लैक्स को बहुत ज्यादा सफर करना पड़ता था हर मायने में। इकोनॉमिक हार्डशिप्स होती थी, काम नहीं है, काम है तो पैसा नहीं है, समस्याएं, कोई फैसिलिटी नहीं है उनके लिए, ठीक है। फिर पुलिस हार्डशिप जो होती थी, तो क्योंकि अधिकतर ऑफिसर्स वगैरह जो थे तो वाइट्स हुआ करते थे और वो ब्लैक्स को सही तरह से ट्रीट नहीं करते थे हर डायमेंशन पे, ठीक है, मेंटली, फिजिकली, साइकोलॉजिकली, हर, हर सेंस में ब्लैक्स का एक्सप्लॉयटेशन होता था। अब क्या होता है, ब्लैक्स का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, ये सारी चीजें आपने देख ली। यहां पे एक, एक जो प्रोमिनेंट फैक्टर है जिसे हम डिस्कस कर रहे हैं वो मिसिंग है। ब्लैक्स जो थे तो they were not having the control of their own lives, उनका अपने जीवन पर अधिकार नहीं था, उनके पास आजादी नहीं थी, उनके पास फ्रीडम नहीं थी। आया समझ में? बांध के किसी ने नहीं रखा है उन्हें, लेकिन वो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, अपने हिसाब से जीवन नहीं दे, अ, जी पा रहे हैं। और यही क्या है, यही एब्सेंस ऑफ फ्रीडम है, ठीक है। तो इस सेंस में फ्रीडम जो है, तो फ्रीडम क्या थी, it was the need of the hour. Freedom की, अ, आवाज जो थी तो बहुत गहराई से उठ के आ रही थी उस सोसाइटी में। क्यों? क्योंकि वहां पे फ्रीडम ही सबसे ज्यादा कम थी। अब क्या हो रहा था और, तो there were many constraints in the name of apartheid regime. और ये सारे कॉन्स्ट्रेंट्स जो आपको देखने को मिल रहे हैं, जो मैंने आपको बताया क्या कि स्कूल्स अलग है, पब्लिक फैसिलिटीज अलग है, प्लेग्राउंड्स अलग है, सारी चीजें जो अलग है, ठीक है, और सब कुछ अच्छा वाइट्स के लिए, खराब ब्लैक्स के लिए, ठीक है। और अब क्या होता था, देखो मैं आपको एक बहुत, अ, उस टाइम पीरियड का वो बताता हूं सिचुएशन, इमेजिन करना कि वाइट्स जिस एरिया में रहते थे ना, वहां पे अगर ब्लैक्स को काम करने के लिए भी जाना तो परमिट लेना पड़ता था, इस तरह के कॉन्स्ट्रेंट्स थे, ठीक है। अ, ब्लैक्स जो हैं तो वो वाइट्स के बराबर, मतलब आगे जैसे बस में बैठे हैं तो उनके बराबर में नहीं बैठ सकते, ठीक है। तो जो हमारे यहाँ जिस तरह से अनटचेबिलिटी से लोग सफर कर रहे थे, वैसा यहाँ पे अपार्थाइड रिजीम चला आ रहा था। तो these constraints were there in the name of apartheid regime, ठीक है। And the worst thing was that that this that this apartheid regime was supported by the government, ठीक है। गवर्नमेंट इस अपार्थाइड रिजीम को सपोर्ट कर रही थी, ये सबसे बुरी चीज थी, ये सबसे दर्दनाक चीज थी। तो इसी के चलते क्या हुआ, इसी के चलते जो, अ, नेल्सन मंडेला थे उन्होंने आवाज उठाई। क्यों? क्योंकि फ्रीडम जो है ना, मैंने आपको बताया फ्रीडम, बहुत सारे आपको हीरोइक स्ट्रगल देखने को मिल जाएंगे इस आइडिया के लिए, इस आइडियल के लिए। फ्रीडम एक ऐसा आइडिया है जहां पे इंसान जो है अपना सब कुछ निछावर करने को तैयार होता है। हमने हमारे देश को आजादी देने के लिए हमारे कितने ही, अ, फ्रीडम फाइटर्स हंसते हंसते मुस्कुराते मुस्कुराते फांसी के फंदे पे झूल गए। तो उसी सेंस में क्या है कि यहाँ पे मंडेला ने भी आवाज उठाई, नेल्सन मंडेला जो थे इन्होंने भी आवाज उठाई, and his colleagues, it was the struggle against such unjust constraints. तो उनके कलीग्स और नेल्सन मंडेला ने ये जो पूरा अनजस्ट कॉन्स्ट्रेंट्स लगाए जा रहे थे। देखो आप अभी थोड़ा सा कंफ्यूज भी हो सकते हो, आप बोलोगे कि सर आपने अभी पिछले वीडियो में जब इंट्रोडक्शन बताया था तब हमसे बोला कि फ्रीडम जो होता है, freedom is not free of constraints, ठीक है। फ्रीडम में आप कह सकते हैं क्या कि कॉन्स्ट्रेंट्स भी लगाए जा सकते हैं। जैसे लॉकडाउन एक तरह का क्या है, एक एग्जांपल है कि आपकी फ्रीडम के ऊपर कॉन्स्ट्रेंट लगा, लेकिन वो क्या है, कंस्ट्रक्टिव है, ठीक है। यहां पे बात क्या की जा रही है, अनजस्ट कॉन्स्ट्रेंट्स की। अनजस्ट कॉन्स्ट्रेंट्स मतलब क्या हो गया कि आप किसी को सिर्फ कलर के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेट कर रहे हो, तो ये कहां किस एंगल से जस्टिफाइड है, बिल्कुल भी जस्टिफाइड नहीं है ना। तो ऐसे अनजस्ट कॉन्स्ट्रेंट्स के ऊपर क्या लगाया गया है, अनजस्ट कॉन्स्ट्रेंट्स के ऊपर आप कह सकते हैं, अ, इन अनजस्ट कॉन्स्ट्रेंट्स के आ-, अगेंस्ट में क्या आवाज उठाई गई है तो वो जस्टिफाइड है। उस, उसे हम कहेंगे कि हाँ हमारी फ्रीडम सच में हैम्पर की जा रही है। कॉन्स्टेंट्स लगाओ लेकिन अनजस्ट नहीं होना चाहिए। तो Nelson Mandela and his colleague, it was the struggle against such unjust constraints. Clear हो गया? तो अब क्या होता है, फॉर फ्रीडम क्या किया इन लोगों ने, तो for freedom Mandela spent 28 years, ठीक है, इस शब्द को बहुत अच्छी तरह से पढ़ लेना। क्या कि Nelson Mandela spent 28 years of his life in jail, often in solitary confinement, ठीक है, समझ लो अकेले एकांत में उन्होंने क्या कर दिया, एकांत में उन्होंने 28 साल अपने जीवन के जेल में निकाल दिए। क्यों? क्योंकि सिर्फ उन्होंने आवाज उठाई थी किस चीज के लिए, फ्रीडम के लिए। वो क्या चाहते थे कि जो अपार्थाइड रिजीम है, ठीक है, जो ब्लैक्स की जो कह सकते हैं फ्रीडम को खत्म कर दिया गया था, और वो ऐसा भी नहीं है कि वाइट्स के साथ में बदला लेंगे बाद में, ठीक है, ये बहुत अच्छी बात रही है। अगर आपको ध्यान है थोड़ा सा, आपने नाइन्थ क्लास में भी पढ़ा था इस चीज को कि जब क्या होता है नया कॉन्स्टिट्यूशन बनता है किसका, साउथ अफ्रीका का, जब अपार्थाइड रिजीम से आजादी मिल जाती है, तब जो नया कॉन्स्टिट्यूशन बनता है तो उसमें यह इंश्योर किया जाता है कि जैसा ब्लैक्स के साथ हुआ है वैसा व्हाइट्स के साथ कभी ना हो। क्यों? क्योंकि आप आंख के बदले आंख लोगे तो पूरा विश्व अंधा हो जाएगा, ठीक है। मैंने बताया ना महात्मा गांधी की फिलोसफी से बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड थे नेल्सन मंडेला, तो उसी चीज को ध्यान में रखते उन्होंने ये बोला कि फ्रीडम आज ब्लैक्स की गई है लेकिन हम ये नहीं कि कल व्हाइट्स की जाए। तो एक ऐसा अरेंजमेंट आना चाहिए जहां पे हर इंसान फ्री रहे, जो अनजस्ट कॉन्स्ट्रेंट्स है, जो अपार्थाइड रिजीम है, इट इज कह सकते हैं इट इज टोटली फॉल्स, ठीक है, पूरी तरह से गलत है वो, उसे हटाना होगा। तो उस चीज के लिए आवाज उठाई, आवाज उठाई तो अब मैंने आपको ही बताया कि क्या है, पुलिस ब्रुटैलिटीज को सफर करना पड़ता था, उन्हें जेल में डाल दिया गया। जेल में एक दो साल के लिए नहीं, पूरे 28 साल के लिए, मतलब आप कह सकते हैं जीवन का एक तिहाई हिस्सा या फिर एक तिहाई से ऊपर भी कह लो आप इसको, nearly half of his life was spent in jail, ठीक है, जेल में उन्होंने अपना आधा जीवन बिता दिया। क्यों? क्योंकि वो सिर्फ एक आइडियल के लिए स्ट्रांग खड़े हुए थे, फ्रीडम के लिए स्ट्रांग खड़े हुए थे, और उन्होंने लोगों की आजादी के लिए अपनी आजादी को कुर्बान कर दिया, ठीक है। जेल में 28 साल तक बंद रहे वो। तो imagine this sacrifice he made, मतलब एक बड़ा समय होता है ना, उन्होंने अपना पूरा कह सकते हैं कि जो इंसान का कह सकते हैं कि प्रोडक्टिव टाइम रहता है, जिस समय में वो बहुत अच्छा कुछ कर सकते थे अपनी फैमिली के लिए, खुद के लिए, ठीक है, जो उन्हें पसंद था वो गेम खेल सकते थे, जैसे बॉक्सिंग पसंद थी उन्हें, ठीक है, तो अब अब जेल में किसके साथ बॉक्सिंग खेलेंगे, ठीक है। He was not of aggressive nature, वो तो गेम है, स्पोर्ट की तरह देखते थे उसे, क्लियर, मतलब बहुत जेंटल इंसान थे। फिर क्या होता है, तो उन्होंने मतलब अपना सब कुछ त्याग दिया ना, वो अपने स्पोर्ट्स, अपना गेम, अपने जो कपड़े, अपने दोस्तों के साथ बैठना, परिवार के साथ समय बिताना, सारी चीज़ों को उन्होंने त्याग के सिर्फ अपने आइडिया, अपने आइडियल पे स्ट्रॉन्ग खड़े रहे, क्योंकि वो अपने लोगों के लिए आजादी चाहते थे, ठीक है। तो रीजन फॉर ऑल दिस, इतना सेक्रीफाइस उन्होंने क्यों किया? Only because he campaign for the freedom of his people, ठीक है, he stood strong for the idea of freedom. आ गया समझ में? तो ये एक एग्जाम्पल हुआ कि किस तरह से फ्रीडम का जो आइडिया है ना, वो लोगों को किस हद तक
आगे बढ़ जाने के लिए, किस हद तक सेक्रीफाइस करने के लिए प्रेरित कर देता है और लोग इस आइडिया की कितनी चाह रखते हैं। ये एक एग्जाम्पल था। दूसरा एग्जाम्पल भी है। दूसरा एग्जाम्पल किसका है देखो तो let's have a look on another case. Another case is of Aung San Suu Kyi, ठीक है, आंग सान सू की का केस पढ़ते हैं अब। तो साउथ अफ्रीका का केस देखा आपने, साउथ अफ्रीका में फ्रीडम ब्रिटिश जो थे कॉलोनियल्स, ठीक है, उन लोगों ने लोगों की दबा के रखी थी। यहाँ पे जैसे आप म्यांमार में बात करोगे तो म्यांमार में यहाँ पे मिलिट्री रिजीम, ठीक है, मिलिट्री रिजीम था और उस मिलिट्री रिजीम के अगेंस्ट में आंग सान सू की ने आवाज उठाई। आंग सान सू की के बारे में कहानी समझते हैं अब हम, ठीक है। थोड़ा सा मैं आंग सान सू की का और इंडिया का आपको रिलेशन पहले बता देता हूं मैं। आ, क्या होता है, जैसे हमारे फादर ऑफ नेशन कौन है, ठीक है, हमारे फादर ऑफ नेशन हम जैसे महात्मा गांधी कहते हैं, तो वैसे ही म्यांमार में आंग सान सू की के जो पिताजी थे उन्हें फादर ऑफ नेशन की तरह कंसिडर किया जाता था। पॉलिटिकली उन लोगों ने आ, मतलब आंग सान सू की की फैमिली के लोगों ने क्या किया, देश को सही ट्रैक पे लाए, उन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया बहुत ज़्यादा पोर्टुगीज वगैरह इन सारे लोगों से आज़ादी दिलवाने के लिए, ये सारी चीज़ें हुई, ठीक है। आ, फिर उसके बाद में क्या होता है कि पॉलिटिकल सर्कमस्टांसेस बिगड़ती जाती है, वहाँ पे सिचुएशंस और डिटोरिएट होती है। इंडिया के साथ में अच्छे रिलेशन थे, तो महात्मा गांधी की डॉटर ऑफ महात्मा गांधी भी कहा गया इन्हें, बहुत सारे न्यूज़पेपर्स और बहुत सारे एडिटर्स इन्हें डॉटर ऑफ महात्मा गांधी की तरह कंसिडर करते थे। क्यों? क्योंकि आंग सान सू की ने अपनी स्कूलिंग जो है वो दिल्ली से करी है, ठीक है, लेडी श्री राम कॉलेज से उन्होंने अपना ग्रेजुएशन किया है, तो इंडिया में उन्होंने काफ़ी समय बिताया है। और सिर्फ आंग सान सू की की बात नहीं है, मतलब जैसे अगर आप देखोगे तो हमारे नेबरिंग स्टेट्स में बहुत सारे स्टेट्स, मतलब नेबरिंग कंट्रीज में, जैसे आप भूटान के देख लो तो भूटान के भी अच्छे रिलेशन रहे। बांग्लादेश की अगर बात करते हो तो जो उनकी प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना, वो भी इंडिया मतलब एक समय पर वहां पे मैसेकर होने लगा था, वहां पे उनकी फैमिली वो अगर वहां रहते तो शायद जिंदा ना रहते, तो उन्हें इंडिया में शरण दी गई है। तो इस तरह से क्या है कि एक, खैर ये तो मैंने आपको बहुत सारी एक्स्ट्रा डिटेल्स बता दी है कि इंडिया जो रहा है तो इंडिया हमेशा से ही वेलकमिंग पोजीशन में रहा है हम हर इंसान के लिए। अब आप तिब्बत की बात कर लो तो तिब्बत में जैसे दलाई लामा को हमने शरण दिए, ठीक है, तो हमने being good to people is a wonderful legacy to leave behind, ठीक है, हमने लोगों के साथ में हमेशा अच्छा व्यवहार किया है, ठीक है, we should be proud of our nation. तो वापस कहानी पे आते हैं आंग सान सू की। तो she remained under the house arrest, ठीक, एंड she was, कह सकते हैं कि she was very much inspired by the ideology of Mahatma Gandhi. वही वाली चीज है, नेल्सन मंडेला महात्मा गांधी से इंस्पायर्ड थे, आंग सान सू की महात्मा गांधी से इंस्पायर्ड थी, ठीक है। तो इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि फ्रीडम का आइडिया जो है तो महात्मा गांधी ने बहुत अच्छी तरह से प्रोपाउंड किया कि लोग उनके पद चिन्हों पर चलते हुए क्या किया लोगों ने, आ, किस हद तक सेक्रीफाइस किया है, ठीक है। She was, she remained under house arrest. House arrest मतलब क्या है कि उनको घर के अंदर, मतलब अरेस्ट ऐसा नहीं करके रखा कि जेल के अंदर डाल दिया, घर के अंदर बोल दिया आपको घर से बाहर नहीं निकलना है, ठीक है, घर से बाहर नहीं निकलोगे आप, हाउस अरेस्ट में हो। मिलिट्री रिजीम था म्यांमार में। अब जो टाइम पीरियड रहा जब तक मिलिट्री रिजीम रहा म्यांमार में, तो उस समय पे क्या है, इन्होंने अपनी फ्रीडम गंवाई, लेकिन ये कंटिन्यूसली स्ट्रगल करती रही। किसके लिए? कंटिन्यूसली स्ट्रगल करती रही अपने लोगों के लिए कि उनके जो लोग हैं, ठीक है, उनका जो देश के नागरिक हैं, उन्हें आजादी मिल सके, उन्हें फ्रीडम मिल सके, ठीक। She remained under house arrest, why? तो कारण मैंने आपको बताया कि she stood strong against the military regime. इन्होंने अपोज किया कि मिलिट्री रिजीम नहीं होना चाहिए, मिलिट्री रिजीम नहीं होना चाहिए, तो आप क्या है सरकार, मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि अनडेमोक्रेटिक रिजीम के अगेंस्ट में आवाज उठाओगे तो, तो गोली भी मार सकते हैं। ये तो अच्छा हुआ कि हाउस अरेस्ट में ही डाला इन्हें, ठीक है। तो उन्हें घर में बंद कर दिया गया। She was separated from her children, unable to visit her husband when he was dying of cancer, ठीक है। Her husband was in England, he was dying out of cancer. ये उनसे मिलने नहीं जा पाई, क्यों? क्योंकि अगर मिलने चली जाती तो फिर, अ, वापस वो लौट नहीं पाती मा-, म्यांमार, और जो, जो स्ट्रगल वो कर रही थी अपने देश के लोगों की आजादी के लिए, फ्रीडम के लिए, वो स्ट्रगल अधूरा रह जाता, ठीक है। तो imagine how much she had sacrificed, कितना इन्होंने भी सेक्रीफाइस किया। Aung San Suu Kyi saw her freedom as connected to the freedom of her people. She, uh, she saw her freedom connected to, uh, the freedom of her people. उन्हें लगा कि मैं आज बंदी हूं, मेरे लोग भी बंदी हैं, ठीक है, और मैं मेरे लोगों को आजाद करवाऊंगी, उस दिन मैं खुद भी आजाद हो जाऊंगी। तो उन्होंने अपनी फ्रीडम को अपने लोगों की फ्रीडम के साथ में जोड़ के देखा। क्लियर हुआ? ठीक है। तो जैसे, अ, हर बुक ऑफ एसेज, उन्होंने अपनी एक जो निबंध की किताब है जिसका नाम क्या है, फ्रीडम फ्रॉम फियर। तो उन्होंने फ्रीडम को एक्सप्लेन किया कि फ्रीडम है क्या, फ्रीडम फ्रॉम फियर। तो फ्रीडम एक तरह से क्या है कि आप अपने डर से आजादी पालो, आपको आजादी मिल जाएगी। बहुत अच्छी चीज है समझना। For me in her words, ठीक है, she says and I quote, क्या है, for me real freedom is freedom from fear and unless you can live free from fear you cannot live a dignified human life. जब तक आप अपने डर से आजादी नहीं पालोगे आप आजाद नहीं हो, ठीक है। आप घूम लो, फिर लो, बोल लो, चाह लो, जो करना है वो कर लो, लेकिन अगर आप, आपके अंदर का डर खत्म नहीं हुआ, आप आज मतलब किसी चीज से डरे हुए हो, तो वो डर ने आपको बंदी बना के रखा है, आप आजाद नहीं हो, ठीक है। और एक डिग्निफाइड ह्यूमन लाइफ जीना है तो आपको अपने डर को खत्म करना होगा, आपको अपने डर से आजादी लेना होगा। अब सवाल ये आता है डर कैसा सर, भूत से डर लगता था क्या इन्हें अकेले घर में? नहीं, भूत वाला डर नहीं है यहाँ पे, ठीक है। डर किस चीज का, तो बोलती है कि किस चीज से आपको नहीं डरना है, ठीक है। You must not be afraid of the opinions of other people. लोग क्या कहेंगे उस डर के साथ अगर जी रहे हो आप तो आप बंदी हो, ठीक है, आप अपने विचारों से बंदी बने हुए। समझना, देखो फ्रीडम का अलग डायमेंशन देखने को मिल रहा है। तो ये क्या कहती है, आपको अपने डर को मारना होगा यहाँ पे। तो we must not be afraid of the opinions of other people और द एटीट्यूड ऑफ अथॉरिटी। हम क्या है कि सरकार जो है, सरकार ने बोल दिया कि ये लॉ है तो ये लॉ मानना होगा आपको। अगर आपको लग रहा है वो लॉ गलत है तो आप आवाज उठाइए, ठीक है, आप आवाज उठाइए। जस्टिफाइड अगर आपके पास क्लेम है तो उस क्लेम को प्रेजेंट कीजिए, ठीक है। You, uh, you must not be afraid of the attitude of authority, ठीक है। शासन उनके पास है तो सत, uh, मतलब उ-, उस शासन में सत्ता देने की पावर आपके पास है ना, वोट दिया आपने तभी तो वो, अ, उस पोजीशन पे पहुंचे। तो आवाज उठाना सबसे ज्यादा जरूरी बच्चों, इस चीज को ध्यान रखना और इस बात की गांठ बांध लो, ये जीवन में आगे हमेशा काम आएगी। जहां गलत वहां गलत, जहां सही वहां सही, ठीक है। तो we must not be afraid of opinions of other people और of the attitude of authority और of the reactions of the member of our community to the things we want to do, ठीक है।
आप अगर क्या करना चाह रहे हैं, आप चाह रहे हैं कि आप जो फुटपाथ पे बच्चे बैठे हैं, ठीक है, उन्हें एजुकेशन दें, ये तो अच्छा काम है, वैसे कोई नेगेटिवली रिएक्ट करेगा ही क्यों इस चीज़ पे। लेकिन अगर आप कोई भी काम करना चाह रहे हैं और वो काम से अगर चार लोग क्या कर रहे हैं, नेगेटिवली रिएक्ट करें, तो उनके नेगेटिव रिएक्शन के डर को लेकर अगर आप वो काम नहीं कर पा रहे हो, ठीक है, आपको लगता है आपको जबरन पढ़ाया जा रहा है, क्या आपको जबरन बोल दिया जा रहा है कि आप तो, अ, मतलब घर वाले प्रेशर बना रहे हैं कि आप आर्ट्स लो, आप तो यूपीएससी क्रैक करना है, ठीक है, और प्रेशर में आके अगर कर रहे हो, समझना, देखो साइंस वाले बच्चे अगर पढ़ रहे होते तो मैं साइंस वाले बच्चों को ही बोलता हूँ कि आपकी इच्छा कुछ और थी, फोटो, वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर बनने की, आप वो करो, ठीक है। अब ह्यूमैनिटीज में ऐसा नहीं कि लोग हमेशा इच्छा से ही लेते, कभी कभी पेरेंटल प्रेशर होता है, तो पेरेंटल प्रेशर में कभी मत आना। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप साइंस के टुवर्ड्स टिल्टेड हो, वो तो जबरन फैमिली धका रही है तो आ गए, तो उस प्रेशर में मत आना, ठीक है। तो आप जो करने वाले हैं और आपके करने से जो रिएक्शन आपकी कम्युनिटी में आने वाला है, ठीक है, उस चीज से अगर डरे हुए हो तो आप आजाद नहीं हो, समझ रहे हो? आंग सान सू की के वर्ड्स में बता रहा हूं मैं आपको, तो आप आजाद नहीं हो, आपको उस चीज से आजादी चाहिए रहेगी। क्लियर? फिर अगली चीज क्या है, of the ridicule of, uh, our peers, ठीक है, अपने आजू बाजू के लोग क्या बोल रहे हैं उससे मत डरो, ठीक है। We must not be afraid of the ridicule of our peers और of speaking of our mind, ठीक है। और आपने जो सोचा वो बोल नहीं पा रहे हो, उस चीज को बोलने में अगर आप डर रहे हो, अगर आप सोच सकते हो तो फिर बोलो भी। आगे समझ में, या तो सोच ऐसी रखो कि आप जो सोचोगे वो बोलोगे, ठीक है, गलत सोचो ही मत, लेकिन अगर आप सही सोच रहे हो तो सही को सही तरह से बोलने की हिम्मत भी रखो, ठीक है। और अगर आप उन सारी चीजों से डरे हुए हो तो then you are not free, ठीक है। For me the real freedom is freedom from fear, these fear should not stop me, ठीक है, ये सारे फियर मुझे रोकना नहीं चाहिए। For me real freedom is freedom from fear, and unless you can live free from, uh, fear, you cannot live a dignified human life. So what does, uh, she says, ये कहती है कि a dignified human life is equal to we must be able to overcome such fears. ये जितने भी डर बताए इन सारे डर से नहीं डरना है। डर से क्या डरना, ठीक है, डर से क्या डरना, सिंपल चीज।
तो ये सारा सब कुछ खत्म होता है यहाँ पे। दो एग्जाम्पल बताए मैंने, अब एनालाइज वाले पार्ट पे आ गए हम, ठीक है। दो एग्जाम्पल, एक नेल्सन मंडेला का एग्जाम्पल बताया, एक आंग सान सू की का एग्जाम्पल बताया। अब दोनों ही एग्जाम्पल से आपको क्या समझ में आया? Both of them stood strong for the ideas, for the ideals of freedom. Freedom के लिए खड़े रहे। उन्हें अप-, ऐसा नहीं कि उन्हें रिवॉर्ड मिलने वाला 5 करोड़ का चेक मिलेगा, वो अपने लोगों के लिए, अपने प्रिंसिपल पे, अपनी वैल्यू पे स्ट्रांग खड़े रहे ताकि उस वैल्यू को बचाया जा सके। तो अब आप समझ सकते हो कितनी खूबसूरत आइडियल होगी वो, ठीक है, कितना खूबसूरत आइडिया होगा वो जो, अ, इन लोगों को प्रेरित करता है अपने लोगों के लिए मजबूत खड़े रहने के लिए, अपने लोगों की आज़ादी के लिए, अपने लोगों की फ्रीडम के लिए। तो उसे आप सिस्टमेटिकली समझते जाएंगे, ठीक है, वन बाय वन सारी चीजों को कवर करेंगे। तो व्हाट इज फ्रीडम, ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक जो आपका वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, इनफैक्ट इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, ये जो हमारा प्यारा सा चैप्टर है फ्रीडम। तो अब हम वही पढ़ने वाले हैं कि आखिर फ्रीडम है क्या, व्हाट इज फ्रीडम, इस टॉपिक को हम इस वीडियो लेक्चर में कवर करने वाले हैं। बिलीव मी, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और फ्लो में बने रहोगे ना, जैसे जैसे बताते जाऊंगा वैसे वैसे समझते चलना, एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा ये टॉपिक।
अभी तक हमने क्या पढ़ा इस चैप्टर में? तो एक इंट्रोडक्टरी वीडियो में मैंने आपको वैसे तो थीम डेफिनेशन समझाई किस चीज की, freedom की। अब उसी डेफिनेशन को हम पोस्टमार्टम करने वाले हैं यहाँ पे, ठीक है। पूरा उसको देखेंगे हर डायमेंशन से कि क्या freedom है आखिर। और इसके बाद में जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में जो बताया कि दो एग्जाम्पल्स बताए, नेल्सन मंडेला का एग्जाम्पल बताया और आंग सान सू की का, कि ये जो आइडिया है ना, ये जो भाव है freedom का, आजादी का, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि बड़ी-बड़ी प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज ने अपनी freedom दांव पे लगा दी क्योंकि वो अपने लोगों के लिए इस आइडिया को अपहेल्ड करके रखना चाहते थे। They stood strong for freedom. तो उसी चीज को अब आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। freedom क्या है, व्हाट इज freedom, इस चीज को हम इस वीडियो लेक्चर में समझने वाले हैं। Let us try to understand it in Baahubali style. Baahubali style में कैसे है, तो ये वाला सीन दिया ना आपको, ये अजीब सी भाषा बोलने वाले जो, ये जो टीम थी ये जब जीतने वाली थी, ठीक है, ये लोग कमजोर हो जाते हैं, तो जो बाहुबली रहता है वो बोलता है कि क्या है मृत्यु, ठीक है। तो मैं उसी तरह से आपसे पूछता हूं, क्या है आजादी, क्या है freedom? freedom आप लोगों के लिए क्या मायने रखती है, बताओ, सोचो दो मिनट के लिए, ठीक है। क्या है freedom? freedom क्या है? तो जैसे आप अभी देखोगे, आपने पिछले वीडियोस में पढ़ा है कि freedom में आप बोलते हो कि it is overcoming the fear, ठीक है, आप आपके डर से ऊपर आ जाओ, आपको आजादी मिल जाएगी, ठीक है, वो एक डायमेंशन है। लेकिन अब पॉलिटिकल थ्योरी में जब सिस्टमेटिकली पढ़ते चलते हैं हम चीजों को, तो हम सिस्टमेटिकली वैसे ही डेफिनेशन भी निकालते हैं। व्हाट इज freedom, ठीक है, तो freedom is absence of constraints, absence of constraints. आजादी क्या, अब आजाद कब होंगे? जब आपके ऊपर कोई बंदिशें नहीं होगी, ठीक है। सिंपल सा ए प्लस बी वाला कंसेप्ट है यहाँ पे। तो क्या कि आजादी कब मिलेगी? जब बंदिशें नहीं होगी। तो आजादी क्या है? जहाँ बंदिशें ना हो, जहाँ कॉन्स्ट्रेंट्स ना हो। व्हाट इज freedom? तो freedom is absence of constraints. आया समझ में? ठीक है, नहीं आया चलो और सिंप्लीफाई करते हैं। देखो कॉन्स्ट्रेंट्स जो है मतलब आपके ऊपर किसी प्रकार से रोक लगाना, ठीक। आप गाड़ी लेके जा रहे हो, आपको रोक लगा दिए तो अब आप आगे गाड़ी नहीं बढ़ पाएगी ना आपकी, मतलब आपके पास अब आजादी नहीं है कि आगे निकल पाओ आप, अब रुक गए हो आप, ठीक है। अब आप आजाद नहीं हो क्योंकि ऊपर आपके ऊपर एक बंदिश लगा दी गई है, ठीक है। तो उस सेंस में क्या होता है, आजादी क्या होती है? आजादी आपकी सारी बंदिशों से आपको मुक्ति मिल जाना। What is freedom? Freedom is absence of constraints. और क्यों कॉन्स्ट्रेंट्स नहीं होना चाहिए, क्यों बंदिशें नहीं होना चाहिए? देखो तो उसके पीछे का कारण, individual could be considered free if he she is not subject to external controls और coercions and is able to make independent decisions and act in an autonomous way. Individual को आप फ्री कब कंसीडर करोगे पता है? जब उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स ना हो, कोई एक्सटर्नल कंट्रोल्स ना हो। अगर एक्सटर्नल कंट्रोल्स लगा दिए जाएँगे तो वो इंडिविजुअल क्या है, इंडिविजुअल अपने आप को पूरी तरह से अपने डिसीजंस को, अपने आप को इंडिपेंडेंटली एंजॉय नहीं कर पाएगा, वो इंडिपेंडेंटली अपने डिसीजंस नहीं ले पाएगा, ठीक है।
और वो ऑटोनॉमस वे में अपने काम नहीं कर पाएगा। ऑटोनॉमस वे में मतलब क्या है कि बिना आ, फिर वो जैसे अगर मान लो कि उसके ऊपर कॉन्स्टेंट है तो वो हमेशा उस डर से डरा हुआ रहेगा, उस बंदिशों से डरा हुआ रहेगा, वो इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इसीलिए absence of constraint is a basic necessity when we talk about freedom. तो व्हाट इज freedom? तो freedom is absence of constraint. क्यों जरूरी है? क्योंकि अगर किसी प्रकार का एक्सटर्नल कंट्रोल रहेगा तब इंडिविजुअल क्या है, इंडिपेंडेंटली डिसीजन ही नहीं ले पाएगा, वो इंडिपेंडेंटली काम ही नहीं कर पाएगा। तो वो इंडिविजुअल अपने हिसाब से चीजें कर पाए। आगे मैंने आपको क्या बताया था इंट्रोडक्शन में, फ्रीडम क्या है एक तरह से कि people should be in a position to live their life by themselves, ठीक है, वो अपने हिसाब से जीवन जी सके। तो जब उनके ऊपर बंदिशें नहीं होगी, जब एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स होंगे, तभी तो वो अपने हिसाब से जीवन जी पाएंगे। आया ना समझ में? तो ये डेफिनेशन सूट करती है फ्रीडम की डेफिनेशन पे, ठीक है। मतलब ये जो एक्सप्लेनेशन है ये फ्रीडम की डेफिनेशन को सूट करता है कि नहीं करता है? अब मनी मन में आप जवाब दोगे हाँ सर करता है, ठीक है। चलो, तो लेकिन इतना ही नहीं है, ठीक, ये एक डायमेंशन है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था फ्रीडम के। अब फ्रीडम छोड़ो, आप जितने भी आगे चैप्टर्स पढ़ोगे हर चैप्टर को आपको मल्टीपल डायमेंशन से देखना है। तो अब जब मल्टीपल डायमेंशन से देखोगे तो ये एक डायमेंशन है। दूसरा डायमेंशन क्या है देखो, तो ये तो सही है, freedom means absence of constraints, plus plus क्या आ गया, plus the ability to express themselves and develop their potentials, ठीक है। शब्द को समझो, डेवलप देयर पोटेंशियल्स। मैं आपको एक बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूं। आप बोलोगे absence of constraints means freedom, आपको कोई रोक टोक नहीं होना चाहिए, आपके ऊपर कोई बंदिश नहीं होना चाहिए। आप ड्रग्स लेने लगे बहुत ज्यादा, ठीक है, आप बहुत ज्यादा ये सारी चीजें आगे और पढ़ोगे, मैं आपको भी डेफिनेशन में वैसे थोड़ा थोड़ा बेसिक इंट्रोडक्शन देते चल रहा हूं। आप बहुत ज्यादा ड्रग्स लेने लगे तो अब क्या हो रहा है कि आप बोलोगे मैं मेरी फ्रीडम को एंजॉय कर रहा हूं, there should, there should not be any constraints on me, कोई रोकेगा नहीं मुझे ड्रग्स लेने से। लेकिन आप क्या सही मायने में अपने आप को डेवलप कर रहे हो उस चीज से? वैसी आजादी किस काम की जिस आजादी से आप अपने आप को खत्म कर रहे हो, ठीक है, आप अपने आप को डिस्ट्रॉय कर रहे हो। तो इसीलिए over the period of time आजादी की डेफिनेशन, जो फ्रीडम की जो डेफिनेशन है ना आपकी, ठीक है, उसमें एक पॉइंट क्या ऐड होता है, स्वतंत्रता की जो डेफिनेशन है आपकी, उसमें क्या पॉइंट ऐड होता है, दूसरा डायमेंशन जो है वो freedom means the ability to express themselves. आप अपने आप को, अ, क्या करो, एक्सप्रेस करो, ठीक है, सही मायने में, and develop your own potentials, develop their own potentials, ठीक है। तो individual should be, uh, individuals should be in a position, uh, और we can say that individual should be in a position to express themselves plus develop their potentials, वो अपने आप को विकसित कर पाए, ये फ्रीडम की सही डेफिनेशन होगी, ठीक है। तो आप जरा दोनों को मिला दो और आंसर लिख के आओ और पूरे नंबर लेके आओ, ठीक है। फ्रीडम क्या होती है, तो freedom means absence of constraints and along with that there should, uh, they should be in a position in which they have the ability to express themselves.
and develop their potential. तो ये सही मायने में किसकी डेफिनेशन होती है, ये सही मायने में फ्रीडम की डेफिनेशन होती है, ठीक है। तो देयरफॉर फ्रीडम और free society, what, what, what can we say about freedom और फ्री सोसाइटी? एक फ्रीडम या फिर फ्री सोसाइटी क्या होती है? तो it is a society which enables all its member to develop their potential. जरूरी यह है कि आप आजादी इस तरीके से दो कि सब आगे बढ़े, अपने आप को डिस्ट्रॉय ना करें उस आजादी का इस्तेमाल करते हुए, ठीक है। तो society which enables all its members to develop their potential with the minimum of social constraints, ठीक है। तो with the minimum of social constraints मतलब समाज उनके ऊपर क्या करे, किसी प्रकार के बंदिशें ना लगाए, उनके ऊपर कोई कॉन्स्ट्रेंट्स उन्हें रोका ना जाए। अब शब्द पे जरा गौर करो, with the minimum of social constraints. हमने तो एब्सेंस ऑफ सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स की बात करी थी, ठीक है। आप तो बोल रहे थे डेफिनेशन में एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट होना चाहिए, मतलब रोक टोक होना ही नहीं चाहिए, ठीक। लेकिन यहां पे क्या लिख दिया, मिनिमम ऑफ सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स, मतलब कॉन्स्ट्रेंट्स तो होंगे, ठीक है, मतलब बंदिशें तो होंगी लेकिन मिनिमम होगी। अब वो मिनिमम क्या है, क्यों जरूरत है, वो सारी चीजें समझते चलो, ठीक है। क्लियर हुआ ना? तो डेफिनेशन में ये चीज ध्यान रखना, एक, अ, फ्रीडम की सही डेफिनेशन या, या फिर एक कह सकते हैं एक फ्री सोसाइटी क्या होगी, जहां पे आप आपके इंडिविजुअल्स को, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपके इंडिविजुअल्स उस पोजीशन में रहना चाहिए, उनके पास वो एबिलिटी होना चाहिए कि वो अपने आप को फ्रीली एक्सप्रेस कर सकें, एक्सप्रेस करने के साथ साथ में वो क्या कर सके, अपने आप को डेवलप करें, ठीक है, ठीक है, डेवलप करें in, in the presence of minimum social constraints. अब ये सोशल कॉन्स्ट्रेंट वाली क्या, क्या एंगल है डेफिनेशन में, ये वाला एंगल समझते हैं हम। देखो तो ये एंगल इस तरह से है कि फ्रीडम कम्स विथ कॉन्स्ट्रेंट्स, ठीक है, सोशल कॉन्स्ट्रेंट मतलब सामाजिक, अ, दृष्टिकोण से अगर देखा जाए, अगर सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो अब क्योंकि सोसाइटी में क्या है, देखो सोसाइटी में इंडिविजुअल्स हैं, ठीक, जैसे अगर आप देखोगे ये सोसाइटी है, सोसाइटी किससे मिलके बनी है, आप, मैं, ठीक है, ये हम सब मिलके क्या करते हैं, सोसाइटी को बनाते हैं, ठीक है, हम सभी लोग रहते हैं तभी तो समाज बनता है ना एक। तो उस सेंस में क्या है कि अब आप आपकी आजादी इंजॉय करोगे, ठीक है, बहुत बढ़िया है, कॉन्ग्रेचुलेशंस, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप दूसरे की आजादी को क्या कर दो, दूसरे की मतलब दूसरे का जो स्फीयर है, दूस-, दूसरे की जो, अ, कह सकते हैं एरिया है फ्रीडम का, ठीक है, उसके ऊपर एनक्रोच करो, ठीक। तो उस सेंस में क्या है, ऐसा सोचा गया कि आप फ्रीडम में आपके ऊपर कोई कॉन्स्टेंट नहीं होंगे, ठीक है, आप अपने आप को डेवलप करो, आप अपने आप को एक्सप्रेस कर पाओ, वो सारी कंडीशंस आपके लिए प्रोवाइड की जानी चाहिए, लेकिन आप दूसरों की कंडीशंस को ना बिगाड़ो, इसके लिए आपको कॉन्स्ट्रेंट्स भी डालना पड़ेंगे, आपके ऊपर सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स भी डालना पड़ेंगे, ठीक है। तो अब सवाल ये आता है कॉन्स्ट्रेंट की अगर हम बात करते हैं, जैसे मैंने लिख दिया फ्रीडम कम्स विद कॉन्स्ट्रेंट्स, आजादी बंदिशों के साथ आती है, ठीक है, with great power comes great responsibility. तो वहां पे वही चीज बताई गई कि आप आपके, अ, फ्रीडम को एंजॉय करोगे तो आपको रिस्पॉन्सिबली उस चीज को एंजॉय करना होगा, ठीक है। तो उसी चीज को अब हमने बोल दिया लेकिन सब मानते कहां हैं, तो फिर रूल्स रेगुलेशन कॉन्स्ट्रेंट्स बनाए जाते हैं, ठीक। सवाल ये आता है question in which constraints are justify, Constraints are justified and which are not, ठीक है। सवाल ये आता है which constraints are, question is which constraints are justified and which are not, कौन से बंदिशें सही है कौन सी गलत है, ठीक। अब जैसे मान लो क्या है, देखो कॉमन है एकदम, क्या है ग्राउंड लेवल पे आप चीजों को समझते चलोगे आपको चीजें क्लियर होते चली जाएगी। आप रात में, ठीक है, दो बजे अपने छत पे क्या कर रहे हो, डीजे बजा रहे हो जोर जोर से, तो उसमें क्या हो रहा है, अब उसमें तो आपके ऊपर बंदिश लगाना पड़ेगी, क्यों? क्योंकि जैसे आप आपकी आजादी एंजॉय करो, दूसरे सोने की भी आजादी ना उनको, ठीक है। तो वहां पे क्या है, वहां पे एंगल ऐसा है कि आप दूसरों की फ्रीडम दूसरों के एरिया में एंक्रोच कर रहे हो। लेकिन अगर आप रेड कलर का कपड़ा पहन के जाना चाह रहे हो, आप ग्रीन कलर का कपड़ा पहन के जाना चाह रहे हो, आप पिंक कलर का कपड़ा पहन के जाना चाह रहे हो, आप व्हाइट कलर का कपड़ा पहन के जाना चाह रहे हो, ठीक है, कपड़े पहन के जाना, लेकिन तो अब क्या होगा, तो उस पर आप कोई कांस्टेंट नहीं लगाएगा ना, क्यों? क्योंकि आपके किसी भी कलर के कपड़े पहनने से किसी दूसरे के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ रहा होगा, क्या इंपैक्ट पड़ेगा, जलन अलग होगी उसको, वो बात अलग है अगर आप सुंदर लगोगे उस कपड़े में तो, ठीक है। तो इस सेंस में क्या है कि जो कॉन्स्टेंट्स की बात की जा रही है ना, कॉन्स्टेंट्स भी क्या होते हैं ये भी हमें देखना होगा। Question is which constraints are justified and which are not, ठीक है। जैसे आपने छोटी क्लासेस में रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन सुना होगा शब्द, तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन में मतलब बात वही आ गई है कि किस तरह का रिस्ट्रिक्शन आपके ऊपर लगाया जाना चाहिए, वो रीजनेबल होना चाहिए। रात में दो बजे गाना बजाओगे तो वो रीजनेबली जस्टिफाइड है कि कांस्टेंट लगाया जाए आपके ऊपर, आपको रात में दो बजे गाना नहीं बजाने दिया जाए, ठीक है, क्योंकि दूसरे लोग सो रहे हैं। अब आप पिंक कलर पहन रहे हो या फिर व्हाइट कलर पहन रहे हो या फिर डार्क ब्लू पहन रहे हो या फिर डार्क ब्राउन पहन रहे हो, जो भी पहनना है, ठीक है, तो उस कोई रीजन रीजन नहीं है ना कि आपको वो कलर का कपड़ा पहनने से क्यों रोका जाए, ठीक है, वो चीज रहती है। तो which are acceptable and which should which should be remove. तो अब कॉन्स्टेंट्स की वही बात आती है कि कॉन्स्टेंट्स कौन से एक्सेप्टेबल होंगे, कौन से रिमूव किया जाने चाहिए। तो उस चीज को अगर समझना है, ये जो दो सवाल है कि कौन से कॉन्स्टेंट सही है कौन से कॉन्स्टेंट नहीं सही नहीं है, तो उस चीज को समझने के लिए हमें क्या करना होगा, to understand this we must look at the relationship between individuals and society. इस चीज को समझना है तो हमें इंडिविजुअल और सोसाइटी के बीच का रिलेशन समझना होगा। इंडिविजुअल और सोसाइटी के बीच का रिलेशनशिप कैसे समझ, समझना होगा, ठीक है, आप बोलोगे सर आप ही समझाओ ना, ठीक है, मेरा ही काम है, मैं समझाता हूं। देखो क्या होता है, मैंने आपको जो अभी Explanation वैसे तो दे चुका हूं कि आप सोसाइटी में जब रहते हो तो आप इंडिविजुअल्स जो हैं वो सोसाइटी बनाते हैं, तो आप अपनी फ्रीडम एंजॉय करोगे, लेकिन आपके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है कि आप क्या करोगे कि ड्यू कंसिडरेशन दोगे दूसरे लोगों की भी फ्रीडम को। तो अब जो भी कांस्टेंट होंगे या कांस्टेंट नहीं होंगे, ठीक है, कौन से जस्टिफाइड है कौन से जस्टिफाइड नहीं है, वो इस चीज पर डिपेंड करेंगे कि आप जो है, ठीक है, what society permits to the individual, क्योंकि सोसाइटी में रहना है ना, एक समाज में रहना है। देखो आप एक्सट्रीम लेवल पे फ्रीडम की बात नहीं कर सकते हो, क्यों? क्योंकि आप जब एक्सट्रीम लेवल पे फ्रीडम की बात करोगे, जैसे क्या होता है, अब एक एग्जांपल बहुत अच्छा ये लिया जाता है इस थ्योरी को एक्सप्लेन करते समय, क्या क्या आप बोलोगे भैया मैं क्या करूंगा, मैं शराब पीऊंगा, ठीक है, मेरी गाड़ी मुझे चलाना है, तो आप लोग क्यों डर रहे हो, ठीक है। तो अब क्या होता है कि यहां पे आप शराब पियो, आपके पैसे, आपकी गाड़ी, लेकिन रोड पे हम चल रहे हैं, हमारी अपनी जान है ना, हमें उड़ा दोगे तो फिर क्या हो जाएगा। तो उस सेंस में यह कहा जाता है क्या कि आपके ऊपर जो कांस्टेंट लगाए जाएंगे वो आपके रिलेशन सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से देख के लगाए जाएंगे, ठीक है। वैसे ही अभी लॉकडाउन वाले पीरियड में लोग बोलते हैं कि आपने आपका मास्क पहना है, ठीक है, तो सुरक्षित हो आप, निश्चिंत रहो, मेरी क्यों चिंता कर रहे हो, ठीक है। तो वहां पे एक्सप्लेनेशन दिया जाता है कि जैसे आप तो सही रास्ते पे चल रहे थे, लेकिन अगर कोई शराब पी के गाड़ी चला रहा है तो फिर आपको भी डरना पड़ेगा ना, वही कहानी यहां पे भी रहती है, ठीक है। तो इसमें जो कॉन्स्ट्रेंट्स की बात की जाती है तो it depends on what society permits to the individual. Clear हुआ? So if we by if if we go by the definition, तो अब देखो मैंने आपको सारे डायमेंशन दिखा दिए कि क्या होना चाहिए, मिनिमम कॉन्स्टेंस होना चाहिए, मिनिमम सोशल कॉन्स्टेंस होना चाहिए, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये क्या है कि आपको एबिलिटी दी जाना चाहिए कि आप अपने आप को डेवलप कर सको, वो फ्रीडम की सही डेफिनेशन होगी, ठीक। So if we go by the definition, freedom means the absence of constraints, ठीक है। तो एब्सेंस ऑफ कॉन्स्टेंस में क्या है कि कॉन्स्टेंस जो है वो रिड्यूस करना है आपको, जबरन बंदिशें नहीं लगाना है, ठीक है। इसको आप जैसे अब क्या मैं, मैंने क्या कह दिया कि फ्रीडम जो है तो फ्रीडम पे मिनिमम कॉन्स्टेंस तो होंगे ही होंगे, तो इसको आप नेगेटिवली देख सकते हो ऐसा कि फ्रीडम का फ्रीडम को क्या कह रहे हैं आप कि रोक लगाना ही आज़ादी देना है, ठीक है, कम रोक लगाना आज़ादी देना एक तरह से, ठीक। तो अब आप यहाँ पे क्या बोलोगे कि ये तो सर नेगेटिव डेफिनेशन टाइप से हो गई थोड़ी सी, कॉन्स्टेंस कॉन्स्टेंस की बात कर रहे हैं। तो एब्सेंस ऑफ कॉन्स्टेंस में आपको इस चीज को ध्यान रखना है कि you are required to reduce और मिनिमाइज सोशल कॉन्स्टेंस, ठीक है, that limits our ability to make choices free. जैसे मैंने आपको बताया ना कि आपका कौन से कलर का कपड़ा पहनना है उस चीज पे कॉन्स्टेंट नहीं लगाया जा सकता, क्यों? क्योंकि वो आपकी चॉइस है, वो आपसे जुड़ी हुई है, उससे दूसरे को कोई हार्म नहीं हो रहा है, ठीक। तो इस सेंस में हमें ऐसे कॉन्स्टेंस को कम करना है कि बिना सर पैर के तर्क दिए, ठीक है, आप कोई भी बंदिशें लगा दो तो वो आपको हटाना है, ठीक है। तो यहां पे ध्यान रखना कि एब्सेंस ऑफ कॉन्स्टेंस का मतलब क्या होता है कि आप रिड्यूस करोगे, मिनिमाइज करोगे जो सोसाइटल कॉन्स्टेंट्स है, क्यों? क्योंकि उन्हें जब रिड्यूस करोगे तभी आप फ्रीली अपनी चॉइस को चूज कर पाओगे, ठीक है, आप जो चाह रहे हो आप वो कर पाओगे। अब इसको थोड़ा सा और पॉजिटिव साइड में देखें तो क्या है कि फ्रीडम का मतलब यह भी होता है कि आपको छोड़ दिया जाए, ठीक है, कि आप अपने आ, मतलब आपका जो ओपिनियन है, आपकी जो चॉइस है उसे चूज कर लो, ठीक है। साथ ही साथ में आपको एक कंडीशन दी जाए, ठीक है, आपके लिए provisions for condition for development, ठीक है, कि आप अपने आप को डेवलप कर सको, ऐसी कंडीशन आपके लिए डेवलप की जाए। क्लियर? कि इंडिविजुअल्स जो हैं, इंडिविजुअल्स सबसे पहली तो चीज ये होगी उनके पास, उनके ऊपर कोई रोकथाम नहीं होगी जबरन की, ठीक है, हमें मिनिमाइज करना है। और साथ ही साथ क्या होगी डेफिनेशन में हमने जो दूसरा डायमेंशन, दूसरा एंगल देखा कि you are free, you are in a position to express yourself and to develop yourself, ठीक। तो अब आप अपने आप को डेवलप कब कर पाओगे? आप अपने आप को डेवलप तब कर पाओगे जब आपके लिए वो कंडीशन बन पाएगी। एक और एग्जांपल देखते हैं यहाँ पे, ठीक है, कि किसी भी बच्चे को बाल मतलब जो चाइल्ड लेबर होते हैं, चाइल्ड लेबर नहीं बनाया जाएगा। समझना, एग्जांपल समझोगे डेफिनेशन का पूरा अच्छा एकदम रस समझ में आ जाएगा। किसी भी बच्चे को चाइल्ड लेबर नहीं बनाया जाएगा, ठीक है। तो अब चाइल्ड लेबर बना दिया जाता था बच्चों को, ठीक है, उन्हें बाल मजदूरी करवाई जाती थी, स्कूल जाने का टाइम था, बाल मजदूरी करवाई जाती थी। तो वो क्या है, वो एक तरह से उनकी फ्रीडम के ऊपर कॉन्स्टेंट था, तो वो कॉन्स्टेंट हटा दो। क्यों? क्योंकि वो कॉन्स्टेंट हटाओगे तभी तो बच्चा अपने, मतलब वो बच्चा पढ़ना चाहता था लेकिन उसको बाल मजदूर बना दिया, तो वो कॉन्स्टेंट हटाओगे तभी तो वो पढ़ेगा ना। Then only he will be in a position और she will be in a position to go to the school. तो आपने वो कांस्टेंट हटा दिया। साथ ही साथ में अब आपने उसको बाल मजदूरी तो आपने बंद कर दी, वो कांस्टेंट हटा दिया आपने कि उसको बाल मजदूरी करवाया जा रहा था, लेकिन अब उसको स्कूल पहुंचाना भी तो जरूरी है, तभी तो वो जो चाहता था वो कर पाएगा, ठीक है। बच्चा है ना, ऐसा थोड़ी ना कि वो खुद पैसे कमा लेगा, सारी चीजें कर लेगा। तो गवर्नमेंट की फिर वहां पर रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि गवर्नमेंट को प्रोविजंस लाना पड़ेंगे जिसके चलते वो उसका डेवलपमेंट करा पाए, तो तभी गवर्नमेंट गवर्नमेंट स्कूल्स बनाएगी, फ्री में बच्चों को एडमिशन देगी। कनेक्ट कर पाए ना? तो कॉन्स्ट्रेंट्स भी हटाना है। फ्रीडम का मतलब ये होता है कि एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स रहे, रिड्यूस करो, मिनिमाइज करो सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स को, ताकि इंडिविजुअल जो है वो चूज कर सके। और दूसरी चीजें क्या है, आपको कंडीशन डेवलप करना होगी, पॉजिटिव साइड देखना होगा फ्रीडम का, ताकि इंडिविजुअल्स जो हैं वो प्रेरित हो कि वो अपने आप को डेवलप करें, वो उस पोजिशन में आए कि वो अपने आप को डेवलप कर लें, सिर्फ सोचने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो पॉजिटिव डायमेंशन इसका क्या रहा कि availability of wide range of areas in which individuals, group, community और nation will be able to cater their own destiny, ठीक है, be what they wish to be, ठीक है, वो जो चाहते हैं वो कर पाए, उस चीज के लिए कंडीशन डेवलप करना, तब फ्रीडम की डेफिनेशन कंप्लीट होती है। स्नैप रिकैप करते हैं, ठीक है। तो freedom means absence of constraints according to which government should reduce और minimize social constraints that limit our ability to make our choice freely, and along with that there should be the provisions for condition for development, ठीक है, and this shows the positive dimension of freedom, uh, according to which government should provide the uh, wide range of areas in which individuals, groups, communities or nations uh, will be able to cater their own destiny and uh, do and be what they wish to be, ठीक है, वो जो चाहते हैं वो कर पाए। तो ये सारे जो पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हैं, इनसे आप एक अच्छा आंसर बना सकते हैं what is freedom का। क्लियर हुआ? आशा करता हूं इतने सारे एग्जांपल्स, इतनी सारी थ्योरी से आपको ये समझ में आ गया कि फ्रीडम आखिर है क्या चीज, ठीक है। मैंने आपको मल्टीपल डायमेंशन दिखा दिए, चैप्टर में आगे इन्हीं सारी चीजों को और डिटेल में पढ़ने वाले हो आप, फाइन। तो और फ्रीडम के अच्छा इंपॉर्टेंस क्या है, दो मिनट के लिए अगर हम रुक के सोचें कि फ्रीडम चाहिए क्यों, ठीक है, ये जो पूरी डेफिनेशन पढ़ी तो इससे आपको क्या फायदा होने वाला है। Freedom is considered valuable because it allows us to make choices and exercise our judgments. अब इंडिविजुअल लेवल पे हमारी सबकी एक सोच होती है, हमारी एक सबकी क्या होती है, एक मतलब थिंकिंग होती है, जिस जो हमें लगता है कि यार ये सही होगा, ये गलत होगा, ठीक है। तो अगर वो कॉन्स्टेंट्स से फ्री है, मतलब ऐसी अगर आपकी सोच ऐसी है कि बम फोड़ूंगा, टेररिस्ट बनूंगा, तो उस पर तो कॉन्स्टेंट लगेंगे ही लगेंगे ना। तो उस सेंस में क्या है कि अगर आपकी एक सोच होती है, आप एक जजमेंट सही ले पा रहे हैं, आप ये सोच रहे हैं कि अच्छी पढ़ाई करूंगा, अच्छा साइंटिस्ट बनूंगा, देश का नाम ऊपर करूंगा, ठीक है, तो क्या होगा, तो आप जब फ्री रहेंगे तभी तो वो कर पाएंगे। लेकिन अगर आपको रोक दिया गया, बोल दिया साइंस नहीं लोगे, ठीक है, कॉन्स्टेंट लगा दिया, तो क्या हो रहा है, तो आपकी फ्रीडम वहां पे खत्म हो रही है, आप अपने जजमेंट्स नहीं ले पा रहे हो, आप अपना पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन नहीं दे पाओगे, ठीक। तो it permits, freedom होगी तो क्या होगा, it permits the exercise of individuals power of reason and judgement. Individuals power of reason and judgement क्या है कि इंडिविजुअल के पास में पावर होती है कि वो अपना तर्क दे सके। आप कुछ कर रहे हो तो क्या सोच के कर रहे हो, मैं पढ़ा रहा हूं तो क्या सोच के पढ़ा रहा हूं, उसके पीछे अपना एक रीजन है मेरे पास, ठीक है। तो अपने उस रीजन, अपने उस जजमेंट के साथ में मैं कुछ अच्छा कंट्रीब्यूट कर पाऊंगा, आगे समझ में। तो फ्रीडम होगी तभी तो हम कर पाएंगे ना।
तो उस सेंस में ये इंपॉर्टेंस है फ्रीडम की कि फ्रीडम होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो इंडिविजुअल जजमेंट, इंडिविजुअल, अ, कह सकते हैं इंडिविजुअल पावर को शो करता है, ठीक है, इंडिविजुअल कंट्रीब्यूशन को शो करता है। क्लियर हुआ? So this was all about what is freedom. What is freedom में हमने बहुत सारे डायमेंशंस देखे कि फ्रीडम की डेफिनेशन क्या है। फ्रीडम की डेफिनेशन में आप दो चीजें ध्यान रखेंगे, एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स, ताकि हम अपनी चॉइसेस ले सकें, और दूसरा क्या है, we, we must, uh, be in a position where we can, uh, where we can express our self freely और develop our potentials to, to the fullest, ठीक है, ये पॉजिटिव डायमेंशन। इस वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, पिछले टॉपिक से इसको कनेक्ट करना, और स्वराज के बारे में हम पढ़ेंगे। मैंने आपको what is freedom, freedom समझाया, ठीक है। तो फ्रीडम और स्वराज दोनों क्या है, एनालॉगस है, मतलब एक दूसरे के अनुरूप है, सिनोनिम्स की तरह आप यूज कर सकते हैं। The concept analogous to freedom, मतलब फ्रीडम से ही जुड़ा हुआ एक कंसेप्ट है स्वराज। स्वराज और जो है तो ये क्योंकि अब हिंदी वर्ड है, ठीक है, हिंदी वर्ड है, हमसे जुड़ा हुआ है, इंडिया से जुड़ा हुआ है। हमारे जो थिंकर्स थे, हमारे जो, अ, कह सकते हैं फ्रीडम फाइटर्स थे, उन लोगों ने इस चीज को कॉइन किया है। स्वराज होता क्या है, तो बाल गंगाधर तिलक से लेके महात्मा गांधी तक और उसके बाद में इनके जो फॉलोवर्स हैं, सभी ने स्वराज, मतलब सभी लोग स्वराज के दीवाने थे, ठीक है। और अगर जैसे देखा जाए तो पहले भी आप देखोगे तो मराठा वॉरियर्स हो गए, उन लोगों ने भी स्वराज की बात करी। तो स्वराज आखिर है क्या चीज, क्या स्वराज फ्रीडम से ही जुड़ा हुआ है? जी हाँ, स्वराज जब मैं आपको बता रहा हूं कि the concept analogous to freedom, मतलब ये फ्रीडम से ही जुड़ा हुआ कंसेप्ट है, फ्रीडम का ही एक अनुरूप है, मतलब एक उसका ही क्या है, सिनोनिम है, ठीक है। तो स्वराज जो है, तो स्वराज शब्द जो है दो शब्द से मिलकर बना है, जैसे देखें तो स्व प्लस राज, ठीक है। स्व यानी क्या होता है, सेल्फ, स्व इच्छा से, स्वरुचि भोज, ठीक है। तो स्वरुचि भोज तो आपने सुना होगा ना शादियों में, तो उस तरह से क्या है, स्व, स्व यानी क्या होता है, सेल्फ होता है, और राज मतलब होता है रूल। तो सेल्फ रूल, सिंपल सा मीनिंग हो गया। सेल्फ रूल मतलब क्या है कि अब ये सेल्फ रूल को दो तरीके से देखना। एक सेल्फ रूल क्या होता है, एक रूल होता है रूल ऑफ द सेल्फ, मतलब आप खुद रूल कर रहे हैं, सेल्फ रूल वाला हो गया कि आप खुद रूल कर रहे हैं। एक मीनिंग वो भी निकाला जाता है स्वराज का, और दूसरा मीनिंग ये भी निकाला जाता है रूल ओवर सेल्फ। दोनों में डिफरेंस समझ में आया आपको? रूल ओवर सेल्फ मतलब क्या होता है कि खुद पर खुद का राज होना स्वराज। फ्रीडम में क्या होता है कि ability to, ability to take decisions regarding our own life, अपने जीवन से जुड़े हुए डिसीजन हम खुद लें, वो फ्रीडम है, ठीक है। तो रूल ओवर सेल्फ, खुद के ऊपर खुद का काबू होना चाहिए, कंट्रोल होना चाहिए, वो स्वराज हो गया। और एक स्वराज जो है तो फ्रीडम में एक मतलब क्या हो गया कि हम जो है हम क्या करें, रूल करें, ठीक है, हम हमारे हिसाब से का-, चलाएं चीजों को। तो स्वराज मूवमेंट जैसे हमने चलाया क्या कि हमें हमारी कंट्री को खुद गवर्न करना है, आ गया ना समझ में? तो ये स्वराज है। गहराई समझना शब्द की, क्लियर। अब इंडियन कंटेक्स्ट में अगर स्वराज की बात की जाए तो freedom as a constitutional and political, political demand and as a value at the social collective level. ठीक है, तो इंडियन कंटेक्स्ट में हम क्या देख रहे हैं कि स्वराज का मतलब क्या होता है? स्वराज का मतलब इंडियन कंटेक्स्ट में आजादी देखोगे कहां पे, as a constitutional and political demand, मतलब हमें कॉन्स्टिट्यूशनली और पॉलिटिकली आजादी चाहिए, फ्रीडम चाहिए। मतलब यहां पे जो स्वराज की, स्वराज शब्द जो उठाया गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा, ठीक है, एनी बेसेंट के द्वारा जब ये स्वराज शब्द जो उठाया गया था, तो ये स्वराज शब्द क्या बताता था पता है? कि हमें हमारे हिसाब से देश चलाने दो, कॉन्स्टिट्यूशनली भी हमारा संविधान हम बनाएंगे, हम हमारा देश चलाएंगे, पॉलिटिकली भी हम हमारा देश चलाएंगे, ठीक है। तो उस चीज की डिमांड करी गई थी स्वराज में। और अगर बात की जाए and as a value, value at the social collective level, social collective level पे स्वराज का मतलब क्या होता है, वो वैल्यू आपको सीधे अभी जैसे जब मैं महात्मा गांधी के बारे में एक्सप्लेन करूंगा आपको तब और क्लैरिटी मिल जाएगी, ठीक है। तो अब जरा देखते हैं आगे क्या कहानी है। ठीक, महात्मा गांधी जो थे, तो महात्मा गांधी ने स्वराज के बारे में अपनी बुक में लिखा। कौन सी बुक? हिंद स्वराज, ठीक है, हिंद स्वराज बुक ध्यान रखना। तो आज से 100 साल, 100 साल से भी पहले ही जो बुक लिखी गई 1909 में, तो इस बुक का सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है। क्लास टेंथ में पढ़ा, अभी चैप्टर वन में बताया मैंने आपको, ठीक है। अब इस चैप्टर में फिर पढ़ रहे हो आप हिंद स्वराज को, तो ये ध्यान रहेगा ना, हिंद स्वराज किसने लिखी है? महात्मा गांधी ने। तो महात्मा गांधी मतलब अपने विचारों को इसमें, इस बुक में उन्होंने इंडिया के बारे में क्या सोचते थे, और वो एक ऐसे टाइम पीरियड पे लिखा जब इंडिया को आजादी मिली नहीं थी और वो आजादी के लिए स्ट्रगल करने वाले थे। तो उनकी फिलोसॉफी जो रही है पूरी, किस फिलोसॉफी से, मतलब उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है आजादी में, ठीक, वो सारी फिलोसॉफी आपको इस बुक में देखने को मिल जाएगी। इसी बुक में वो बताते हैं कि ब्रिटिश रूल अगर इंडिया में है तो क्यों है, because we were cooperating with them, ठीक है, टेंथ क्लास में पढ़ के आए हो आप, ठीक है। तो वो सारे आइडियाज जो है ना, उनकी फिलोसॉफी आपको इस बुक में देखने को मिलेगी। अब इसी बुक में महात्मा गांधी स्वराज के बारे में क्या कहते हैं वो हम जानते हैं, ठीक है। तो in this book Hind Swaraj he highlights the concept of Swaraj as rule over the self, ठीक है, रूल ओवर दी सेल्फ मतलब स्वराज का ये वाला जो मीनिंग है, रूल ओवर सेल्फ, उस चीज को बता रहे हैं कि स्वराज का मतलब क्या होता है कि आप अपने आप को गवर्न करना सीख लो, आप अपने आप को क्या करना, रूल करना सीख लो। क्यों? क्योंकि जैसे हम दुनिया बदलने की बात करते हैं, हम बोलते हैं कि ये बदलाव ये होना चाहिए, वो बदलाव होना चाहिए, तो चेंज बिगिंस विद इन, ठीक है, आप अपने अंदर बदलाव लाओ, अपने आप दुनिया बदलेगी। क्यों? क्योंकि आप, मैं और हम सभी लोग मिलकर तो दुनिया बनाते हैं, है ना। तो उस सेंस में महात्मा गांधी भी बात करते हैं कि in his book Hind Swaraj he highlights the concept of Swaraj as rule over self. खुद के ऊपर कंट्रोल कर लो, खुद के ऊपर रूल करना सीख जाओ, मतलब आपको इंडिपेंडेंस मिल गई, आपको फ्रीडम मिल गई है, ठीक है। He as he states it is Swaraj when we learn to rule our self. Swaraj या फिर सेल्फ रूल कब आ जाएगा? जब हम अपने आप को रूल करना सीख जाए, when we rule, when we learn to rule our self, ठीक है, इट इज स्वराज, ठीक। तो इस आइडिया के हिसाब से महात्मा गांधी क्या बोलते हैं, Swaraj is not just freedom. Swaraj का मतलब ये नहीं कि बस आजादी मिल गई कि आप सारी चीजों को पा गए। उस आजादी को, जैसे अब मैंने आपसे कहा ना कि great powers comes with great responsibility, आपको अगर कोई पावर मिलेगी, आपको जिस दिन आजादी मिलेगी तो आपको उस आजादी को
जीते भी आना चाहिए, ठीक है। तो स्वराज को वो ये बोलते हैं कि स्वराज का मतलब सिर्फ ये नहीं कि आपको पॉलिटिकली कॉन्स्टिट्यूशनली आजादी मिल गई है, ठीक है। Swaraj is not just freedom, British rule colonial rule से फ्रीडम ले लेना ही स्वराज का मतलब नहीं होता है, but liberation in redeeming one's self respect, self responsibility and capacity for self realisation from institutions of dehumanisation. अब ये जो स्टेटमेंट है ना, इस स्टेटमेंट को उस समय के कंटेक्स्ट पे जोड़ के देखना जो आज भी लागू होता है, ठीक है, जो आज भी रिलेटेबल है। कैसे मैं समझाता हूं। वो क्या बोलते हैं कि स्वराज का मतलब सिर्फ फ्रीडम नहीं है, ठीक है, liberation in redeeming one's self respect, ठीक है। अब क्या होता है, हर इंडिविजुअल की एक सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, उसकी कैपेसिटी होती है, और हम क्या करते हैं कि वो इंडिविजुअल की क्या पोटेंशियल है, इंडिविजुअल की क्या कैपेसिटी है, वो चीज ना जानते हुए हम क्या करते हैं, हम इंडिविजुअल्स के बीच में डिस्क्रिमिनेशन कर देते हैं। तो यहाँ पे वो डिस्क्रिमिनेशन को भी हाईलाइट करते हैं from the institution of dehumanisation. मतलब क्या है कि आप जैसे ह्यूमन बींग्स जो हैं, ठीक है, अनटचेबिलिटी एग्जिस्ट करती थी, तो अनटचेबिलिटी एग्जिस्ट करती थी तो आप क्या कर रहे हैं, आप सेल्फ को समझाओ ना कि वो अनटचेबिलिटी गलत चीज है, ठीक है, आपका सेल्फ के ऊपर कंट्रोल नहीं है और आप दूसरों को क्या कर रहे हैं, उस अनटचेबिलिटी के अंदर में दबा रहे हैं। तो इस तरह से वो सेल्फ पे कंट्रोल की बात करते हैं, ठीक है। Understanding the real self and its realization to the communities and society is critical to the project of attaining Swaraj, ठीक है। आप अपने आप को, जैसे हम बोलते हैं ना, बुरा जो देखन में चला मुझसा मुझसे बुरा ना कोई, तो उसमें क्या है कि मतलब वो जो पूरा कोट है इस तरह से है कि बुरा जो देखन में चला बुरा ना मिलिया कोई, जो आपन मन में देखिया मुझसे बुरा ना कोई। तो वह चीज है कि अपने मन में झांकना पड़ेगा सबसे पहले। तो स्वराज में जो कहते हैं रूल ओवर दी सेल्फ, तो आपको अपने ऊपर रूल करना सीखना होगा, ठीक है, आपको अपने ऊपर रूल करना सीखना होगा। आपको सिर्फ आज़ादी मिल जाने से आज़ादी नहीं मिल जाएगी, सबसे पहले आपको अपने जो इंस्टीट्यूशंस है डिह्यूमनाइजेशन वाले, उन इंस्टीट्यूशंस को तोड़ना होगा, अपने ऊपर कंट्रोल करना सीखना होगा, ठीक है। तो ये जो हमारा प्रोजेक्ट है ऑफ अटेनिंग स्वराज, अब यहाँ पे स्वराज मतलब वो इंडिपेंडेंस की बात करें तो इंडिपेंडेंस लेने के लिए सबसे पहले आपको तैयार होना होगा, ठीक है। इंडिपेंडेंस का मुकुट आपको पहनना तो आपको उस लायक उतना सिर बनाना होगा, ठीक, वो चीज बताइए। Gandhi ji believed the development that follows would liberate both individual and collective potentialities guided by the principle of justice, ठीक है। और जब इस आइडिया के साथ में आप चीजों को लेके चलोगे ना, तो अब आप जस्टिस कर रहे हो, ठीक है। These developments would be followed by justice, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, न्याय मिलेगा ना, न्याय मिलेगा तो आजादी के साथ साथ में न्याय भी मिलेगा कि आजाद तो सब हो जाएंगे, लेकिन आपस में आजादी या फिर कह सकते हैं सेल्फ रियलाइजेशन भी बहुत ज्यादा जरूरी है। सेल्फ रियलाइजेशन ही स्वराज है, ठीक है। ये गांधी जी का आइडिया था। आ गया समझ में? तो अब देखो, आ, ये बुक में लिखा था, मैंने आपको पढ़ा दिया। आपने फ्रीडम की डेफिनेशन पढ़ी, वो भी आपने, मैंने आपको पढ़ा दिया, ठीक है। अब क्या है, लेकिन कनेक्टिविटी बहुत ज्यादा जरूरी है। यहां पे किस चीज की बात की जा रही है, सेल्फ रियलाइजेशन की बात की जा रही है, सेल्फ को पहचानने की बात की जा रही है, ठीक है, रूल ओवर सेल्फ की बात की जा रही है, ठीक है। अब आपने जो वेस्टर्न कंसेप्शन या फिर जो डेफिनेशन आपने देखी, ठीक है, वो डेफिनेशन में भी क्या बात की गई थी, एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स अपनी जगह है, ठीक है। या आ, फिर उसके बाद में जो दूसरा डायमेंशन था,
freedom का। वो क्या था डेफिनेशन का दूसरा डायमेंशन की डेवलपमेंट ऑफ इंडिविजुअल, ठीक है, you should be in a position to express yourself, वो भी सही है, लेकिन साथ ही साथ में freedom क्या होगी जब आप अपने आप को उस आजादी से विकसित कर पाओ, ठीक है। freedom का मतलब ये नहीं कि आप डिस्ट्रॉय करो, freedom का मतलब ये अपने आप को डेवलप करो, अपनी पोटेंशियल को जानो। वही चीज यहां भी स्वराज की डेफिनेशन में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। अंडर करेंट्स बता रहा हूं मैं आपको, अंडर करेंट्स इसलिए समझना इस चीज की क्योंकि इसको आप जब पढ़ोगे तो वो निकल जाता है, पढ़ के निकल गए, लेकिन टॉपिक्स को कनेक्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है, वो छुपी बात क्या है उस टॉपिक में वो जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, वो हमने आपको बताई।
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the sources of constraints. Sources of constraints. अभी आपको लग रहा होगा कि ये एक टॉपिक है, रैंडम टॉपिक है, पता नहीं बीच में कहां से आ गए हैं। तो इसकी सिग्निफिकेंस समझो, इसको कनेक्ट करो थोड़ा सा, ठीक है। इस टॉपिक को कनेक्ट करने की कोशिश करना, आपको समझ में आएगा कि हाँ ये टॉपिक एकदम सही जगह पे आया है। कैसे, वो मैं आपको समझाता हूं। फाइन, तो देखो, फ्रीडम कम्स विथ कॉन्स्ट्रेंट्स, ये आपने पढ़ा है, मैंने आपको बताया था। जैसे आप अभी तक हमने जो चैप्टर में देखा तो हमने freedom की डेफिनेशन देखी, इंडिजीनियस कंसेप्ट देखा स्वराज का, वो सारी चीजें। तो freedom की डेफिनेशन में एक चीज मैंने आपको बताई थी कि freedom means absence of constraints, लेकिन फिर हमने आगे क्या समझा कि वो कॉन्स्ट्रेंट्स जो है तो पूरी तरह से खत्म नहीं होते हैं, कुछ जस्टिफाइड कॉन्स्ट्रेंट्स लग सकते हैं। जस्टिफाइड, जस्टिफाइड कॉन्स्ट्रेंट्स में क्या आ जाएगा, जैसे हम देखेंगे तो आप रात में दो बजे छत पे अपने डीजे नहीं बजा सकते हो ना, क्यों? क्योंकि वो आप एक सोसाइटी में रहते हो तो आपको सोसाइटी के जो इंडिविजुअल्स हैं उनकी भी freedom का पूरा ध्यान रखना पड़ेगा। तो इस सेंस में हम कह सकते हैं कि कुछ कॉन्स्ट्रेंट्स या फिर एक शब्द आगे लगाना कि सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स या फिर जस्टिफाइड कॉन्स्ट्रेंट्स जो रहते हैं, तो freedom comes with some social constraints, ठीक है, कुछ बंदिशें रहती हैं। अब सवाल यही आता तो हमें यहां पे यही पढ़ना है कि but where does the constraints come from, ठीक है, ये कॉन्स्ट्रेंट्स आते कहां से? freedom में तो कॉन्स्ट्रेंट्स रहेंगे कुछ, ठीक है, क्योंकि सभी लोग अपनी अपनी freedom को एंजॉय कर पाए, इसके लिए क्या है कि आपको freedom में कुछ कॉन्स्ट्रेंट्स लगाना पड़ेंगे। लेकिन सवाल यही आता अगर हम और रूट्स पे जाएं कि कॉन्स्ट्रेंट्स आखिर आते कहां से, कौन बंदिशें लगाता है, और स्पेसिफिकली अगर आप समझोगे तो हम अनजस्ट कॉन्स्ट्रेंट्स की बात कर रहे हैं। अनजस्ट कॉन्स्ट्रेंट्स की कैसे, तो एक एग्जांपल देता हूं, सारी चीजें अपने आप क्लियर हो जाएगी, फिर टॉपिक क्लियर हो जाएगा और आगे का अंदर का हम कंसेप्ट पढ़ते चले जाएंगे, ठीक है। देखो, एक गवर्नमेंट ने लॉ पास किया है, अब वो लॉ जो है तो वो लॉ क्या है, आपको ऐसा लग रहा है, ठीक है, एज ए सिटीजन आपको लग रहा है कि लॉ गलत है, हमारे राइट्स उससे वायलेट हो रहे हैं, या फिर वो लॉ जो है वो डेमोक्रेटिक नहीं है, जो भी परेशानी है लॉ में। अब क्या हो रहा है, आप पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे हो। आप पीसफुली कैसे प्रोटेस्ट कर रहे हो? आप बढ़िया धरने पे बैठे हो, पीसफुली बैठे हो, आप किसी को कोई डिस्टर्ब नहीं कर रहे हो। और गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, गवर्नमेंट ने बोल दिया कि नहीं आपको प्रोटेस्ट नहीं करने दिया जाएगा, ठीक है, आपके ऊपर कॉन्स्टेंट लगा दिया एक तरह का, ठीक है, एक बंदिश लगा दी कि आप पीसफुली प्रोटेस्ट नहीं करोगे, आपको जेल में डाल दिया उठा के। तब क्या हो रहा है, तब ये जो कॉन्स्टेंट लगाया है, तब ये जो बंदिशें लगाई हैं, ठीक है, ये बंदिशें अनजस्ट कहलाएगी नहीं कहलाएगी, ठीक है, ये बंदिशें अनजस्ट होगी। और freedom का मतलब क्या है, freedom का मतलब यही है कि एब्सेंस ऑफ अनजस्ट कॉन्स्ट्रेंट्स, ठीक है। तो अनजस्ट कॉन्स्ट्रेंट्स को हटाना है, तो वो अनजस्ट कॉन्स्ट्रेंट्स कहां से आते हैं वह चीज इस टॉपिक में आपको जानने को मिलेगी। ठीक है, तो देखो, अ, अ, two main sources of unjust constraints, और स्पेसिफिकली हम अगर बात करें तो कॉन्स्ट्रेंट्स ही बोलते हैं, तो वो क्या है, दो main sources, domination and external controls. कि मतलब आपके, अ, राइट्स जो है, आपकी जो फ्रीडम है, आप उसको एंजॉय कर रहे हो, लेकिन उसके ऊपर अगर क्या होता है किसी एक अथॉरिटी ने डोमिनेट कर लिया है, डोमिनेशन हो रहा है, एक्सटर्नल कंट्रोल हो रहा है, बाहर से कोई अगर आपके राइट्स को, अ, फ्रीडम को कंट्रोल कर रहा है, तो वो एक तरह का कॉन्स्ट्रेंट होता है। For example, restrictions imposed by government through laws. तो गवर्नमेंट ने लॉ बना दिए, अब गवर्नमेंट ने लॉ बनाए तो गवर्नमेंट लॉ बना के क्या कर रही है, आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगा दे रही है कि आपकी मूवमेंट को उसने रोक दिया, आपको फ-, मतलब फ्री प्रेस नहीं है, आप, आप जैसा फील करते हो आप उस चीज को छाप नहीं सकते हो न्यूज़पेपर में। गवर्नमेंट ने तो बाय लॉ ये कर दिया, तो अब गवर्नमेंट जब बाय लॉ ऐसा करती है कि आपके freedom of speech and expression को क्या कर देती है, कर्टेल कर देती है, तो वो क्या है, एक तरह का कांस्टेंट है। ठीक है, तो अब यहाँ पे कनेक्ट कर पाए हो ना कि कांस्टेंट कहां से आए, गवर्नमेंट जो है तो वो अपने डोमिनेशन और एक्सटर्नल कंट्रोल्स के थ्रू क्या करती है, अ, एक तरह से कॉन्स्टेंट्स लगाती है इंडिविजुअल्स की फ्रीडम के ऊपर। ठीक है, तो, अ, अब गवर्नमेंट ऐसा क्यों कर पाती है, because government is embodied the power of, uh, rulers over the people and which may have the backing of force. ठीक है, गवर्नमेंट ऐसा इस कारण से कर पाती है क्योंकि रूलर जो होते हैं तो rulers are having power over the people. ठीक है, जो आम जनता रहती है उनके ऊपर रूलर्स जो, जैसे ब्रिटिश, अ, अब यहाँ पे दो एग्जांपल दिए, कॉलोनियल रूल और अपार्थाइड रिजीम का, कि अपार्थाइड रिजीम में, कॉलोनियल रूल में क्या है कि ब्रिटिश जो थे तो ब्रिटिश के पास में पावर थी और उस पावर, अ, का वो गलत इस्तेमाल करते हुए क्या करते थे, इस तरह के कॉन्स्टेंट्स लगा दिया करते थे इंडिविजुअल्स के ऊपर। ठीक है, तो what are the source of constant, अब अगर इसको सिंप्लीफाई करें हम तो गवर्नमेंट, ठीक है, government is the main agent through domination and external control. ठीक है, it imposes constraints upon the people. ठीक है, और ये केस को हम किस पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं, कॉलोनियल टाइम पीरियड से। लेकिन आज के समय में जैसे आप देखोगे situation is different in democratic government. लेकिन जब गवर्नमेंट का मतलब तो यहाँ पे डिक्टेटरशिप भी हो गया, मोनार्की भी हो गया, तो उस केस में बोला गया कि डिक्टेटर्स और मोनार्क जो रहते हैं तो वो अनजस्ट कॉन्स्टेंट्स लगाते हैं। लेकिन जब बात करोगे आप एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की ना, तो वहां पे सिचुएशन बदल जाती है। Situation is different in a democratic government. Democratic government में सिचुएशन डिफरेंट हो जाती है। The members of a state could regain some control over their rulers. ठीक है, यहाँ पे रूलर्स जो है तो rulers have the backing of force, ruler के पास पावर होती है, उनके पास आर्मी होती है, सारी चीजें, तो वो जैसा चाहेंगे वैसा कर देते हैं अनडेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में। लेकिन डेमोक्रेटिक में गवर्नमेंट में सिचुएशन थोड़ी सी डिफरेंट ऐसी होती है कि अगर हमारी फोर्स, अ, फ्रीडम के ऊपर अननेसेसरली कॉन्स्टेंट्स लगाए जाएंगे ना, तो हम क्या कर सकते हैं, हम गवर्नमेंट को पलट सकते हैं। कैसे हम प्रोटेस्ट कर सकते हैं, हम वोट देके गवर्नमेंट को अगले साल फिर आने ही नहीं देंगे पावर में। ठीक है, तो उस तरह से क्या है कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में इंडिविजुअल्स के पास थोड़ी पावर होती है कि वो अपनी फ्रीडम को अपने हिसाब से बचा सके, लेकिन नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कुछ बचता ही नहीं है। ठीक है, और वही बताया गया है कि नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में इसी कारण से लोगों की फ्रीडम जो रहती है, इंडिविजुअल फ्रीडम जो रहती है, सोसाइटी की जो फ्रीडम रहती है, वो, वो उस लेवल पे एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, एक्सरसाइज नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पे कॉन्स्टेंट्स लगाए जा सकते हैं by domination and external control of the government. Clear हुआ? ठीक है, तो सिंपल सी चीज थी, मैंने बताई आपको।
अब आगे देखो और क्या है, तो constraint on freedom also emerges due to social inequality. ठीक, एक तो क्या है डोमिनेशन और एक्सटर्नल कंट्रोल से, मतलब एक्सटर्नल कंट्रोल में आप ऐसे कह सकते हो क्या कि गवर्नमेंट ने एक, अ, रोल प्ले करा इंपॉर्टेंट, कि गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट जो है वो कॉन्स्टेंट्स लगा रही है लोगों की फ्रीडम के ऊपर। दूसरी चीज जो आ जाती है उसी कैटेगरी के अंदर में, वो क्या आ जाती है कि सोशल इनइक्वालिटी जो एग्जिस्ट करती है, तो उसके चलते भी लोग जो है अपनी फ्रीडम को पूरी तरह से एक्सरसाइज नहीं कर पाते हैं। समझना, सोशल इक्वालिटी में, सोशल इनइक्वालिटी में क्या आ जाएगा, सबसे अच्छा एग्जांपल है as it is being observed in caste system. Theory जो है पॉलिटिकल थ्योरी एकदम ग्राउंडेड सब्जेक्ट है, आपको सारी चीजें अपने ग्राउंड पे समझ में आ जाएगी, अपने आजू बाजू समझ में आ जाएगी। देखो मैं एज ए इंडिविजुअल चाहता हूं कि मैं मंदिर में जाऊं, ठीक है, फ्रीडम होना चाहिए ना मुझे, फ्रीडम, फ्रीडम टू वर्शिप। अब मुझे उस मंदिर में जाना है, देवी देवता की पूजा करना है, लेकिन क्या होता है मेरे उस मोमेंट के ऊपर कांस्टेंट लगाया जा सकता है डोमिनेशन के through. What is the source of constant? Domination. Upper caste जैसे जो लोग होंगे, तो ये आज भी सोसाइटी में एग्जिस्ट करता है, पहले भी एग्जिस्ट करता था, आज बहुत कम हो गया है लेकिन, ठीक है। तो अब क्या होता है कि अगर जैसे आप देखोगे तो constant on freedom also emerges due to social inequality. तो सामाजिक स्तर पे कैसे असमानता है कि लोग अपर कास्ट लोअर कास्ट में बटे हुए हैं। अब मैं मंदिर में जाना चाह रहा था, लेकिन जो अपर कास्ट के लोग हैं उन लोगों ने क्या बोल दिया कि अगर मैं लोअर कास्ट का हूं तो मैं मंदिर में नहीं चढ़ सकता हूं, ठीक। तो उस तरह से क्या हो गया, उस तरह से आप अगर जैसे देखोगे तो एक कांस्टेंट यहां पे जो क्रिएट किया गया है वो किस कारण से किया गया है, क्योंकि सामाजिक स्तर पे असमानताएं हैं। जो गरीब है, आ, मतलब ये असमानता है, देखो अभी मैंने आपको सोसाइटल लेवल पे बताई कास्ट के हिसाब से कि कास्ट इनइक्वालिटीज के चलते क्या है, कुछ लोगों को अपनी फ्रीडम को एक्सरसाइज करने का मौका नहीं मिलता था, ठीक है, वो पब्लिक वेल से पानी नहीं ले सकते थे, क्यों? क्योंकि सामाजिक लेवल पे अगर सोसाइटल लेवल पे आप देखोगे तो उनके ऊपर रोकथाम लगाई गई है, कॉन्स्टेंट्स लगाए गए हैं, ठीक है। तो as it is being observed in the caste system, clear हुआ ना, कास्ट सिस्टम में किस तरह से सोशल इनइक्वालिटी के चलते लोगों के ऊपर रोक लगा दी जाती है, उनके ऊपर बंदिशें लगा दी जाती है, वो अपनी फ्रीडम को पूरी तरह से एक्सरसाइज नहीं कर पाते, और ये अनजस्ट, अ, कह सकते हैं कांस्टेंट है एक तरह का, ठीक है, कोई जस्टिफाइड नहीं है। अगर कांस्टेंट ऐसा होता कि जिससे किसी का भला हो रहा हो तो समझ में आता है कि हाँ, अ, वो अपने, मतलब वो फ्रीडम की सही डेफिनेशन में चले जाता, लेकिन ये अनजस्ट कांस्टेंट जो है तो इस तरह से सोशल इनइक्वालिटीज के चलते भी आते हैं, ठीक है। अब यही सोशल इनइक्वालिटीज को आप इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज से भी जोड़ सकते हो, ठीक है। इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज से कैसे जोड़ सकते हो कि अब जो सोसाइटल लेवल पे जिसको मौके नहीं मिल पा रहे हैं तो वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, सोसाइटल, सोसाइटल इनइक्वालिटीज हैं, ठीक है, उसे, उसके ऊपर कांस्टेंट लगा दिया गया कि उसे पढ़ने नहीं दिया जाएगा, उसको बाहर बैठा के पढ़ाया जाएगा, ठीक है। इस तरह से सोसाइटी ने क्या कर दिया, कॉन्स्टेंट्स लगाए, तो अब वो इंडिविजुअल जो पढ़ नहीं पाया है, क्या वो आगे अच्छी जॉब ले पाएगा? नहीं ले पाएगा। वो आगे अच्छी जॉब नहीं ले पाएगा, पैसा नहीं कमा पाएगा, पैसा नहीं कमा पाएगा तो वो फिर गरीब रह गया। तो अब सोसाइटी में एक और इनइक्वालिटी आ गई, अमीर और गरीब की। तो वो अमीर और गरीब की सोसाइटी, अ, इनइक्वालिटी में फिर फंस के रह गया। तो अमीर जैसा चाहेंगे तो वो उस तरह से क्या करके रखेंगे, गरीबों के ऊपर, अ, बंदिशें लगा के रखेंगे, कॉन्स्टेंट्स फिर डेवलप हो गए। आया समझ में? तो यहां पे आपने अभी इतनी जो पूरा प्रवचन सुना है, इस प्रवचन से क्या सीखा आपने कि दो सोर्सेज ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स जो हमने निकाले, डोमिनेशन और एक्सटर्नल कंट्रोल, तो जिसमें गवर्नमेंट एक तरह से क्या करती है, बाय लॉ जो है, खास करके अनडेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो रहती है, बाय लॉ क्या करती है, लोगों के ऊपर डोमिनेशन एस्टेब्लिश करती है, कॉन्स्ट्रेंट्स लगाती है, ठीक है। But this situation is different in democratic government because in a democratic government people exercise power, ठीक है, ओवर रूलर्स। तो अब सम सॉर्ट ऑफ पावर आप लोगों के पास रहती है, तो लोग क्या करते हैं, अपनी फ्रीडम को प्रायोरिटी दे सकते हैं वहां पे, ठीक। और दूसरा सोर्स ऑफ कॉन्स्ट्रेंट क्या निकल के आता है, इनइक्वालिटीज जो रहती है, सोशल इनइक्वालिटीज। तो वहां पे भी आपको क्या देखने को मिलेंगे, वहां पे भी आपको एक तरह से, अ, कॉन्स्टेंट्स लगते हुए देखने को मिलेंगे। कास्ट इनइक्वालिटी एक एग्जांपल हो गया, और वो जो सोशल इनइक्वालिटीज हैं it leads to the economic inequalities and again the society is divided. और फिर जो हैव्स है वो हैव नॉट्स के ऊपर क्या करते हैं, डोमिनेट करने की कोशिश करते हैं, एक्सटर्नली उन्हें कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं और वो कॉन्स्टेंट सेट करते हैं, ठीक है। ये पूरी कहानी मैंने बताई। जैसे आपको अब ये आप देखते हो कि क्या होता है कि कोई बच्चा पढ़ नहीं पाया तो फिर वही वाली कहानी है, कोई विशियस साइकिल में फंस जाएगा, ठीक है। कुछ बच्चों को तो एजुकेशन मिल रहा है, कुछ को नहीं मिल पा रहा, तो फिर फंस जाते हैं, क्लियर। अब जैसे सुभाष चंद्र बोस जो है, तो उनका क्या आइडिया था फ्रीडम को लेके। The idea of Subhash Chandra Bose on freedom explains the need to remove such constraints. अब जैसे क्या है कि मान लो, आ, किस चीज की बात करते हैं हम कि जो कॉलोनियल गवर्नमेंट थी, कॉलोनियल गवर्नमेंट ने हमारे ऊपर कंट्रोल करके रखा था, तो उन्होंने जो बाय लॉ कॉन्स्ट्रेंट्स लगाए उससे तो हमने फ्रीडम, मतलब इंडी कह सकते हैं कि स्ट्रगल ऑफ इंडिपेंडेंस जो था, स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस, तो पूरा समय लड़ते रहे हम और फिर हमें आज़ादी मिल गई है, ठीक है। वहां तक तो समझ में आ गया कि हम बाय लॉ जो गवर्नमेंट, अनडेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कॉन्स्ट्रेंट्स लगाती है उससे उस तरह से आजादी लेके आजादी पा सकते हैं। लेकिन यहां पे जो ये सोसाइटी में इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है और उसके चलते जो कॉन्स्ट्रेंट्स आते हैं उन्हें भी खत्म करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और सुभाष चंद्र बोस जो है तो वो इसी चीज की बात करते हैं, ठीक है। वो कहते हैं कि क्या, we are required to remove such constraints, ठीक है। ये उनका जो पार्ट है स्पीच का, इसे समझो, ठीक है, इसकी गहराई को समझना क्या वो कहना चाहते थे। फाइन, देखो, if we are to bring about a revolution of ideas we have to first hold up before us an ideal which will galvanize, galvanize our whole life, ठीक है। वो बोलते हैं क्या कि अगर रेवोल्यूशन लाना है, रेवोल्यूशन किस चीज का, आइडियाज का, हमें विचारों से अगर ऊपर उठना है तो हमें एक पहले विचार पकड़ना होगा और अपने आप को उस विचार में गैल्वेनाइज करना होगा। साइंस में पढ़ा होगा गैल्वेनाइजेशन, ठीक है, जिंक कोटिंग की जाती ताकि रस्टिंग ना लगे। मतलब हम क्या करें, एक ऐसी सोच बनाएं जिससे हम हमारे बोलते हैं ना कि एक सॉलिड फाउंडेशन होना चाहिए इंटेलेक्चुअली, आपके विचार आपको बनाते हैं, तो उस हिसाब से आपको अपने विचारों से मजबूत होना होगा, एक पूरा गैल्वेनाइजेशन करना होगा कि अच्छे विचारों से आप क्या करें, अपनी सोच को बनाएं, ठीक है। दैट आइडियल इज फ्रीडम. और वो बोलते हैं कि क्या, कि उस फ्रीडम के आइडिया से अपने आप को गैल्वेनाइज करो आप, ठीक है, फ्रीडम को प्रायोरिटी दी जाए। अब फ्रीडम में क्या है, कॉन्स्टेंट लगे हुए हैं, तो हमें वो कॉन्स्टेंट्स को ही क्या करना है, रिड्यूस करना, मिनिमाइज करना है। तो वो कॉन्स्टेंट्स को रिड्यूस कैसे करोगे, ठीक है, तो अब वहां पे तो सोशल इनइक्वालिटीज भी क्या करती है, कॉन्स्टेंट्स लगा देती है। तो सुभाष चंद्र बोस वही बोलते हैं क्या, but freedom is a word which has varied connotation. Freedom के लेकिन मीनिंग अलग अलग है। अपर कास्ट जो है वो अलग मीनिंग लेके चलता है फ्रीडम का, रिच जो है वो अलग फ्रीडम की मीनिंग लेके चलता है। अब एक मास्टर जो है जिसके पास बहुत एग्रीकल्चरल लैंड है, तो वो ये चाहेगा कि उसकी आजादी क्या है कि उसे खेत में काम ना करना पड़े, लेकिन वो दूसरे गुलामों को अपने यहाँ जो उसने स्लेव्स बना लिए हैं, तो उन स्लेव्स को या फिर कह सकते हैं बॉन्डेड लेबर्स को वो अपने यहाँ खूब काम करवा रहा है। वो उनके फ्रीडम को उस नजरिए से नहीं देखता है जैसे वो अपने लिए उस फ्रीडम को देखता है। आया ना समझ में? तो यहाँ पे वही कहते हैं कि फ्रीडम्स हैव वेरिड कॉनोटेशंस, अलग-अलग मतलब है फ्रीडम के, ठीक। Even in our country the conception of freedom has undergone a process of evolution. और जो हमारे देश में भी फ्रीडम का जो कंसेप्शन है वो क्या है, वो धीरे-धीरे इवॉल्व होता चला गया और हर इंसान ने अपने अपने हिसाब से अपने अपने फेवर में फ्रीडम का आइडिया समझ लिया है, जान लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कहा जाता है, undergone a process of evolution. By freedom I mean all round freedom. जब फ्रीडम से मेरा मतलब क्या है कि ऑल राउंड फ्रीडम होना चाहिए, सभी डायमेंशंस पे विकास होना चाहिए फ्रीडम से, वो ये कहते हैं, ठीक है। ऑल राउंड फ्रीडम की बात करते हैं। फ्रीडम का मतलब क्या है कि ये जो सोशल इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है उन्हें भी खत्म करना है, सुभाष चंद्र बोस ऐसा बताते हैं, ठीक है। By freedom I mean all round freedom, freedom for the individual as well as for the society. Individual भी फ्री हो, सोसाइटी भी, समाज में भी किसी तरह की बंदिशें नहीं होना चाहिए। कैसे? जैसे आप इंडिविजुअल्स तो आपने बोल दिया सब फ्री है, सब अपने हिसाब से जा सकते हैं, लेकिन समाज में सोसाइटल लेवल पे ऐसा स्ट्रक्चर है कि अपर कास्ट और लोअर कास्ट जो है तो हमेशा लोअर कास्ट अपने आप को नीचे मान रहे हैं। रिच और पुअर की अगर बात की जाए तो पुअर जो है बेचारे को नीचे कंसीडर किया जा रहा है, ठीक है। तो वो बोलते हैं कि freedom of individual as well as society, this should be the idea which we must galvanise ourself, ठीक है। ये आइडिया होना चाहिए जिससे हम अपने आप को गैल्वेनाइज करें। क्लियर है? तो फिर आगे और क्या बताते हैं, freedom for the rich as well as for the poor, freedom for men as well as for women, freedom for all individuals and for all classes. सबकी आजादी का ही मतलब ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, तब जाके आजादी सही मायनों में मिलेगी, ठीक है। This freedom implies not only emancipation from political bondage, मतलब पॉलिटिकल बॉन्डेज जो है आपको पॉलिटिकली ब्रिटिश आपके ऊपर रूल कर रहे हैं उससे तो आजादी लेना ही लेना है, लेकिन but also equal distribution of wealth. लेकिन फ्रीडम कब आएगी सही मायने में कि जो ऐसी फ्रीडम नहीं मिल पाई है लोगों को, इकोनॉमिक फ्रीडम की, कुछ लोगों के पास पैसा है कुछ के पास नहीं है, तो जिनके पास नहीं है वो अपने आप को इनका बंदी मानते हैं, जिनके पास पैसा है इनके अंडर में ही काम करना पड़ेगा। तो वो कहते हैं कि पॉलिटिकल बॉन्डेज से फ्री, अ, फ्रीडम मिलना ही चाहिए, उसी के साथ साथ में क्या मिलना चाहिए, equal distribution of wealth, abolition of caste barriers, caste barriers, social inequities and destruction of communalism and religious tolerance, ठीक है, इंटॉलरेंस, ठीक है। तो इन सारी चीजों से हमें क्या मिलना चाहिए, आजादी मिलना चाहिए। इन सारे फैक्टर्स पे भी उन्होंने अब मतलब, अ, प्रकाश डाला। फिर क्या है, this is an idea, this is an ideal, this is an ideal which may appear utopian. मतलब यूटोपियन का मतलब क्या होता है कि, अ, एक टाइप से वैसा जिसे हम इमेजिन करते हैं कि काश ऐसा हो पाता है। जैसे यूटोपियन विजन क्या हो जाएगा कि अभी आप सब इलेवेंथ में और सोचेंगे कि काश आज ही हम सब कलेक्टर बन जाएं, ठीक है। तो वो, वो क्या है, वो यूटोपियन विजन है जो पॉसिबल नहीं है या फिर जिसके लिए हम सोचते हैं, ठीक है, जिसके लिए हम सोचते हैं। तो this is an ideal which may appear to utopian. तो सुभाष चंद्र बोस बोलते हैं कि ये सबकी फ्रीडम की जो मैं बात कर रहा हूं तो वो आज आपको यूटोपियन विजन लग रहा होगा कि ऐसा काश हो जाए कि सब एकदम समान हो जाए, सब एकदम सबको फ्रीडम मिल जाए, ठीक है। तो this is an ideal which may appear to utopian to hard headed men and women, but this ideal alone can appease the hunger in the soul, ठीक है। लेकिन वो बोलते हैं कि यही एकमात्र रास्ता है जिससे हम क्या कर सकते हैं,
सभी को सेटिस्फाई कर सकते हैं, ठीक है। ये सुभाष चंद्र बोस का आइडिया था रिगार्डिंग फ्रीडम, ठीक है। तो सोर्स ऑफ कांस्टेंट में जो मैंने आपको बताया, मतलब ये बॉक्स हमने क्यों पढ़ा, क्योंकि जो सोर्स ऑफ कांस्टेंट आपने पढ़े ना, तो उसमें जो सोशल इनइक्वालिटी की बात की गई, तो सोशल इनइक्वालिटी को खत्म करना भी एक इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि सोशल इनइक्वालिटी खत्म करोगे तो आधे जो फ्रीडम में रिस्ट्रिक्शंस लग रहे हैं, आधे जो कॉन्स्टेंट्स हैं फ्रीडम के रास्ते में, वो अपने आप खत्म हो जाएंगे, ठीक। ये हमारे नेशनल लीडर्स का। इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे why do we need constraints. Topic को कनेक्ट करो, कुछ नहीं करना है, सिर्फ कनेक्ट करना है, आधा टॉपिक आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। हमने चैप्टर स्टार्ट किया फ्रीडम, क्या क्या बताया आपको, फ्रीडम की डेफिनेशन जहां समझाई थी तो वहां पूरा चैप्टर ही समझा दिया एक तरह से, ठीक है। मोटा माटी मैंने आपको सारे टॉपिक्स बता दिए थे। अब ये टॉपिक जब हम एक्सप्लेन करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि हाँ सर, यहाँ सर ये तो हमने पढ़ा, ये तो पढ़ा, ये तो पढ़ा, कनेक्ट करते जाओगे आप, ठीक है। तो उस सेंस में मैंने आपको फ्रीडम की जब डेफिनेशन बताई थी तो डेफिनेशन में क्या बताया था कि कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस या फिर कह सकते हैं क्या कि कुछ सोशल कॉन्स्टेंट्स जो है वो चाहिए रहते हैं। फ्रीडम की सही डेफिनेशन क्या होती है कि जहां पे कुछ सोशल कॉन्स्टेंट्स लगाए जा सकें ताकि क्या हो, इंडिविजुअल अपने आप को ट्रू सेंस में डेवलप करवा सके, ठीक। तो अब हम वही देखने वाले हैं कि कॉन्स्टेंट्स की जरूरत आखिर पड़ती क्यों है। फाइन, देखो तो freedom means free, then why do we need any constraints. सवाल ये आता होगा सबसे पहले कि फ्रीडम फ्रीडम चिल्ला रहे हैं, एब्सेंस ऑफ कांस्टेंट भी बोल रहे हैं, लेकिन फिर कांस्टेंट लगाना क्यों है, ठीक है। जैसे आप कह भी रहे हैं कि सोशल कॉन्स्टेंट्स लगाए जा सकते हैं इंडिविजुअल्स के ऊपर for the better good of society, तो वो कॉन्स्टेंट्स आखिर लगाना ही क्यों है, ठीक। So we can not live in a world where there are no constraints. ये स्टेटमेंट की अगर गहराई समझ गए तो टॉपिक अपने आप समझ में आ जाएगा। कॉन्स्टेंट्स लगाना इसलिए जरूरी है क्योंकि अगर एक दुनिया ऐसी हो जहां पे किसी के ऊपर कोई रोकथाम नहीं हो, हर इंडिविजुअल अपनी फ्रीडम अपने हिसाब से एंजॉय करे, तो हम उस दुनिया में रह ही नहीं सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल क्या है कि हमने बोल दिया कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, law and order rules regulation जो होते हैं ये कांस्टेंट के ही तो काम करते हैं ना। तो हमने एक दिन के लिए अगर एक मिनट के लिए बोल दिया कि कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, ठीक है, सब फ्री हैं अपने अपने हिसाब से, अपनी फ्रीडम को अपने हिसाब से एंजॉय करो, कोई देखने वाला नहीं है, तो क्या होगा, जो पावरफुल होंगे वो वीक को क्या करेंगे, डराएंगे, धमकाएंगे, ठीक है। आ, जैसे क्या हो रहा है कि मुझे पसंद आया क्या कि मतलब मुझे ऐसा लगा कि आ, ये ये जो घर है ये मेरा होना चाहिए, ये मेरी फ्रीडम होना चाहिए कि मैं इस घर में जाके रहूं, ठीक है। वो घर किसी ने और बना, किसी और ने बनाया, मेहनत करी, पैसे कमाए, अब मैं उसके, अब मैं पावरफुल था, मैं उसके घर में जाके घुस गया, उसको बाहर निकाल दिया, ठीक। तो अब क्या हो रहा है, ये एक तरह से वही वाली बात है कि आप आपके राइट्स को एंजॉय कर रहे हो फ्रीडम वाले, ठीक है, लेकिन आप दूसरों के राइट्स को क्या कर रहे हो, उसकी भी तो आ, मतलब उसका भी तो ये राइट है कि ये उसकी फ्रीडम होना चाहिए कि वो उसके बनाए हुए घर में रह सके। लेकिन अगर कोई कांस्टेंट नहीं होगा, रूल्स रेगुलेशन नहीं होंगे, कोई जस्टिफाइड उस पर कह सकते हैं रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगाओगे आप अगर फ्रीडम पे, तो फ्रीडम क्या बन सकती है, एक तरह से लाइसेंस बन सकता है कुछ भी करने का, ठीक है, कुछ भी में सारी गलत चीजें भी आ जाती है। तो इस सेंस में क्या है कि कॉन्स्टेंट्स होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर कॉन्स्टेंट्स नहीं होंगे तो we can not live in a world where there are no constraints. आगे टॉपिक समझ में बस इतना ही है, why do we need constant, तो जितना Explanation दिया ना इतना ही है बस,
ठीक, लेकिन अब जो जो पॉइंट्स लिखे हैं तो उन्हें डिस्कस करना भी जरूरी है। चलो तो क्या है, देखो कॉन्स्ट्रेंट्स होना इसलिए जरूरी है क्योंकि otherwise the society will descend into chaos. ठीक है, सोसाइटी में बहुत ज्यादा तू तू मैं मैं तू तू मैं मैं लोग लड़ने लगेंगे। मैंने वही बताया क्या होता है कि आप अगर कॉन्स्ट्रेंट्स नहीं लगाएंगे तो लोग ड्राइव पार्क, गाड़ी पार्क करने जाएंगे तो वहां पार्किंग में लड़ेंगे कि बोलेंगे मेरी फ्रीडम है, ठीक है मैं पार्क करूंगा, दूसरा बोलेगा मेरी फ्रीडम है कि मैं तुम्हारी गाड़ी के ऊपर पार्क कर दूंगा। तो इस तरह से फिर क्या है, क्योस ही क्रिएट होना है, लड़ाइयां ही होना है, समस्या ही आना है, और ये समस्या इतनी भी बढ़ सकती है कि लोगों की जान पे खतरा बन जाए। ठीक है, क्योंकि सब अपनी अपनी फ्रीडम अपने अपने हिसाब से, बंदूक निकाल आएगा कोई बोलेगा कि मेरी फ्रीडम है, मेरा घर बंदूक है, मैं आपके ऊपर बंदूक चलाऊंगा। ठीक है, तो उस सेंस में क्या है कि आपको फ्रीडम को एक पॉइंट पे कहीं तो रोकना पड़ेगा ना, तो मतलब फुल स्टॉप कहीं तो लगाना पड़ेगा, फुल स्टॉप के बिना स्टेटमेंट कैसे चलेगा। ठीक है, कहीं तो आपको एक कह सकते हैं कि एक, अ, बाउंड्री बताना पड़ेगी कि हाँ बस यहां तक आपकी फ्रीडम है, आप आपकी फ्रीडम को यहां तक एंजॉय कर सकते हो, यहां तक एक्सरसाइज कर सकते हो। तो उस चीज को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, उस चीज को ध्यान में रखते हुए हम फ्रीडम को और समझते हैं आगे। ठीक है, या फिर कह लो कि हम ये समझते हैं कि क्यों कॉन्स्ट्रेंट्स की जरूरी है। अब क्या होता है कि सोसाइटी में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होते हैं। ठीक, जैसे आपको बुक में दिया वैसे बताते चल रहा हूं मैं कि सोसाइटी में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होते हैं। मैं जैसा सोच रहा हूं जरूरी नहीं कि आप भी वैसे सोचोगे। ठीक है, आपका सोचना मेरा सोचना अलग होता है। क्लियर। अब क्या होता है, दे मे बी कंफ्लिक्टिंग, अब वो कंफ्लिक्टिंग भी हो सकते हैं। हम सोसाइटी बड़े बड़े एग्जाम्पल हैवी हैवी वर्ड्स लेने से बेहतर है कि सिंपल, अरे आईपीएल की टीम तक में हमारे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो जाते हैं कि ये जीतेगी या ये हारेगी। ठीक है, वो कंफ्लिक्टिंग भी हो सकते हैं, कोई रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को जिताएगा, कोई मुंबई इंडियंस को जिताएगा, तो कोई चेन्नई सुपर किंग्स को जिताएगा। तो अब क्या होगा, this can be due to numerous reasons. ठीक है, तो कुछ वैलिड रीजंस भी हो सकते हैं, कुछ बिना सर पैर के इनवैलिड रीजन भी हो सकते हैं। ठीक है, रिलीजन को लेके कि, अ, कोई कहेगा कि इंडिया में ये रिलीजन डोमिनेट करना चाहिए, कोई कहेगा कि सेकुलरिज्म होना चाहिए, हो गए डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, कंफ्लिक्ट हो गए। ठीक है, और वो रीजन कुछ भी हो सकता है, आईपीएल की टीम से लगा के धर्म, धर्म से लगा के पॉलिटिकल पार्टीज, कुछ भी रीजन हो सकता है। ठीक, अब होता क्या है, अब ये जब अलग-अलग ओपिनियन है और आप बोलते हो कि सबको फ्रीडम है अपने अपने ओपिनियन को सोचने की, अपने अपने ओपिनियन के हिसाब से एक्ट करने की, तो सोचेंगे अपने दिमाग में सोचो जब तक तो ठीक है भैया, ठीक है, लेकिन जब वो एक्ट करने लगेंगे लोग अपने अपने ओपिनियन के हिसाब से, जिसकी जैसी मर्जी है वैसा चल रहा है, ठीक है, तो उससे क्या होने वाला है, can ultimately result into conflicts and violence, लड़ाई दंगे कंफ्लिक्ट वायलेंस होना ही है। तो इसीलिए हमें सब जैसा सोच रहे हैं वैसा सोचने दो, लेकिन अगर सब जैसा सोच रहे हैं वैसा करने लगेंगे और एक्सप्रेस करने लगेंगे, दूसरों के हर्ट, दूसरों की फ्रीडम को हर्ट करने लगेंगे, दूसरों के राइट्स को वायलेट करने लगेंगे, तो कंफ्लिक्ट वायलेंस होगा ही। और इन सारी समस्याओं से बचना है तो सवाल फिर से एक बार पूछ लो जरा, why do we need constraints? तो इन सारी समस्याओं से बचने के लिए कॉन्स्ट्रेंट्स की जरूरत होती है। तो therefore constraints are used as a necessary mechanism to overcome all these problems which I have discussed in this slide specifically. Clear हुआ? तो देखो अब एक
और अच्छा आपको मैं विजुअलाइजेशन बताता हूं कि आप सोसाइटी चलाना है तो आपको फ्रीडम देना पड़ेगी, राइट्स तो देना पड़ेंगे, ठीक है, लेकिन उन राइट्स को सही मायने में भी देना होगा, ठीक। तो यहाँ पे आप कनेक्ट करना क्या होता है, आपने कभी देखा है कि निंदाई जो होती है, मतलब निंदाई कोल्पा कहते हैं रीजनल लैंग्वेज, अब अलग अलग जगह अलग अलग तरह से कहा जाता होगा कि जैसे जो फसल रहती है, फसल के बीच में जो अनवांटेड वीड्स आ जाते हैं, ठीक है, अनवांटेड प्लांट्स आ जाते हैं, तो उन्हें निकालना रहता है तो वीडीसाइड स्प्रेड कर, स्प्रे कर दो, या फिर जो कह सकते हैं जब ये पेस्टिसाइड्स वीडीसाइड्स नहीं आया करते थे तो उसके पहले क्या स्टेप लगाई जाती थी, तो इस तरह से क्या किया जाता था, इस तरह से बैलों के द्वारा मतलब बैलों को चलवा दिया जाता था और बैलों के पास एक कोलपा लगा रहता था, तो वो क्या करता था, अनवांटेड प्लांट्स को निकाल देते थे, ठीक है, इधर पीछे अनवांटेड प्लांट्स को यहाँ से निकाला जाता था, ठीक। अब क्या होता था, तो उस बीच में आपकी जो इंपॉर्टेंट फूड क्रॉप्स रहती थी वो भी लगी रहती थी। अब ऐसा ना हो जाए कि बैल कहीं वो फूड क्रॉप्स को खा जाए, तो देखो बैलों को चलाना भी है, मतलब सोसाइटी को चलाना है, फ्रीडम देना पड़ेगी, फ्रीडम देना है, लेकिन आपको ये भी इंश्योर करना है कि वो फ्रीडम का गलत इस्तेमाल ना हो, ये बैल कहीं फसल ना खा जाए, ठीक है। तो आप क्या लगाते हैं, कॉन्स्टेंट्स लगाते हैं। बस एक विजुअलाइजेशन के लिए मैंने फोटो लगाया, आपको समझ में आएगा। तो ऐसा क्या कर दिया जाता था, मास्क पहना दिया जाता था, ठीक है, और एक क्या बोल सकते हैं डिस्क्लेमर यहां पे दे देंगे कि इस समय में कोरोना वायरस नहीं था, ठीक। तो इस तरह से मास्क लगा दिए जाते थे ताकि क्या है कि आपने फ्रीडम भी दी लेकिन कॉन्स्टेंट्स, अब वो फसल ना खाएं, आपको उस चीज को बचाना है तो आपको फिर उस, वो भी करना होगा। तो वैसे सोसाइटी में फ्रीडम देना है लेकिन लड़ाई दंगे ना हो, उस फ्रीडम को एक्सेसिवली यूज ना किया जाए, तो आप फिर कॉन्स्टेंट्स भी लगाएंगे रूल्स के फॉर्म में, लॉज के फॉर्म में, ठीक। तो ideally in a free society we should be able to hold our view. तो अब जैसे हम वही बात करें ना कि सोसाइटी में फ्रीडम देना है तो एक फ्री सोसाइटी वही होगी जहां पे आप अपने व्यू पॉइंट्स को एक्सप्रेस कर सको, ठीक है, develop your own rules of living, आप अपने तरीके से। क्या बताया था स्टार्टिंग में फ्रीडम का, मैंने बोला कि individual should have control on their own life, ठीक है, वो अपनी लाइफ पे खुद कंट्रोल करें। तो आप ये चाहेंगे कि हम हमारे हिसाब से, हमारे हिसाब से जीवन को जीने के रूल्स बनाए, सारी चीजें करें, एंड परस्यू our choices, और हम हमारे हिसाब से हमारी चॉइसेस को परस्यू कर लें। तो हम एक एज ए इंडिविजुअल हम इन सारी चीजों पे, इन सारी चीजों की डिमांड करते हैं एक फ्री सोसाइटी में, ठीक। But to achieve this constraints are necessary. अब आप एक पॉइंट के लिए ऐसे सोच रहे होंगे कि क्या पढ़ा दिया सर, समझ ही नहीं आया यार टॉपिक। देखो फ्री सोसाइटी में आपको पूरे पूरे फ्रीडम के राइट्स मिलना चाहिए। You should be able to hold your view, ठीक है, you should be able to develop your rules of living, ठीक है, एंड परस्यू योर चॉइसेस। अब अगर आपको ये सब करना है तो उसके लिए कांस्टेंट जरूरी है। फिर आपके मन में वही सवाल आएगा कि कांस्टेंट आ जाएंगे तो ये सब कैसे कर लेंगे हम। देखो कांस्टेंट रहेंगे तब आप आपकी कर पाओगे, क्यों? अगर कांस्टेंट नहीं रहेंगे तो कोई आपसे पावरफुल होगा तो आपको आपके मन की करने देगा क्या? नहीं करने देगा। तो आप आपके मन की कर पाए, वो उसके मन की कर पाए, लेकिन अपने मन तक सीमित रखना, इस चीज के लिए दोनों को कॉन्स्टेंट्स के अंदर, कॉन्स्टेंट्स के दायरे में रह के करना होगा, अपनी अपनी सीमाओं में रह के करना होगा, अपनी फ्रीडम को एक्सरसाइज अपनी अपनी बाउंड्रीज में करना होगा। आया ना समझ? तो कॉन्स्टेंट्स मदद करते हैं, ऐसे कॉन्स्टेंट्स रोकते नहीं है, कॉन्स्टेंट्स आपको मदद करते हैं। ये चीज ध्यान रखना कि कॉन्स्टेंट्स जो है वो फ्रीडम के ऊपर लगाए जा रहे हैं, जो जस्टिफाइड कॉन्स्टेंट्स हैं, तो वो आपको आपकी लाइफ को और अच्छी तरह से, फ्रीडम क्या है, फ्रीडम आप अपने आप को डेवलप कर पाओ, वो अपॉर्चुनिटी देना है आपको, तो आप अपने आप को डेवलप कर पाओ, इसके लिए हमें दूसरों के ऊपर कॉन्स्टेंट लगाना पड़ेंगे ताकि वो
आपको डेवलप होने से ना रोकें, ठीक है, वो चीज रहती है। क्लियर है? हाउ द डिफरेंस, आप देखो अब ये, ये चीज मैंने बताई कि सोसाइटी में क्या रहता है, डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू रहते हैं बहुत सारे, ठीक है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रहते हैं। तो सवाल है कि ये भी आता है how can, how the difference of views, opinions and beliefs can made accommodative, ठीक है, अलग अलग ओपिनियन तो है लेकिन इन ओपिनियन के साथ में सभी को सोसाइटी में रहना है, तो अकोमोडेटिव कैसे बनाओगे? आप जवाब दे दोगे कि कांस्टेंट लगा दो कि सब अपने अपने व्यू पॉइंट को अपने तक ही सीमित रखे, लेकिन सोसाइटल लेवल पे जो हार्मोनियस होगा, जिसमें सारे लोगों का मत देखा जा सके, उस चीज को हम आगे बढ़ाएँगे, ठीक है। तो एक तरीका वो हो सकता है। तो under such circumstances we need some legal and political restrictions, ठीक है। तो अब अकोमोडेटिव कैसे बनाएँगे हम डिफरेंस ओपिनियंस को, डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज को, अकोमोडेटिव की सारे पॉइंट ऑफ व्यू एक साथ एग्जिस्ट करें, सोसाइटी अच्छी तरह से चलती रहे, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, लीगल और पॉलिटिकल रिस्ट्रिक्शंस लगाना होगा, ठीक है। जब आप लीगल और पॉलिटिकल रिस्ट्रिक्शंस इंडिविजुअल्स के ऊपर लगाओगे तो इंडिविजुअल्स क्या है, अपने पॉइंट ऑफ व्यू को, अपने ओपिनियन को, अपनी फ्रीडम को अपने तक ही सीमित रखेंगे। क्यों? अगर वो उससे बाहर निकलेंगे, ठीक है, या फिर किसी को हार्म करेंगे तो वो लीगल और पॉलिटिकल रिस्ट्रिक्शन जो है वो उन्हें रोकेंगे, वो उन्हें पनिश करेंगे, ठीक है। तो अंडर सच सर्कमस्टांसेस अगर आपको अकोमोडेटिव चीजों को रखना है तो under such circumstances we need some legal and political restraints to ensure that differences may be discussed and debated without one group cohesively imposing its view on the other. सुंदरता, ठीक है, स्टेटमेंट की ब्यूटी देखो आप, क्या कि जब आप क्या करेंगे, लीगल पॉलिटिकल रिस्ट्रिक्शंस लगा दोगे, रिस्ट्रेंट्स लगा दोगे, रोकोगे लोगों को, तो तब क्या होगा कि तब कोई लड़ नहीं रहे, ठीक है, तब आप सबके व्यू पॉइंट को देखोगे, डिबेट करोगे, डिस्कस करोगे, और उसमें क्या होगा कि कोई किसी के ऊपर इंपोज नहीं कर रहा। अगर जस्टिफाइड बात रखी गई है तो वो फ्रीडम का पार्ट बनेगी, जस्टिफाइड बात नहीं होगी तो वो फ्रीडम का पार्ट नहीं बनेगी। बड़ी सिंपल सी चीज है, ठीक है। तो अब देखो, why do we need constraint, इतनी सारी समस्याएँ हो सकती है सोसाइटी में, इसके लिए हमें कांस्टेंट की जरूरत जरूरी है। Therefore constraints are used as necessary mechanism to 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 reduce conflict conflicts and violence. ये बात तो ठीक रही, ठीक है। अब आगे लेकिन और बढ़ते हैं तो ये कॉन्स्टेंट्स जो हैं, ये कॉन्स्टेंट्स ही हैं जो इंडिविजुअल सोसाइटी को क्या करती है, अपनी फ्रीडम को पूरे सही मायने में एंजॉय करने में मदद करवाती है। वो कैसे, वो मैंने आपको बताया। तो कंक्लूजन हम क्या निकाल सकते हैं, therefore we can say, therefore we can say constraints control conflict and violence, ठीक है। आंसर में आपको ये पॉइंट्स लिखना है कि कॉन्स्टेंट्स जो रहते हैं तो वो हमें कंफ्लिक्ट और वायलेंस से बचा, वायलेंस से बचाते हैं। Constraints help in accommodation of differences, अलग अलग डिफरेंसेस हो सकते हैं लेकिन वो कॉन्स्टेंट्स लगाओगे तभी तो आप बैठ के डिस्कस कर पाओगे। अगर कॉन्स्टेंट्स नहीं होंगे लीगल सिस्टम नहीं होगा, लीगल सिस्टम जो है वो कॉन्स्टेंट लगाता है, लीगल सिस्टम नहीं होगा तो पावरफुल जो है वो वीक के ऊपर इंपोज कर देगा अपना व्यू पॉइंट, ठीक है। लेकिन कॉन्स्टेंट्स हैं तो constraints help in accommodation of differences, constraints help in the protection of freedom. Freedom आपको एंजॉय करना है, आपकी फ्रीडम को प्रोटेक्शन कौन देगा, ठीक है। आप अपनी फ्रीडम को एंजॉय तो कर लोगे लेकिन अगर किसी ने उसके ऊपर डोमिनेशन एस्टैब्लिश करने की कोशिश करी तो कॉन्स्टेंट्स ही हैं, लीगल
रिस्ट्रिक्शंस ही रहेंगे जो दूसरों को आपके ऊपर हावी होने से बचाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है ये मैंने आपको बताई है किसके अंदर में, why do we need constraints के अंदर में। समझ में आया ना, ठीक है, समझ में आना सबसे ज्यादा जरूरी है। लेकिन अब आपको ये तो समझ में आ गया कि कॉन्स्ट्रेंट्स हमें हमारे लिए जरूरी है, लेकिन कुछ सवाल ऐसे हैं, still some questions remain unanswered, ठीक है, जो अभी भी जिनका जवाब नहीं मिल पाया। कौन से कांस्टेंट सही है, कौन से गलत है, ठीक है, आपको कैसे पता कि ये सही है गलत है, कौन इंपोज करेगा, क्या इंडिविजुअल ही तय कर लेंगे कि ये कांस्टेंट सही है ये गलत है, या फिर सोसाइटी के लेवल पे तय किया जाएगा। सोचो जरा दो मिनट के लिए, ठीक है, दो मिनट के लिए सोचना, इसके बाद वाले वीडियो में भी सोचना, उसके बाद क्योंकि हम पढ़ेंगे तो हार्म प्रिंसिपल में आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि कॉन्स्टेंट्स आखिर किस बेसिस पे तय किए जाएंगे। लेकिन उससे पहले बीच में एक आइडियोलॉजी पढ़ेंगे हम, वो आइडियोलॉजी है हमारी लिबरलिज्म की। तो लिबरलिज्म को हम पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। आशा करता हूं यहां तक चीजें आपको समझ में आई हैं। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से सभी टॉपिक, सभी क्या पढ़ने वाले, क्यों पढ़ने वाले हैं, रैंडम टॉपिक कहां से आ गया सर बीच में, सारी चीजें क्लियर हो जाएगी, आपको बस टॉपिक को कनेक्ट करना है, ठीक है। तो समझते जाओ, कनेक्ट करते जाओ चीजों को। लिबरलिज्म, आईएज्म लगा है, तो ये मैंने आपको बचपन में जो चीज सिखाई थी अभी उसे रिकॉल करो। क्या मतलब नाइन टेंथ क्लास में आप पढ़ के आए हो क्या, कि ये जो आईएज्म आता है ना, ism stands for an ideology, ठीक। आपने कंजर्वेटिज्म पढ़ा है, लिबरलिज्म पढ़ा है, आपने नेशनलिज्म पढ़ा है, आपने सोशलिज्म पढ़ा है, ये सारे शब्द सुने। आईएज्म लगा है मतलब अब जैसे सोशलिज्म है तो वो एक अपने पूरे अपने आप में क्या एक विचारधारा को एक्सप्रेस करता है। कंजर्वेटिज्म जैसे आपने पढ़ा है क्लास टेंथ चैप्टर वन जो था आपका rise of nationalism in Europe, तो उसमें आपने कंजर्वेटिज्म में क्या पढ़ा था कि हाँ जो राजा थे या फिर जो रूलिंग क्लास थी तो उनकी आइडियोलॉजी थी कि पावर उनके पास ही रहना चाहिए, लोगों को freedom of speech and expression नहीं होना चाहिए, लोग हमारे अंडर में रहे, ठीक है, मोनार्की की रिस्पेक्ट की जाए, तो ये कंजर्वेटिज्म हो गई, ठीक है, वो एक आइडियोलॉजी है। तो वैसे ही लिबरलिज्म भी एक आइडियोलॉजी है। वैसे लिबरलिज्म को आप क्लास टेंथ में भी पढ़ चुके हो, लेकिन अब सर इतना कहां ध्यान रहता है, ठीक है। तो एक बार फिर से अब आप इसको पॉलिटिकल थ्योरी में अच्छे से समझना और मेरी बात सुनो। क्या होता है कि जितनी भी आइडियोलॉजीज आप पढ़ते हो ना, तो आइडियोलॉजीज पे आपको एक कमांड होना चाहिए। मतलब जैसे लिबरलिज्म सुनते से कि कुछ थॉट्स आपके मन में आ जाना चाहिए कि लिबरलिज्म इंडिविजुअल्स की बात करते हैं, लिबरलिज्म फ्रीडम की बात करते हैं, लिबरल जो ये लिबरलिज्म आइडियोलॉजी है तो लिबरलिज्म आइडियोलॉजी क्या फ्री मार्केट की बात करती है, फिर लेटर ऑन ये वेलफेयर स्टेट स्टेट की भी बात करने लगती है। अभी जितनी चीजें बताई है समझ में नहीं आई होगी तो कंफ्यूज मत होना, अभी सिस्टमेटिकली पूरा समझा दूंगा, ठीक है। तो हर आइडियोलॉजी का जब आप नाम सुनते हो ना, तो आइडियोलॉजीज का नाम सुनते थे, जैसे लिबरलिज्म सुना है, कंजर्वेटिज्म, तो आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि अच्छा ये आइडियोलॉजी किस चीज के बारे में बात करती है। और वही चीज मैं आपको यहां पे समझाने वाला हूं कि लिबरलिज्म आखिर है क्या, कहां से आइडियोलॉजी ओरिजिनेट हुई है, थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी दूंगा, ठीक है, कि आइडियोलॉजी क्यों आई है और ये कैसे हमारे चैप्टर से रिलेटेड है, ठीक है। अब हमारा चैप्टर क्या कहता है, फ्रीडम जो है, तो फिर अभी तक आपने क्या देखा चैप्टर में कि आप फ्रीडम को जान चुके हो, फ्रीडम क्या चीज है, freedom comes with some constraints, तो फ्रीडम में कॉन्स्ट्रेंट्स कहां से आते हैं, ठीक है, कॉन्स्ट्रेंट्स क्यों जरूरी है, वो सारी चीजें आप देख चुके हो, जान चुके हो, समझ चुके हो। अब आगे यहां से बढ़ते हैं हम, तो देखो सबसे पहले
Liberalism is an ideology, ISM लगा, is an ideology which is identified with tolerance as a value. ठीक है, लिबरलिज्म एक ऐसी आइडियोलॉजी जो टॉलरेंस को एज अ वैल्यू होल्ड करके चलती है। जैसे आप अगर बात करते हो क्या कि हम पॉलिटिकल वैल्यूज की बात करें कि फ्रीडम, जस्टिस, राइट्स, ये सारी चीजों की जब आप बात करते हो तो वो भी क्या एक वैल्यू हो गई है। अब वैसे ये लिबरलिज्म जो पूरी की पूरी एक आइडियोलॉजी है तो इसमें टॉलरेंस को बहुत महत्व दिया गया है। ठीक है, मैंने आपको बताया ना कि आप आइडियोलॉजीज का नाम सुनते से आपको एक पिक्चर दिमाग में आ जाना चाहिए कि ये आइडियोलॉजी के लोग जो होंगे वो कैसे होंगे। तो हम जिसे लिबरल कहेंगे तो बहुत ज्यादा टॉलरेंट होगा, लिबरल कहेंगे वो बहुत ज्यादा टॉलरेंट कैसे होगा, तो एक एग्जाम्पल बताता हूं कि अब आपने देखा होगा कि कुछ पेरेंट्स को हम क्या कहते हैं, जैसे एक, एक सर्कल, एक फ्रेंड, मतलब एक ग्रुप है, ठीक है, फ्रेंड्स का, तो उन लोगों में क्या कैसी बात की जाती है कि यार तेरे पेरेंट्स तो बहुत लिबरल है, मेरे पेरेंट इतने लिबरल नहीं है, तो वो हमें साथ में जाने नहीं देंगे, ठीक है, नाइट आउट पे जाने नहीं देंगे, ठीक। तो अब क्या हो गया, यहाँ पे लिबरल वर्ड आ गया, इसका मतलब क्या हो गया कि जो हम जिस बच्चे से कह रहे हैं कि तेरे पेरेंट्स बहुत ज्यादा लिबरल है, मतलब क्या हुआ कि उसके पेरेंट टॉलरेंस को एज ए वैल्यू बहुत ज्यादा, uh, क्या कहते हैं, इंपॉर्टेंस देते हैं। टॉलरेंस कैसे, तो जैसे अब क्या होता है कि दो बच्चे हैं, ठीक, एक लड़का एक लड़की है। अब एक लड़का और लड़की जो है तो दोनों, चाहे लड़का कह लो चाहे लड़की कह लो, वो चाहते हैं कि वो लव मैरिज करें, ठीक है। उन्होंने अपने पेरेंट्स के सामने बात रखी तो उनके पेरेंट्स ने क्या बोल दिया, ठीक है तुम्हारी इच्छा है शादी करने की, शादी करवा देंगे। तो क्या कह रहे हैं कि उनके पेरेंट्स लिबरल हैं, जो क्या कर रहे हैं, टॉलरेट कर रहे हैं। किस चीज को टॉलरेट करा उन्होंने, उनके बच्चों के ओपिनियंस को, ठीक है। उनका ओपिनियन था कि हमें शादी करना है, अभी नहीं, टेंथ क्लास में नहीं, मतलब सब पढ़ाई वढ़ाई सब हो गई उनकी उसके बाद में, ठीक है। तो क्या होगा, उनके पेरेंट्स ने उस चीज को क्या करा है, टॉलरेट कर लिया। उन्होंने बोला ठीक है तुमने सब अपना अपना काम अच्छा कर लिया, पढ़ाई लिखाई सब कर लिया, तो अब तुम्हारी शादी करने की उम्र है, तुम शादी करना चाह रहे हो खुद की पसंद से कर लो। वहीं पे क्या होता है कि एक लड़का एक लड़की है, वो बोलते हैं कि पिताजी माताजी हमें शादी करना है, तो उनके पिताजी माताजी क्या बोलते हैं, ऐसी कैसी बात करते हो, ऐसे कैसे शादी कर लोगे। तो हम क्या बोलेंगे कि यार वो लिबरल नहीं है, उन्हें हम किससे जोड़ देते हैं, कंजर्वेटिव से, कंजर्वेटिव से। तो अब आपको एक चीज समझ में आ गई होगी कि कंजर्वेटिज्म जो आइडियोलॉजी वो टॉलरेंस को लेके नहीं चलती है, लिबरलिज्म जो एक आइडियोलॉजी वो टॉलरेंस को लेके चलती है। आया समझ में? तो इस तरह से आपको चीजें कनेक्ट करना होगी कि लिबरलिज्म एक आइडियोलॉजी है which identify, which which is identified with tolerance as a value, ठीक। अब ये टॉलरेंस कहां देखने को मिलती है, तो जैसे freedom of speech and expression, ठीक। समझना कि जो लिबरल होंगे ना, तो liberals have often defended the defended the right of person to hold and express his her opinions and beliefs even when they disagree with them, even when they disagree with them. समझो इस चीज की गहराई को समझना, इस चीज की गहराई को समझ गए तो आप पूरी आइडियोलॉजी को अच्छे से समझ जाओगे। क्या होता है कि जो लिबरल होते हैं, तो लिबरल क्या करते हैं, किसी भी इंडिविजुअल को टॉलरेट करने को तैयार होते हैं, चाहे वो इंडिविजुअल उन्हें पर्सनली पसंद हो या ना हो, ठीक। आगे आप पढ़ोगे, जब मैं आपको positive liberty, freedom of speech and expression पढ़ाऊंगा, तो तब एक या स्टेटमेंट फिर से आएगा जो थिंकर्स हैं। अब क्या है कि आप पूरी की पूरी बुक में थिंकर्स के बारे में ही पढ़ रहे हो, तो जैसे जो थिंकर्स हैं तो वॉल्टायर के बारे में जब आप पढ़ोगे ना, तो वो बहुत सिस्टमेटिकली कहते हैं कि I
ठीक है, I may disagree with your opinion, मैं आपके ओपिनियन से डिसएग्री हो सकता हूं, but I will, uh, defend your right to express your opinion, ठीक है। तो ये समझ में आया ना कि मैं अप, आपके उस राइट को कि आप एक्सप्रेस करो उसे डिफेंड करूंगा टिल माय लास्ट ब्रेथ, ठीक है। तो I may disagree with your opinion but I will defend your right to express your opinion till my last breath, ठीक। तो उस तरह से एक जो लिबरल इंसान होता है या फिर लिबरलिज्म आइडियोलॉजी होती है तो वो हर इंसान के पॉइंट ऑफ व्यू को, हर इंसान को टॉलरेट करने में विश्वास रखती है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं liberalism is an individual centric ideology. Liberalism जो है तो लिबरलिज्म आइडियोलॉजी जैसे सोसाइटी जो है ना, तो सोसाइटी को इंडिविजुअल एटोमिस्टिक अप्रोच से देखती है। एटोमिस्टिक अप्रोच से मतलब कैसे, ये, ये जो मार्कर है तो ये एक एक एटम से मिलके बना है, इस मार्कर की अपने आप में कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। एक लिबरलिज्म के पर्सपेक्टिव से बता रहा हूं मैं आपको कि अगर मैं एक लिबरल हूं तो लिबरल कैसे देखेगा इस चीज को, ये मार्कर थोड़ी है, ये तो, अ, कह सकते हैं ग्रुप ऑफ एटम है जो मिलके एक क्या बनाते हैं, मार्कर बनाते हैं। तो वैसे ही एक इंडिविजुअल सेंट्रिक आइडियोलॉजी होती है लिबरलिज्म, जो क्या करती है, इंडिविजुअल्स पे बहुत ज्यादा फोकस करती है, इंडिविजुअल के राइट्स पे। अब आप इसे जरा चैप्टर से जोड़ के देखो, ठीक है, इस आइडियोलॉजी को हम freedom की बात कर रहे हैं तो freedom में भी हमने क्या देखा है कि इंडिविजुअल का सेल्फ डेवलपमेंट होना चाहिए, देयर शुड बी मिनिमम और रिड्यूस्ड सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स, ठीक है, ताकि इंडिविजुअल अपने आप को फुल पोटेंशियल पे ग्रो कर पाए, ठीक है। और इंडिविजुअल को सोसाइटी में रहना है तो वो खैर अलग डिबेट है, उसको हम अभी समझेंगे आगे। और तो आप अभी तक कितना समझे हो कि हाँ इंडिविजुअल्स से जुड़ा हुआ ये पॉलिटिकल आइडिया भी, freedom हम किसके लिए बात करते हैं, freedom of individual and freedom of society. और लिबरलिज्म क्या करती है, इंडिविजुअल्स की ही बात कर रही है कि इंडिविजुअल सेंट्रिक आइडियोलॉजी है। For liberals entities like family, society, community have no value in themselves, ठीक है। तो वो यही कहते हैं कि ये सोसाइटी जो है किससे मिलके बनी है, इंडिविजुअल से ही मिलके बनी है। ऐसे बहुत सारे इंडिविजुअल्स जब मिले होंगे तभी तो सोसाइटी बनी होगी, ठीक है। और इस पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखते हुए वो क्या कहते हैं कि ये जो दूसरी सारी एंटिटीज हैं जैसे फैमिली, सोसाइटी, कम्युनिटी, इनकी अपने आप में कोई वैल्यू नहीं है, इंडिविजुअल्स हैं तो ये सारी इंस्टीट्यूशंस, ये सारी एंटिटीज है। जैसे एग्जांपल में क्या दिया गया है, डिसीजन टू मैरी, ठीक है। अब लिबरलिज्म आइडियोलॉजी के हिसाब से अगर जैसे हम देखें तो हम क्या करते हैं कि कंजर्वेटिव फैमिली में अगर शादी होने वाली है तो शादी होगी, किससे होगी, किसकी होगी, कब होगी, कहां से करेंगे, ये सब फैमिली डिसाइड करती है, ठीक है। फैमिली डिसाइड करती है ना ऐसे कि फैमिली बोलेगी कि भैया लड़का अच्छा नहीं है, इसके साथ नहीं करेंगे, चाहे वो लड़की को लड़का पसंद आ गया हो, ठीक है। अब लड़के की भी बात आती है कि लड़के से बोला जाता है कि शादी करना है तो लड़का क्या बोलेगा कि यार मेरी फैमिली में तो कंजर्वेटिव फैमिली है, तो वो फैमिली वाले जो डिसाइड करेंगे वो उस हिसाब से होगी, अरेंज मैरिज होने वाली है, ठीक। तो इस सेंस में क्या होता है कि, अ, ये जो है, ये जो नोशन चला आ रहा है ये लिबरलिज्म में नहीं है। लिबरलिज्म में डिसीजन टू मैरी मतलब क्या है, मुझे शादी करना है तो मैं तय करूंगा कि मुझे किससे शादी करना है, ठीक है। ये लिबरलिज्म आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग क्या किया जाता है, इंडिविजुअल से जुड़े हुए जितने भी,
आ, क्या डायमेंशंस होते हैं उन पे इंडिविजुअल्स ही डिसीजन लेंगे, ये माना जाता है लिबरलिज्म आइडियोलॉजी में। क्लियर हुआ? तो individual liberty is given value over equality. अब ये पॉइंट जो है दोनों, इन्हें अच्छे से समझना। एक लिबरल आइडियोलॉजी जो रहती है या फिर लिबरलिज्म आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग क्या बात की जाती है, लिबरलिज्म आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग बात की जाती है कि individual liberty is given value over equality. आप इक्वालिटी इक्वालिटी की बात करते हो, ठीक है, इक्वालिटी इक्वालिटी की कैसी बात करते हो कि आप बोलते हो कि रिसोर्सेज जो है, ठीक है, रिसोर्सेज जो है सोसाइटी में सबके बीच में बराबर बंटना चाहिए। लेकिन अब क्या हो रहा है कि कोई एक इंडिविजुअल है जो बहुत मेहनत करता है, जिसका दिमाग तेज चलता है, जिसके अंदर आ, कह सकते हैं मोटिवेशन है टू do more, तो वो क्या कर रहा है, वो ज्यादा मेहनत करके ज्यादा पैसा कमा ले, ठीक है। तो वहां पे क्या है, वो उसकी इंडिविजुअल लिबर्टी का इस्तेमाल करते हुए, उसकी इंडिविजुअल पोटेंशियल का इस्तेमाल करते हुए वो क्या करता है, अगर आगे बढ़ना चाह रहा है तो वो आगे बढ़े, ठीक है। लिबरलिज्म यही बोलती है कि हम टॉलरेट करेंगे, आप आगे बढ़ना चाह रहे हो आगे बढ़ो, ठीक है, हम इक्वालिटी में आपको बांधेंगे नहीं, नहीं, नहीं तुम आगे नहीं जा सकते हो क्योंकि सब पीछे हैं, ठीक है, सब पीछे वो उनके कारण से, अगर आपको आगे जाना तो आप आ, आपके पोटेंशियल पर आगे जाओगे। तो इस सेंस में क्या है कि इंडिविजुअल लिबर्टी को बहुत ज्यादा एम्फेसाइज किया जाता है। मैंने बताया इंडिविजुअल, इंडिविजुअल सेंट्रिक आइडियोलॉजी है, तो इंडिविजुअल लिबर्टी पे बहुत ज्यादा फोकस किया जाता है, ठीक है, और we can say that individual liberty is given value over equality. अब यही चीज को अगर आप कहां फंसा के देखोगे, सोशलिज्म वाली आइडियोलॉजी के साथ में जोड़ के देखोगे, वहां पे अगर उसको एम्बेड करोगे तो आपको समझ में आएगा कि नहीं, सोशलिज्म में इक्वालिटी को ज्यादा वैल्यू दिया जाता है, इंडिविजुअल लिबर्टी को, मतलब आइडियोलॉजी उल्टी हो गई ना, वहां पे सोसाइटी को एज अ होल लेके चल रहे हैं, ठीक है, वो बोला जाता है इंडिविजुअल उसका एक पार्ट है, और यहां पे क्या कहा जाए कि इंडिविजुअल है तो सोसाइटी है। आया ना समझ में? तो देखो कंसेप्ट्स लोग इसी में कंफ्यूज रहते हैं कि सर लिबरलिज्म क्या है, सोशलिज्म क्या है, कंजर्वेटिज्म क्या है, नेशनलिज्म क्या है। तो हर आइडियोलॉजी को आप इंडिविजुअल्स के पर्सपेक्टिव से, फ्रीडम के पर्सपेक्टिव से, सोसाइटी और इंडिविजुअल के कैसे देखा जाता है, क्या पर्सपेक्टिव रहता है, उससे देखने की कोशिश करोगे तो आइडियोलॉजीज आपको क्लियर होते चले जाएगी, ठीक है। तो लिबरलिज्म आइडियोलॉजी क्या बोलती है कि इंडिविजुअल लिबर्टी जो है it should be given priority, या फिर हम कह सकते हैं कि individual liberty should be given value over equality, ठीक। अब क्या होता है देखो, when when you go by this notion, ठीक है, individual liberty should be given value over equality, तब आप, तब आप क्या हो जाते हो, then you become suspicious of political authority. Suspicious of political authority क्यों? देखो तो पॉलिटिकल अथॉरिटी का आप अगर जैसे देखोगे तो पॉलिटिकल अथॉरिटी क्या है, लॉ एंड ऑर्डर के नाम पे, अगर लॉ एंड ऑर्डर के नाम पे आपको क्या कर देगी, बोल देगी कि भैया कर्फ्यू लगा है, ठीक है, तो आप बाहर नहीं निकलोगे, ठीक है, तो आपकी इंडिविजुअल लिबर्टी आपको क्या लग रहा है कि यार वो इक्वालिटी के नाम पे कर्फ्यू लगा दिया, बोल दिया कोई बाहर नहीं निकलेगा तो हम भी बाहर नहीं निकलेंगे क्या, लेकिन हमारी तो बाहर निकलने की इच्छा है, ठीक है। तो इस सेंस में क्या होता है कि यहां पे जब पॉलिटिकल अथॉरिटी आ जाती है तो पॉलिटिकल अथॉरिटी क्या करती है, at times rules and regulation के अंदर में सबको बराबर नापने की कोशिश करती है, ठीक है। अब जब सबको बराबर नापने की कोशिश करेगी तो इंडिविजुअल लिबर्टी तो कहीं ना कहीं क्या होते जाएगी, इंडिविजुअल लिबर्टी तो रिड्यूस होते चले जाएगी। तो इसके चलते क्या होता है कि जो लिबरलिज्म की आइडियोलॉजी है उसमें मोस्ट ऑफ द इंडिविजुअल्स और we can say that most of the liberals are suspicious of the political authority.
वो पॉलिटिकल अथॉरिटी के टुवर्ड्स सस्पिशियस होते हैं। उनका ये मानना होता है कि पॉलिटिकल अथॉरिटी जो है वो क्या करती है, इंडिविजुअल लिबर्टी को कर्टेल करती है, ठीक है, कम करते चले जाती है। इंडिविजुअल लिबर्टी जो है वो रिड्यूस हो जाती है पॉलिटिकल अथॉरिटी के आने से। क्यों? क्योंकि पॉलिटिकल अथॉरिटी जो है तो सबको एक ही डंडे के नीचे नापने की कोशिश करती है और सब एक डंडे के नीचे नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि इंडिविजुअल्स जो होंगे तो सबका जो freedom को लेके, सबका जो आ, कह सकते हैं लिबर्टी को लेके जो आइडिया होता है वो अलग अलग होता है, वो वेरी करता है। ठीक, अभी आपके मन में अगर ये डाउट आ रहा है कि लिबर्टी और freedom में क्या डिफरेंस है, तो देखो समझ लो, लिबर्टी को क्योंकि लिबरलिज्म से आइडिया जो इमर्ज होकर आया वो लिबर्टी निकल के आया है, ठीक है, लिबरलिज्म से जो आइडिया निकल के आया है वो लिबर्टी निकल के आया है, और लिबर्टी जो है वो freedom के साथ में क्या है, जुड़ा हुआ है। तो आप सिनोनिम्स की तरह भी यूज कर सकते हो, ठीक है, कोई ज्यादा ऐसा मेजर डिफरेंस नहीं है सच। क्लियर है? तो ये मैंने आपको बताया, समझाया कि individual liberty is given value over equality and in this process when you go by this idea you are suspicious of political authority. Clear हुआ? चलो आगे देखो क्या है। तो लिबरल्स जो होते हैं ना, अब लिबरलिज्म को या फिर लिबरल्स को आप रिलेट करो कैपिटलिज्म के साथ में, ठीक। अब देखो एक और आइडियोलॉजी आ गई कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म क्या होती है सोसाइटी, तो कैपिटलिज्म सोसाइटी को अगर आप देखोगे तो आप इसको सोशलिज्म से कंट्रास्ट करते हो। कैपिटलिज्म में क्या है, कैपिटलिज्म में आपको छोड़ दिया गया है, ठीक है, इंडिविजुअल लिबर्टी जो है वो आपकी आपके ऊपर डिपेंड करती है कि आप जितनी मेहनत करोगे आप उतना कमाओगे। सोशलिज्म क्या बोलती थी कि नहीं, मेहनत कोई कितनी भी करे लेकिन स्टेट कंट्रोल्ड वे में सारी चीजों को इक्वली बांटा जाएगा, ठीक है। तो आप लिबरलिज्म को अगर कैपिटलिज्म से जोड़ के देखोगे तो लिबरलिज्म आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग क्या होता है कि मार्केट का रोल कैसा होना चाहिए, क्या मार्केट में एकदम फ्री हैंड दे, दे दिया जाना चाहिए या फिर मार्केट को कंट्रोल किया जाना चाहिए, ठीक है, और उसमें स्टेट का रो, क्या रोल होना चाहिए। तो अब आप ये तीन चीजों को समझना और तीनों चीजों को मैं आपको अच्छे से बताने की कोशिश करता हूं। देखो लिबरलिज्म को समझना, लिबरल्स को समझना, कैपिटलिज्म को, और यहाँ पे मार्केट का क्या रोल होता है, स्टेट का क्या रोल होता है अकॉर्डिंग टू लिबरलिज्म, इन सारी तीनों चीजों को कनेक्ट करके देखना, ठीक है। तो अब क्या होता है कि अब आइडियोलॉजी इमर्ज हो रही थी। अब जब कोई भी आइडियोलॉजी इमर्ज होती है तो उस आइडियोलॉजी के इमरजेंस में आपको क्या समझ में आएगा कि वो आई कहां से। चलो तो पहले आपको इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड समझाता हूं थोड़ा सा, ठीक है, कि पहले क्या होता था, यूरोप में एक डार्क एज वाला टाइम पीरियड रहा है, ठीक है। तो जो डार्क एज वाला टाइम पीरियड रहा तो उसमें क्या रहता था कि चर्च जो रहता था वो बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टली हर चीज को कंट्रोल करता था। जैसे जो पोप थे तो पोप क्या करते थे, आपके फैमिली मैटर्स जो है उसमें भी आप उनका कंट्रोल रहेगा, आपकी पूरी लाइफ जो है वो रिलीजियस लॉज के हिसाब से गवर्न की जाएगी। अब क्या होता था तो उसमें इंडिविजुअल्स को है ना एक तरफ क्या कर दिया जाता, कोने में बिठा दिया जाता था इंडिविजुअल्स को। जैसे फॉर एग्जांपल स्लेव्स, तो स्लेव्स को कोई पूछता ही नहीं था, ठीक है, स्लेव्स तो गिनती में नहीं थे बेचारे। विमेन की बात आती तो विमेन को क्या माना जाता, विमेन को एक तरह से ऐसा माना जाता था कि वो वो क्या है, वो तो पाप धोने का एक जरिया है। कैसे मैं समझाता हूं देखो, तो पहले एक लॉ हुआ करता था, जब जो डार्क एज यूरोप की बात कर रहे हैं हम, कि वहां पे अगर किसी परिवार ने कोई पाप कर दिया है तो वो पाप से ऊपर कैसे उठेगा वो, तो वो पाप से ऊपर उठने के लिए तो वो पैसे दे, ठीक है, पैसे दे दो आपको पाप की मुक्ति हो गई आपकी। तो बड़ा अच्छा सिस्टम था, आपने एक आ, कुछ पाप करा है तो पाप से कैसे पीछा छुटवाया जाए, ऐसे एक मेंटल वो आ जाता ना कि हमने गलत काम कर दिया, सिन कर दिया, we have committed a sin.
तो how would you get away with that? तो उसके लिए आप पैसे दे दो, आपका पाप धुल जाएगा। वो नहीं हो पा रहा तो आप क्या कर दो, अपनी फैमिली में जो डॉटर है, जो विमेन है, जो फीमेल है, उन्हें आप चर्च को डोनेट कर दो। तो इस तरह से फीमेल को क्या कंसीडर किया जा रहा है, उसकी अपनी इंडिविजुअल आइडेंटिटी कुछ नहीं थी, उसको क्या कंसीडर किया जा रहा था कि ये पाप धोने का एक क्या है, एक मोहरा है, ठीक है। तो इस सेंस में इंडिविजुअल्स की स्थिति बहुत बुरी थी। कब? वो डार्क एज में। फिर क्या होता है, थिंकर्स आते हैं, ठीक है, वही थिंकर्स जिनके लिए हम ये बुक पढ़ रहे हैं। तो जैसे हॉब्स, लॉक, रूसो, अलग-अलग थिंकर्स के बारे में आप हायर एजुकेशन में और पढ़ोगे। तो ये जो थिंकर्स आते हैं, थिंकर्स अपने अपने आइडियाज देते हैं। जब थिंकर्स अपने आइडियाज देते हैं तो वो अपने आइडियाज के थ्रू क्या बताते हैं कि इंडिविजुअल्स के राइट्स, उनकी फ्रीडम, उस चीज को बहुत ज्यादा क्या किया जाना चाहिए, फोकस किया जाना चाहिए उस चीज पे, ठीक है। सब कुछ स्टेट कंट्रोल्ड नहीं होना चाहिए। जैसे उस समय पे थियोक्रेटिक स्टेट होते थे। थियोक्रेटिक स्टेट क्या होते हैं कि एक, अ, जो राज्य होगा, ठीक है, वो राज्य में जो उसके रिलीजियस अथॉरिटी होंगी, वही रिलीजियस अथॉरिटी क्या करेगी, पूरा पॉलिटिकल सिस्टम भी संभाल लेगी, सबके राइट्स को भी देख लेगी, वो चर्च को भी संभाल लेगी, सारी चीजें चर्च के हिसाब से चलेगी, ठीक है। तो ये सिस्टम जब चल रहा था तो वहां पे थिंकर्स ने लोगों को बोला कि नहीं, रिलीजन को एक तरफ सेपरेट करो, मार्केट को एक तरफ सेपरेट करो, ठीक है, आपकी इंडिविजुअल लिबर्टी को एक तरफ सेपरेट करो, ठीक है, इक्वालिटी के उसमें बंधने की कोई जरूरत नहीं, एक डंडे के नीचे आने की जरूरत नहीं, सबके अपने अपने इंडिविजुअल, अ, मतलब सबके अपने अपने इंडिविजुअल एक्सप्रेशन होते हैं regarding their freedom, regarding their, अ, अ, कह सकते हैं राइट्स, ठीक है। तो तब क्या होता है, तब ऐसी आइडियोलॉजी, लिबरलिज्म की आइडियोलॉजी इमर्ज होती है। आया समझ में आता तक? तब लिबरलिज्म की आइडियोलॉजी इमर्ज होती है। तो अब वो लिबरल्स जो आते हैं ना, तो लिबरल्स फिर हर पर्सपेक्टिव से सोचते हैं कि क्या ये चीजें सही रहेगी कि नहीं। तो वो मार्केट की बात करते हैं। पहले क्या होता था, पहले सारी चीजें स्टेट जो है, तो state and church were controlling everything, market को भी वो कंट्रोल करते थे, ठीक है। तो अब क्या होता है, लिबरल्स का एक अलग आइडिया निकल के आया कि मार्केट में क्या होना चाहिए, मार्केट में फ्री हैंड दे देना चाहिए सबको, फ्री हैंड दे देना चाहिए। मतलब तो जो क्लासिकल लिबरलिज्म थी, मतलब जो जब ये आइडियोलॉजी इमर्ज ही हुई थी तो उस समय दे फेवर्ड फ्री मार्केट। उन्होंने बोल दिया भैया जिसमें जितनी पोटेंशियल है वो उतनी मेहनत करे, जिसमें जितने कैपेबिलिटी है वो उतनी कैपेबिलिटी से काम करे, ठीक है, और वो क्या करे, वो पैसा कमाए। मार्केट फ्री है सभी के लिए, मार्केट में जो मेहनत करेगा वो पैसा कमाएगा। तो अब आप जैसे देखोगे इंडस्ट्रियलाइजेशन वगैरह जब हुआ तो लोगों ने क्या किया, लोगों ने, अ, इंडस्ट्रीज लगाई, ठीक है, खूब काम किया, लेबर से खूब काम करवाया, और तब क्या हुआ, तब बहुत ज्यादा प्रोडक्शन होना स्टार्ट चाल-, चालू हो गया, तो कुछ लोग बहुत अमीर हो गए लेकिन कुछ गरीब रह गए, ठीक है। तो अब क्या होता है, एंटीक्लाइन सिंक्लाइन चलता रहता है, या फिर आप कह सकते हो कि एक आइडियोलॉजी दो आइडियोलॉजी आपस में मिलती है, तीसरी आइडियोलॉजी निकलती है, सारा सब कुछ चलता रहता है। तो अब क्या होता है कि जब फ्री मार्केट को फेवर किया गया क्लासिकल लिबरलिज्म में, तो ग्रोथ हुई अनप्रेसिडेंटेड, ठीक है। लोगों ने अपनी इंडिविजुअल राइट्स का, अपनी इंडिविजुअल कैपेबिलिटीज का इस्तेमाल करते हुए खूब ग्रोथ पाई, ठीक है। मिनिमल रोल ऑफ स्टेट्स, और उन्होंने स्टेट को क्या बोल दिया कि स्टेट हमारे प्रोडक्शन प्रोसेस में इंटरफेयर नहीं करेगा, हमें पैसा कमाना है हम हमारे हिसाब से कमाएं, हम लेबर से 10 घंटे काम करवाएं, 20 घंटे करवाएं, 40 घंटे करवाएं, ठीक है, भले ही हम उससे 24 घंटे पूरे फैक्ट्री में काम करवाते रहे, स्टेट को कोई इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। तो, अ, उनका आइडिया जो था लिबरल्स का, मैं क्लासिकल लिबरलिज्म की बात कर रहा हूं, जब लिबरलिज्म आइडियोलॉजी शुरुआत में इमर्ज हुई थी, ठीक है,
तो वो क्या कहते हैं, मिनिमल रोल ऑफ स्टेट्स। उन्होंने बोल दिया कि स्टेट को इंटरफेयर नहीं करना है, स्टेट सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर ले, अगर वो भी करना है तो करे, ठीक है, कि आप ये देखो कि कहीं चोरी चमारी नहीं हो रही है, बाकी हम तो क्या करेंगे, हम हमारे हिसाब से मार्केट को ऑपरेट करवा लेंगे। लेकिन इससे दिक्कतें निकल के आने लगी। जैसे क्या हो गया, मैंने आपको बताया कि वर्कर्स के चालीस चालीस घंटे काम करवाया जा रहा होगा मान लो, ठीक है, तो उस बीच में क्या होगा कि अब आप कार्ल मार्क्स जैसे थिंकर्स आए होंगे जिन्होंने बोला होगा कि वर्कर खून पसीना बहा रहा है लेकिन प्रॉफिट तो कौन कमा के ले जा रहा है, फैक्ट्री ओनर, ठीक है। तो उसके चलते क्या है, फिर आप सोशलिज्म जैसे कम्युनिज्म और कम्युनिज्म के बाद में सोशलिज्म, तो ये आइडियोलॉजीज इमर्ज हुई होगी, ठीक है। तो ऐसे आइडियोलॉजीज ऐसा नहीं है कि आउट ऑफ द ब्लू गिर जाती है, ठीक है, एक आइडियोलॉजी के जो ड्रॉबैक्स रहते हैं उससे दूसरी आइडियोलॉजी इमर्ज होती है, वो सारी चीजें चलती रहती है, ठीक। तो अब क्या होता है, धीरे आते आते लिबरलिज्म जो है तो लिबरलिज्म थोड़ी सॉफ्ट होते चले गई और उसका जो आइडिया था किस चीज को लेकर, फ्री मार्केट को लेकर, मिनिमल रोल ऑफ स्टेट को लेकर, वो हल्का सा चेंज हुआ। इंडिविजुअल्स को नहीं छोड़ा उन्होंने, इंडिविजुअल सेंट्रिक रही वो आइडियोलॉजी, ठीक है। तो मॉडर्न लिबरलिज्म जो है, तो जो क्या होता है, हम कह सकते हैं कि मॉडर्न लिबरलिज्म जैसे ट्वेंटी सेंचुरी की अगर बात की जाए, ठीक है, नाइनटीन सेंचुरी ट्वेंटी सेंचुरी की बात की जाए, तो उसमें मॉडर्न लिबरलिज्म किस चीज पे फोकस करने लगा, तो it focuses on the reduction of both social and economic inequalities, ठीक। मैंने आपको फ्रीडम की जब स्टार्टिंग में डेफिनेशन बताई थी तब एक बहुत प्यारी चीज बताई थी कि फ्रीडम का मतलब ये नहीं होता कि आपको खुली छूट दे दी कि आप ड्रग्स लो खुद, ठीक है। फ्रीडम का मतलब ये भी होता है कि स्टेट ये देखे कि आप अपने पोटेंशियल को कैसे डेवलप कर पा रहे हो, ठीक है। तो वही चीज यहां पे आपको देखने को मिलेगी, मॉडर्न लिबरलिज्म जो है तो फ्रीडम की उस मॉडर्न डेफिनेशन के साथ जुड़ा हुआ है। It focuses on the reduction of both social and economic inequalities. उन्होंने बोल दिया मार्केट फ्री रहेगा, ठीक है, जिसमें जितनी पोटेंशियल है वो क्या करो, ग्रो कर लो। तो इसके चलते क्या हो गया, कुछ तो फैक्ट्री ओनर्स बहुत अमीर हो गए, फैक्ट्री वर्कर्स तो गरीब रह गए, तो सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज बहुत आ गई है। तो अब यहां पे भी तो इंडिविजुअल का पता नहीं हो रहा है, इंडिविजुअल्स जो हैं, इंडिविजुअल्स के राइट्स का वायलेशन तो यहां भी हो रहा था, ठीक है। तो जब इन्होंने देखा कि क्लासिकल लिबरलिज्म में ये ड्रॉबैक रहा कि इंडिविजुअल्स का पतन हुआ है, तो फिर मॉडर्न लिबरलिज्म में क्या बोला गया कि इंडिविजुअल सेंट्रिक आइडियोलॉजी रहना चाहिए। तो वो इंडिविजुअल्स का वेलफेयर कब हो पाएगा, जब आप सोशल और, अ, इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज को रिड्यूस करोगे। Acknowledges a role of welfare state. उन्होंने यहां पे क्या बोल दिया कि स्टेट का काम सिर्फ इतना होना चाहिए कि वो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर ले, अगर वो करना है तो करें, नहीं तो स्टेट ना भी हो तो हम तो काम चला लेंगे, ठीक है। इस तरह की बात करते थे कौन, अ, क्लासिकल लिबरल थिंकर्स जो हुआ करते थे, या फिर क्लासिकल लिबरल, लिबरलिज्म जो थी वो आइडियोलॉजी ऐसी बात करती थी। लेकिन उन्हें बाद में समझ में आया कि ये सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज को अगर खत्म करना है आपको, तो आपको इंडिविजुअल्स को तो पूरे पूरे राइट्स देना होगा और स्टेट को भी एक वेलफेयर स्टेट की तरह काम करना होगा कि स्टेट जो है वो सिचुएशन कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं कि वो सर्कमस्टांसेस, वो कंड्यूसिव एनवायरनमेंट डेवलप करे, ठीक है, वो कंड्यूसिव एनवायरनमेंट डेवलप करे। तो कंड्यूसिव एनवायरनमेंट का मैं आपको एक आगे भी एग्जांपल आप पढ़ोगे, जैसे एक पौधा है तो उस पौधे को लगा देना, मतलब वो जैसे वो पौधा जो है उस पौधे को बड़ा होने का, उस पौधे की अपनी इंडिविजुअल आइडेंटिटी रखने का पूरा पूरा अधिकार है, वो फ्रीडम, वो लिबरलिज्म आइडियोलॉजी बोलती है, ठीक है। लेकिन अब जैसे आप देखोगे तो उस पौधे को ग्रो करने में आपको बहुत सारी दूसरी चीजों की भी जरूरत होगी, पानी की, खाद की, सॉइल की, सनलाइट की। तो एक वो वेलफेयर स्टेट जब होगा तभी वो पौधा ग्रो कर पाएगा। तो ऑब्जेक्टिव वही है कि इंडिविजुअल्स को हम क्या कर रहे हैं, इंडिविजुअल्स के पोटेंशियल को डेवलप करवाने का रोल प्ले कर रहे हैं, ठीक है, या फिर इंडिविजुअल्स के पूरे के पूरे कह सकते हैं ओवरऑल डेवलपमेंट पे फोकस कर रहे हैं, लेकिन उसमें आपको स्टेट जो है तो स्टेट को एक्टिवली प्रोएक्टिवली एक वेलफेयर स्टेट का काम करना होगा, ठीक है। तो ये आइडियोलॉजी है लिबरलिज्म। अब जरा समझो कहानी को अच्छे से कि मैंने आपको क्या बताया। लिबरलिज्म आइडियोलॉजी जो है तो लिबरलिज्म आइडियोलॉजी इंडिविजुअल सेंट्रिक है, इंडिविजुअल सेंट्रिक है जहां पे इंडिविजुअल इंडिविजुअल्स को क्या तो, मतलब इंडिविजुअल्स जो है तो उन्हें टॉलरेट किया जाएगा, ठीक है। It is centred around individuals and their and toleration of their beliefs and opinions, ठीक है। उनके बिलीफ, उनके ओपिनियन जो होंगे उन्हें टॉलरेट करेंगे, जो कि कहीं ना कहीं freedom के साथ जुड़ा हुआ है कि मतलब इंडिविजुअल को freedom दी गई फ्री हैंड में। अब वो फ्री हैंड में अगर आप freedom की बात करोगे तो वो freedom जो है वो वो freedom क्लासिकल टाइम पीरियड में और कुछ थी, मतलब क्लासिकल लिबरलिज्म जब एनलाइटमेंट इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा था कहाँ पे, यूरोप में, उस समय पे डेफिनेशन कुछ और थी, या फिर कह सकते हैं उस समय पे लिबरलिज्म के आइडियाज कुछ और थे। और आज जो लिबरलिज्म है, ठीक है, आज आज कहना सही नहीं रहेगा क्योंकि अभी आप हायर एजुकेशन में जब जाओगे तो और भी चीजें पढ़ोगे कि नियो लिबरलिज्म क्या है। नियो लिबरलिज्म जो है तो कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच का एक और ट्रेंड निकल के आया। अभी उस डिबेट में नहीं घुसते। तो जैसे मॉडर्न लिबरलिज्म जो है तो मॉडर्न लिबरलिज्म ने क्या बोला कि हाँ इंडिविजुअल्स पे फोकस किया जाए और उसमें स्टेट को भी प्रोएक्टिवली फोकस किया जाना चाहिए। तो मॉडर्न लिबरलिज्म थोड़ी सी और लिबरल आइडियोलॉजी हो गई, ठीक है, अपने नेचर में। क्लियर है? इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे हार्म प्रिंसिपल के बारे में। हार्म प्रिंसिपल क्या है ये जानना समझना सबसे ज्यादा जरूरी है, लेकिन जानने समझने से पहले आपको कनेक्ट करना होगा टॉपिक्स को। कनेक्ट हम वो करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट वो चीज है। देखो अभी तक आपने क्या पढ़ा चैप्टर में, तो आपने freedom का Explanation समझा कि freedom आखिर है क्या चीज, freedom कॉन्स्टेंट्स के साथ आती, कॉन्स्टेंट्स कहां से आते हैं, हमें कॉन्स्टेंट्स की क्यों जरूरत होती, why do we need constants, ये आपने लास्ट टू लास्ट Video में पढ़ा था। देखो बीच में एक आइडियोलॉजी भी पढ़ी आपने, आइडियोलॉजी क्या पढ़ी थी आपने, लिबरलिज्म। तो वो जो लिबरलिज्म आइडियोलॉजी आपने पढ़ी है उस आइडियोलॉजी को आपको क्या करके रखना है, चैप्टर के Explanation के पैरेलल पैरेलल समझ के चलना है। पैरेलल पैरेलल कैसे समझ के चलना है कि वो आइडियोलॉजी के ऊपर वो जो आइडियोलॉजी उसने एक बेस प्रोवाइड किया, वहीं से जैसे freedom एक आइडिया जो है वो फ्लरिश हुआ है, ठीक है। अभी आपको ये टॉपिक भी पढ़ाऊंगा तब भी कनेक्ट करवाऊंगा, क्यों? क्योंकि हम जैसे अब जो थिंकर का पॉइंट ऑफ व्यू देखने वाले हैं, हार्म प्रिंसिपल हम जॉन स्टुअर्ट मिल के हिसाब से देखेंगे। तो ये वो जो क्लासिकल लिबरलिज्म के थिंकर्स थे, जो फ्री मार्केट की बात करते थे, जो स्टेट के मिनिमम रोल की बात करते थे, उन्हीं के टाइम पीरियड के थिंकर हैं। अब इनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू था उससे आपको चीजें और क्लियर हो जाएगी, ठीक है। जब आप सब्सिक्वेंटली अनफोल्ड करते चले आओगे टॉपिक तो और चीजें क्रिस्टल क्लियर होते चले आएगी। क्यों मैं उन्हें क्लासिकल लिबरल थिंकर बता रहा हूं मैं, ठीक। देखो अब पहले क्या है, पहले आप इसको
उस टॉपिक के साथ जोड़ो। हमने पढ़ा था why do we need constraints, constraints की जरूरत क्यों पड़ती है? कॉन्स्ट्रेंट्स की जरूरत इसलिए पड़ती है ताकि हर इंसान अपनी freedom को एंजॉय कर पाए। कॉन्स्ट्रेंट्स नहीं होंगे तो क्या होगा, तो एक तरह से क्योस डेवलप हो जाएंगे, सब अपनी अपनी freedom एंजॉय करने के नाम पे क्या करेंगे, जो पावरफुल है वो वीक को डराएंगे, धमकाएंगे, ठीक है। So we need constraints so that we can also enjoy his freedom, he और she can also develop his और हरसेल्फ, ठीक है, विदाउट एनी फियर। तो इस सेंस में कॉन्स्ट्रेंट्स की जरूरत होती है। लेकिन कुछ सवाल फिर उठते हैं कि कॉन्स्ट्रेंट्स क्या होना चाहिए, ठीक है, किस हद तक कॉन्स्ट्रेंट्स लगाए जाना चाहिए, ये कौन बताएगा कि कौन से कॉन्स्ट्रेंट्स सही है, कौन से कॉन्स्ट्रेंट्स गलत है, ठीक है। कॉन्स्ट्रेंट्स जो है तो इंसान की पब्लिक लाइफ में कितने अप्लाई होंगे, उसकी प्राइवेट लाइफ में भी कॉन्स्ट्रेंट्स लगेंगे क्या? मतलब जैसे कि अब आप क्या है कि आप घर में क्या सब्जी बनाना है उस चीज पे भी अगर आपकी कॉन्स्ट्रेंट लगाए जा सकते हैं, नहीं लगाए जा सकते हैं, ठीक। तो इस तरह से सवाल बहुत सारे आए, ठीक है। तो let us start with those unanswered question. तो वो सवाल आज भी है, अभी भी है, इस Video में भी है कि कॉन्स्ट्रेंट्स कैसे तय करें कि क्या कॉन्स्ट्रेंट सही होगा, क्या कॉन्स्ट्रेंट सही नहीं होगा, ठीक है। अब आप और मैं तो तय कर नहीं सकते हैं, मतलब अगर हम करेक्ट Explanation दे सकते हैं एक फिलोसोफर की तरह, एक थिंकर की तरह, तो हम भी बता सकते हैं अपना आइडिया, ठीक है। आज से 20 साल 25 साल के बाद में जो आने वाली जनरेशन रहेगी वो हमारे आइडियाज पढ़ेगी, ठीक। लेकिन अभी आपकी बुक में जो दिया है हम वो पढ़ते हैं। तो बुक में जैसे क्या है, जॉन स्टुअर्ट मिल जो है वो एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं कि वो कॉन्स्ट्रेंट्स की जिनकी हमें जरूरत है, लेकिन वो कॉन्स्ट्रेंट्स कैसे डिफाइन करोगे आप। तो कॉन्स्ट्रेंट्स को डिफाइन करने के लिए उन्होंने एक हार्म प्रिंसिपल दिया। अब कनेक्ट कर पाया हो ना, मतलब ये टॉपिक कैसे कनेक्ट करना। देखो हमने लास्ट Video में क्या देखा, लास्ट टू लास्ट में, कि why do we need constraints. अब वो कॉन्स्ट्रेंट्स आप कैसे तय करोगे कि क्या कॉन्स्ट्रेंट सही है, क्या कॉन्स्ट्रेंट्स गलत है, कॉन्स्ट्रेंट्स किस हद तक अप्लाई होना चाहिए, बंदिशें जो हैं आपको कहां तक लगाई जा सकती है। तो उस चीज को जॉन स्टुअर्ट मिल ने हार्म प्रिंसिपल के थ्रू एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है। थिंकर फिलोसोफर जो थे, तो ये अपने एसे में, ठीक है, इनके एसे का नाम ऑन लिबर्टी, तो इस एसे में वो हार्म प्रिंसिपल के बारे में बताते हैं क्या है हार्म प्रिंसिपल, ठीक है। उसका Explanation दूंगा क्योंकि डायरेक्ट हार्म प्रिंसिपल पे क्वेश्चन आ जाता है तो आपको समझ में आना चाहिए चीजें। तो हार्म प्रिंसिपल का Explanation दूंगा, उससे पहले अपन क्या देखते हैं, उन्हीं के एसे का ये एक्सट्रैक्ट देखते हैं। क्या लिखा है, the sole end for which mankind are warranted individually और collectively in interfering with the, uh, in interfering with the liberty of action of any of their number is self protection. इतने पूरे स्टेटमेंट को एक साथ पढ़ो तब स्टेटमेंट समझ में आएगा, क्योंकि जैसे कह, क्या कह सकते हैं हम कि क्लासिकल लिबरल थिंकर्स उनके टाइम पीरियड में लिखने का स्टाइल उनका अलग रहा होगा ना, तो हो सकता है एक बार में पढ़ने पे समझ भी ना आए स्टेटमेंट। तो मैं आपको समझाता हूँ क्या है। ये कहते हैं कि कॉन्स्टेंट्स की बात कर रहे हैं कि कॉन्स्टेंट्स कब लगाए जा सकते हैं, सवाल हमारा यही है, this is our unanswered, unanswered question. तो ये क्या कहते हैं कि the sole end for which mankind are warranted individually और collectively in interfering with the liberty of action of any other
any of their number. मतलब कि अगर आपको किसी इंडिविजुअल के ऊपर अगर कांस्टेंट लगाना है तो उसके लिए अगर आपको कांस्टेंट लगाने के लिए आपको आजादी दी जाएगी, चाहे आप इंडिविजुअली कांस्टेंट लगाओ या कलेक्टिवली, तो वो सोल पर्पस क्या होना चाहिए, इज सेल्फ प्रोटेक्शन. मतलब आप अगर अपने आप को बचाना चाह रहे हो किसी दूसरे से तो आप उस दूसरे की फ्रीडम के ऊपर कांस्टेंट लगा सकते हो बस, ठीक है। तो ये बताते हैं कि कांस्टेंट जो है तो सिर्फ एकमात्र कारण से ही लगाया जाना चाहिए कि आपको अगर खतरा आ रहा है तो कांस्टेंट लगाओ, ठीक है। समाज का ये वो सारी चीजें बात में बात करेंगे आप, तो आपको अगर खतरा आ रहा है तो आप उस इंडिविजुअल की फ्रीडम पे कांस्टेंट लगाओगे। मतलब आप अगर इनकी बात को समझोगे, गहराई में जाओगे, तो आपको एक चीज समझ में आएगी जो मैंने आपको भी पिछले वीडियो में लिबरलिज्म में भी बताई थी। क्लासिकल लिबरलिज्म जो है ना वो बहुत ज्यादा हाईली इंडिविजुअल सेंट्रिक है, एटमिस्टिक अप्रोच लेके चलती है, जो क्या बोलती है कि इंडिविजुअल ही सब कुछ है। तो ये भी वही बोलते हैं, इसीलिए इन्हें क्लासिकल लिबरल थिंकर कहा जा रहा है कि आप कांस्टेंट कब लगाओगे सामने वाले के ऊपर, जब वो सामने वाला आपको किसी प्रकार से हार्म पहुंचाने वाला है, ठीक है, आपके सेल्फ प्रोटेक्शन के केस में ही आप उसके ऊपर कांस्टेंट लगा सकते हो, ठीक। That the only purpose for which power can be rightfully exercised over any other member of civilized community against his will is to prevent harms to other, ठीक है। क्या होता है यहाँ पे वो एक्सप्लेन करते हैं कि पर्पस क्या होगा कि किसी और के ऊपर आप पावर यूज कर रहे हो, मतलब किसी और के ऊपर कांस्टेंट लगा रहे हो, तो वो सिर्फ इसीलिए होना चाहिए, आ, मतलब आप जिसके ऊपर कांस्टेंट लगाओगे उसकी इच्छा थोड़ी रहेगी कि मेरे ऊपर आप बंदिशें लगा दो या फिर मुझे ये चीज करने से रोको, आप उसकी विल के अगेंस्ट में जाके ही वो काम करोगे। तो सिर्फ एक पर्पस ये होना चाहिए, अगर आप किसी के विल के अगेंस्ट में जाके उसके ऊपर पावर का इस्तेमाल करके कांस्टेंट लगा रहे हो तो ये होना चाहिए is to prevent harm to others, ताकि वो दूसरों को हार्म ना पहुंचाए। हार्म प्रिंसिपल आए ना समझ में? तो कॉन्स्टेंट्स कब लगेंगे? जब वो किसी के ऊपर हार्म करने वाला एक्शन अगर इंडिविजुअल ले रहा है तब उसके ऊपर कॉन्स्टेंट्स लगेंगे। चलो एक अनआंसर्ड सवाल जो था, एक अनआंसर्ड क्वेश्चन जो था, उसका इन्होंने जवाब दिया। जॉन स्टुअर्ट मिल ने अपने इस प्रिंसिपल के थ्रू समझाने की कोशिश करी कि अगर वो हार्म नहीं पहुंचा रहा है तो कांस्टेंट मत लगाओ। क्यों? क्योंकि वो उसकी फ्रीडम को एंजॉय कर रहा है, वो उसकी लिबर्टी को एंजॉय कर रहा है। अगर वो हार्म पहुंचा रहा है आपको, ठीक है, अगर आपको अपने सेल्फ प्रोटेक्शन की चिंता हो रही है तब आप कांस्टेंट लगा सकते हो। लेकिन इतना इजी गोइंग नहीं है टॉपिक, ठीक है, अभी इसमें और भी डायमेंशन है। चलो और भी जो डायमेंशन है वो मैं आपको बताता हूं, ठीक। देखो क्या है, तो मिल जो है, J S Mill introduce the distinction in human action. तो उन्होंने ह्यूमन एक्शन को दो तरीके से क्लासिफाई करा। जब उन्होंने हार्म प्रिंसिपल को एक्सप्लेन किया ना, तो हमने तो उतना एक्सट्रैक्ट पढ़ लिया, लेकिन उतना नहीं है, उसको अच्छे से अगर एक्सप्लेन Explanation समझे हम, तो जॉन मिल जो है, जे एस मिल जो है, मिल जो है, तो वो ही introduce distinction, distinction in human action. उन्होंने ह्यूमन एक्शन में दो तरह के क्लासिफिकेशन दे दिए, एक सेल्फ रिगार्डिंग एक्शंस बोले, दूसरे बोले other regarding actions. Self regarding actions क्या है? Those actions that have consequences only for individual actor and nobody else, ठीक है। मतलब सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन क्या हो गए? अगर ह्यूमन बीइंग कोई ऐसा काम कर रहा है, कोई ऐसा एक्शन ले रहा है जिसके कंसीक्वेंसेस सिर्फ उसी के ऊपर होंगे,
समझ रहे हो, गहराई समझना। अगर मैं कोई ऐसा काम करता हूं जिसके कंसीक्वेंसेस सिर्फ मेरे ऊपर ही होंगे, जैसे मैंने मार्कर जोर से मेरे हाथ में गड़ा लिया यहाँ पे, ठीक है, तो अब कंसीक्वेंसेस किसको भुगतने पड़ेंगे, ठीक, या आर पार अगर हो जाएगा तो मुझे ही दर्द होगा ना। तो इस तरह से ये सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन है। और अदर रिगार्डिंग एक्शन क्या होता है, तो those actions that, uh, that also have consequences for others, मतलब ये मार्कर मैंने आपको गड़ा दिया जोर से, ठीक है, आपके हाथ में से इधर से उधर निकाल दिया, तो वो अदर रिगार्डिंग एक्शन हो गया। आ गया ना बहुत अच्छी तरह से समझ में, ठीक। तो जैसे अब इसको पॉलिटिकल थ्योरी में क्या बताया जाता है, person who is taking drugs, ठीक है, तो वो जो ड्रग्स ले रहा है, तो ड्रग्स लेकर अपने शरीर को खराब कर रहा है, तो वो क्या हो गया, वो, वो एक तरह से सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन की कैटेगरी में आ जाएगा, ठीक है, वो सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन की कैटेगरी में आ जाएगा। उस पर हम क्या कहेंगे कि वो जो एक्शन ले रहा है वो खुद को ही डेटोरिएट कर रहा है, ड्रग्स ले रहा है, खुद का शरीर खराब हो रहा है, ठीक है। लेकिन बाद में जो पॉलिटिकल थिंकर्स आए ना, देखो पॉलिटिकल थ्योरी ऐसे ही बिल्डअप होती है, अभी आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन मैं आपको एक आउटलुक देने की कोशिश कर रहा हूं, झेलना इसको, ठीक है। क्या है कि बाद में जो पॉलिटिकल थिंकर्स आए तो उन्होंने बोला कि सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन तो कुछ भी नहीं होता है। क्यों कुछ भी नहीं होता है? जैसे अगर कोई इंसान ड्रग्स ले रहा है, ड्रग्स लेके वो मर भी गया, तो वो आप सिर्फ उसके ऊपर इंपैक्ट नहीं है, उसके साथ में उसकी जो फैमिली उसको दुख होगा बाद में, तो वो अदर रिगार्डिंग हो गया नहीं हो गया, ठीक है। तो सेल्फ रिगार्डिंग कभी कुछ होता ही नहीं है, हर एक्शन का इंपैक्ट होता है। बाद के थिंकर्स ने ऐसा भी बोला, एड ऑन कर गए, फिर और थ्योरी बिल्डअप हो गई, नियो लिबरलिज्म में और थ्योरी आपको ज्यादा देखने को मिलेगी। तो वो आप जब आप Political Science से मोहब्बत कर लोगे और फिर क्या करते कॉलेज वॉलेज में पढ़ोगे ना, तब आपको और बहुत सारे अलग-अलग डायमेंशन जानने को मिलेगी, ठीक है। एक नमूना था, लेकिन अभी हम यहीं तक इस चीज को लिमिटेड रखते हैं कि कुछ एक्शन सेल्फ रिगार्डिंग होते हैं, कुछ एक्शन जो होते हैं अदर रिगार्डिंग एक्शन होते हैं, मतलब those actions that also have consequences for others, ठीक। तो इसका एक एग्जांपल जैसे यहां पे और एक और एग्जांपल कि सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन में जैसे आप गाड़ी चलाना चाहते हो, आप गाड़ी चलाओगे, आप कहीं पे एक्सीडेंट करोगे, आप सही चलाओगे, वो आपके से जुड़ा हुआ मुद्दा है, तो वो आपका सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन हो गया। फिर अदर रिगार्डिंग एक्शन में क्या होता है कि आप गाड़ी तो चला रहे हो, लेकिन वो गाड़ी चलाते चलाते आप किसी और को भी ठोक रहे हो, ठीक है। ये जैसे यहाँ पे आप जीआई में देखोगे, अब ये यहाँ जो भैया निकले उनका कोई गुनाह नहीं है, लेकिन अब वो जो बस आई है तो उससे इंपैक्ट उनके ऊपर भी आ गया, तो इस सेंस में क्या है, अदर रिगार्डिंग एक्शन की कैटेगरी में आ जाएगा, ठीक। चलो अब क्या है, तो those action that have consequences only for individual actors and nobody else, तो the state और any other external authority has no business to interfere. तो यहां पे मिल क्या बोलते हैं कि जो सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन होंगे उसके ऊपर किसी तरह का कॉन्स्टेंट नहीं लगना चाहिए, ठीक है। अब मैंने क्लासिकल लिबरल थिंकर बोल रहा हूं, जरा आप लिबरलिज्म की जो थ्योरी समझाई थी वहां पे ध्यान रखना, क्या बोलते थे वो लोग कि स्टेट का रोल मिनिमम होना चाहिए। तो उन्होंने बोल दिया कि जो एक्शन से किसी और के ऊपर इंपैक्ट हो ही नहीं रहा है तो उसमें जो स्टेट है, स्टेट और any other external authority has no business to interfere, कोई उसके ऊपर क्या नहीं लगाया जा सकता, कोई कांस्टेंट नहीं लगाया जा सकता। ये एक तरह से वो बात हो गई कि इट्स माय बिजनेस, ठीक है, why should you interfere in that, ठीक है, मेरा काम है, मैं संभाल लूंगा अपने हिसाब से, आपको नहीं आना होगा, तभी मैं अपनी freedom को एंजॉय कर पाऊंगा। तो freedom को इस डायमेंशन से दिखाया गया है, ठीक है। अब यहां पे क्या होगा, क्योंकि इसके इंपैक्ट दूसरों के ऊपर है, तो मिल खुद बोलते हैं ना, मिल खुद क्या बोलते हैं कि अगर वो सेल्फ प्रोटेक्शन में या फिर अगर कोई इंसान क्या कर रहा है, it is, uh, uh, it is creating harm to others, ठीक है, तो उस केस में, उस केस में उसकी विल के अगेंस्ट जाके उसके ऊपर क्या किया जा सकता है, कॉन्स्ट्रेंट्स लगाए जा, जा सकते हैं, ठीक है। तो, uh, there is the possibility of external interference, तो इस केस में स्टेट जो है वो इंटरफेरेंस कर सकता है, कॉन्स्ट्रेंट्स लगा सकता है। एक्सप्लेन कर दिया है, आया समझ में सेल्फ रिगार्डिंग क्या है, अदर रिगार्डिंग क्या है, लिख सकते हो इस पे आंसर। अगर क्वेश्चन और डेप्थ में ऐसा आ जाता है कि differentiate between self regarding actions and other regarding actions, ठीक है, तो यहाँ पे वो चीज रहती है। सेल्फ रिगार्डिंग एक्शंस में आप एग्जांपल में ड्रग्स वाला लिख सकते हो, और अदर रिगार्डिंग में जैसे आप क्या हो सकता है कि आप वो ड्रग्स लेके या फिर ड्रिंक करके, अ, कार चला रहे हो, ठीक है, ये हो गया। तो लेकिन अभी तक टॉपिक खत्म नहीं हुआ यहाँ पे कि आप बस आपने बोल दिया कि हार्म प्रिंसिपल है, अगर हार्म पहुँच रहा है तो आप क्या करेंगे, स्टेट, अ, कॉन्स्टेंट्स लगा देगी, और हार्म नहीं पहुँच रहा तो स्टेट कॉन्स्टेंट नहीं लगा पाएगी, ठीक है, इतना नहीं है, अभी इसमें आगे और भी है, ठीक है। Understand the position of J S Mill. J S Mill individualism को प्रमोट करते हैं। मैंने क्या बताया, J S Mill classical liberal thinker है। देखो शब्द में कंफ्यूज तो नहीं हो रहा ना आप, घबराना नहीं है। क्लासिकल लिबरल थिंकर मतलब जो लिबरलिज्म आइडियोलॉजी को इनिशियली जैसा सोचा गया थिंकर्स के द्वारा, ठीक है। तो जे एस मिल इंडिविजुअलिज्म के बहुत बड़े प्रोपाउंडर है, मतलब वो इंडिविजुअल इंडिविजुअल चिल्लाएँगे, वो सोसाइटी में इंडिविजुअल की पोजीशन को सबसे ऊपर रखेंगे। तो कॉन्स्ट्रेंट्स लग भी रहे हैं ना, तो कॉन्स्ट्रेंट्स लगने के बावजूद भी वो इंडिविजुअल की पोजीशन को स्ट्रांग ही बताएँगे। कैसे, चलो यहाँ पे समझते हैं, ठीक है। तो freedom is at the core of human society. Freedom की जो बात की जा रही है, जो चैप्टर है हमारा, ठीक है, हम freedom को ही तो पढ़ रहे हैं, तो वो बोलते हैं freedom तो सोसाइटी की एकदम कोर में है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Therefore, therefore it should be constant in special circumstances only, ठीक है। तो ये बोलते हैं कि कांस्टेंट उस पर बहुत ही रेयर केसेस में लगाया जाए, ठीक। सेल्फ रिगार्डिंग अदर रिगार्डिंग बता दी, और मैंने आपको बताया कोई भी एक्शन सेल्फ रिगार्डिंग नहीं होता है, तो इस सेंस में तो क्या होगा कि कांस्टेंट तो लगा ही नहीं जा सकता है, ठीक है। लेकिन तो, आ, मतलब इस चीज को और, अ, क्रिस्टल क्लियर करने के लिए जे एस मिल क्या बोलते हैं, वो बोलते हैं कि freedom is at the core of human society, therefore it should be constant in special circumstances. क्योंकि इंडिविजुअल अपनी freedom एंजॉय करेगा तो वो उस हर हर इंडिविजुअल क्या चाहता है कि अपना जो पार्ट है, अपना जो दायरा है freedom का, उसको वो एक्सपैंड करके रखे, ठीक है। वो एक्सपैंड करने की कोशिश करेगा, वो कोशिश करेगा कि उसको जितनी ज्यादा freedom मिले उतना अच्छा हो, ठीक है। अब वो ज्यादा freedom कब मिल पाएगी, जब उसके ऊपर कॉन्स्टेंट कम होते चले जाएँगे, ठीक है। अपना एरिया बढ़ाना है मतलब अपने एरिया पे जितने भी बंदिशें लग रही थी, जो भी कॉन्स्टेंट्स आ रहे थे, उनको कम करना है। तो वो वही कहते हैं, therefore it should be constant in special circumstances only. And, um, when does this special circumstances occur, ठीक है, ये स्पेशल सर्कमस्टांसेस कब आती है, कब कहां से कैसे आती है, तो ये आती है when harm caused must be serious, ठीक है। अब हार्म प्रिंसिपल में एक और कंडीशन अप्लाइड आ गई, क्या वो कहते हैं कि जब किसी और को हार्म पहुँच रहा है तब आप कांस्टेंट लगा सकते हो, लेकिन वो हार्म भी सीरियस होना चाहिए, समझना, हाँ फ्लो में चलते चलो, वो हार्म भी सीरियस होना चाहिए। अब जैसे माइनर हार्म्स में क्या आ जाता है, सीरियस हार्म्स में क्या आ जाता है कि Mill recommends only social disapproval and not not the force of law, ठीक है। अब जरा समझो, तो अब क्या होता है, एग्जांपल से समझाता हूं। मैंने क्या कर दिया, मैंने अगर किसी के ऊपर ट्रक चला लिया, किसी की जान ले ली, तो ऐसी लिबर्टी मुझे नहीं दी जाएगी, ऐसी freedom नहीं दी जाएगी। क्यों? क्योंकि वो जो हार्म मैं कॉज कर रहा हूं बहुत सीरियस है।
अब मैंने क्या कर दिया, रात में गाने बजा दिए अगर मान लो, ठीक है, मैंने रात में गाने बजा दिए, जो एग्जांपल हम अभी तक लेते आए थे उस एग्जांपल को अब अलग डायमेंशन से देखने की कोशिश करो। मैंने रात में दो बजे छत पे गाने बजा दिए, ठीक है, तब क्या हो रहा है, तब एक तरह से मैं क्या कर रहा हूं, तब एक तरह से मैं दूसरों को अनकंफर्टेबल तो कर रहा हूं, दूसरों को मैं हार्म तो पहुंचा रहा हूं, लेकिन ये हार्म ऐसा नहीं कि लोगों के कान फूट जाएंगे, उनकी नींद ही तो डिस्टर्ब हो रही है, लेकिन मैं अपनी फ्रीडम को एंजॉय कर रहा हूं, मुझे रात में गाने सुनने की इच्छा हुई, ठीक है, तो मैं अपनी फ्रीडम को एंजॉय कर रहा हूं। तो उस केस में क्या होता है, उस केस में मिल कहते हैं कि ये माइनर हार्म है और माइनर हार्म को टॉलरेट करना होगा, टॉलरेट करना होगा। अब आप जरा रिलेट करो कि लिबरलिज्म आइडियोलॉजी टॉलरे, टॉलरेशन पे ही तो बेस्ड है, तो वो क्या कहते हैं, ठीक है, तो मिल यही कहते हैं कि अगर हार्म जो है, अगर हार्म सीरियस नहीं है, माइनर है, ठीक है, तो constraining actions by the force of law should only happen when the other regarding actions cause serious harms to definite individuals. अगर किसी को डेफिनेट, किसी डेफिनेट इंडिविजुअल को सीरियस हार्म हो रहा है तभी आप उसके ऊपर कांस्टेंट लगाओ। क्यों ऐसा सब क्यों कहते हैं? वो इसलिए कहते हैं कि otherwise society must bear the inconvenience in the spirit of protecting freedom. तो मिल ये बोलते हैं कि भैया हम फ्रीडम को प्रोटेक्ट करना है हमें, हम इंडिविजुअलिज्म के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं। तो अगर आप क्या कर रहे हैं, माइनर माइनर हार्म्स पे भी लॉ का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, when you are using force of law, तो वो लॉ का इस्तेमाल करके आप क्या कर रहे हो, आप एक तरह से जो फ्रीडम की स्पिरिट है उसको डिसरिगार्ड कर रहे हो, आप फिर फ्रीडम के अगेंस्ट में चले जा रहे हो, समझ रहे हो ना। देखो पर्सपेक्टिव समझने वाली बात है यहाँ पे। आप सोच रहे हो कि सर पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं, कभी कुछ मतलब बोल रहे हैं कि पहले पनिशमेंट दो, फिर बोल रहे हैं कि पनिशमेंट सिर्फ सीरियस केस में होना चाहिए। तो बहुत सिंपल है, उसको आप सिर्फ एक अप्रोच से देखना। एक अप्रोच से क्या देखना कि आप इंडिविजुअल को सबसे सुप्रीम मान के चलना, ठीक है, इंडिविजुअल की फ्रीडम को सबसे सुप्रीम मान के चलना। तो फ्रीडम को सुप्रीम मान के चल रहे हो तो फ्रीडम के ऊपर कांस्टेंट तो होना ही नहीं चाहिए, एब्सेंस ऑफ कांस्टेंट बोला, लेकिन वो एब्सेंस तो हो ही नहीं सकती, आपको कुछ तो कांस्टेंट लगाना पड़ेंगे। तो वो जो कुछ तो भी कांस्टेंट है ना, तो वो भी रेयर केसेस में होना चाहिए, जब हार्म कॉज्ड क्या होगा, बहुत ज्यादा सीरियस होगा। माइनर हार्म्स में क्या किया जाना चाहिए, माइनर हार्म्स में Mill recommends only social disapproval and not the force of law. यहां पे एक नया शब्द आया, Mill recommends only social disapproval, मतलब यहां पे आप उनके ऊपर कॉन्स्टेंट्स बाय लॉ मत लगाओ, ठीक है, कानून मत बनाओ कि रात में किसी ने गाने बजा दिए तो पुलिस आएगा डग्गा बिठा के ले जाएगा उन्हें, ठीक है, ऐसा नहीं है, ठीक है। वो क्या कहते हैं, सोशल डिसअप्रूवल हो, मतलब सामाजिक बहिष्कार कर दिया जाए। सोशल डिसअप्रूवल यानी सामाजिक बहिष्कार। सोशल डिसअप्रूवल मतलब क्या कि सोसाइटी के जो लोग हैं वो बोले कि यार ये आदमी अलग नहीं सोने देता है, आप आपकी फ्रीडम एंजॉय कर रहे हो, बढ़िया है, ईयरफोन लगा लो, ठीक है, ईयरफोन लगा लो, ऐसी सलाह दे दो उन्हें, उनसे राम राम करना, उनसे नमस्ते करना बंद कर देंगे सोसाइटी के लोग, ठीक है, तो वो आदमी को खुद लगेगा कि यार नहीं यार गलत कर रहा हूं मैं। तो यहाँ पे क्या है, मिल ये बात करते हैं कि माइनर हार्म में कोई फोर्स ऑफ लॉ यूज नहीं किया जाए, क्योंकि अगर फोर्स ऑफ लॉ अगर छोटी छोटी बातों पर करने लगोगे फिर तो फ्रीडम और खत्म हो गई, ठीक है, फिर फ्रीडम रही कहां गई, हम फ्रीडम की बात कर रहे हैं ना। तो बोलते हैं इस केस में सोशल डिसअप्रूवल होना चाहिए, ठीक है, people should be ready to tolerate, वो यही कहते हैं कि लोगों को टॉलरेट करना होगा, ठीक है, माइनर हार्म्स को थोड़ा सा क्या कर लो, सहन कर लो। But the need to extend this tolerance, but need not to extend this tolerance in all cases. ये एक और नया डायमेंशन खुल गया, समझना है? क्या हो गया कि मिल क्या कह रहे हैं, माइनर हार्म के केसेस में आप फोर्स ऑफ लॉ यूज नहीं करोगे, वहां पे आप सोशल डिसअप्रूवल यूज करोगे, सोसाइटी को टॉलरेट होना होगा, ठीक है, सोसाइटी को क्या करना होगा, मतलब एक्शंस को टॉलरेट करना होगा माइनर हार्म्स वाली। लेकिन मिल यहां पे ये भी बोलते हैं, इसका मतलब ये नहीं उंगली पकड़ाइए पूरा पोचा पकड़ लोगे। मिल क्या कहते हैं, but need not to extend this tolerance in all cases. Mill ये कहते हैं कि ये टॉलरेंस लेकिन हमेशा मत अडॉप्ट करना। हमेशा क्यों कह रहे हैं वो, हमेशा अडॉप्ट करने का क्यों मना कह रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है अगर harm caused are serious, if if the harm caused are serious then force of law is required, ठीक है। तो मिल यहां पे वही कहते हैं कि views and actions which can put people in danger और foment hatred, at that time you are required to take strict actions, or we can say at that time you are required to take constraints into consideration, ठीक है। तो मिल यही कहते हैं कि अगर कोई ऐसा एक्शन हो रहा है, ठीक है, ऐसा व्यू पॉइंट है जो क्या कर रहा है, जो लोगों की जान खतरे में डाल दे रहा है या फिर कह सकते हैं जो लोगों को नुकसान पहुंचा रहा है, तो उस समय पे क्या करना होगा आपको, उस समय पे उस, उस समय पे आपको क्या करना होगा, कॉन्स्टेंट्स का इस्तेमाल करना होगा। Therefore constraints can be imposed, ठीक है, वो एक्शन जो क्या कर रहे हैं, सीरियस हार्म पहुंचा रहे हैं। आगे ना समझ में? तो हार्म प्रिंसिपल में सबसे पहली चीज देखो, अभी तक मैं आपको कहानी समझा देता हूं, थोड़ी कनेक्ट करवा देता हूं। मिल बताते हैं कुछ सेल्फ रिगार्डिंग होते हैं, कुछ other regarding. Self regarding action में तो कुछ करना ही नहीं है, उसके जीवन है उसको करने दो, उसके हिसाब से वो अपनी फ्रीडम अपनी समझ के हिसाब से चीजें कर रहा है। अदर रिगार्डिंग एक्शन में भी क्या होता है कि अगर वो जो हार्म कॉज किया जा रहा है वो हार्म सीरियस नहीं है, माइनर हार्म है, तो टॉलरेट कर लो भैया, ठीक है। और अगर हार्म क्या हो रहा है, बहुत सीरियस है, तो उस केस में क्या होगा, कॉन्स्टेंट्स इंपोज किया जाएंगे। और अगर सीरियस नहीं है तो क्या होगा, सोसाइटल डिसअप्रूवल एक अच्छा टूल हो सकता है, ठीक है। तो अब इसका एग्जांपल जैसे क्या दिया गया है, हेट कैंपेन्स के बारे में दिया गया है, ये एग्जांपल से समझना, ठीक है। एग्जांपल हेट कैंपेन क्या बताता है, हेट कैंपेन मतलब जैसे एक तरह से आप देखोगे कि रात में गाना बजा रहा था, ठीक है, मैं अपनी फ्रीडम को एंजॉय कर रहा था, लेकिन अपनी उसी फ्रीडम को एंजॉय करते हुए मैं लोगों को क्या कर रहा हूं, भड़का रहा हूं धर्म के नाम पे कि लड़ो दंगे करो, तो वो क्या है, वो खतरा क्रिएट कर रहा हूं मैं, वो सीरियस हार्म कॉज कर सकता हूं, किसी की जान जा सकती है, नुकसान ज्यादा हो सकता है, तो उस केस में कांस्टेंट लगेगा। आगे ना समझ में? एग्जांपल मतलब हेट कैंपेन्स, अगर मैं किसी के अगेंस्ट में क्या कर रहा हूं, घृणा फैला रहा हूं, अगर किसी के अगेंस्ट में मैं क्या कर रहा हूं, ऐसी सिचुएशन डेवलप करवा रहा हूं जहां पे लोगों की जान को नुकसान हो सकता है, बड़ा हार्म हो सकता है, ठीक है, ठीक। तो आया देखो मिल की पोजीशन अब थोड़ी क्लियर हो गई होगी आपको यहां आते आते, हार्म प्रिंसिपल की कहानी यहां तक पहुंचते पहुंचते आपको पोजीशन क्लियर हो गई होगी। अच्छा, वो सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन की बात करते हैं, अदर रिगार्डिंग एक्शन की बात करते हैं, उसमें भी वो हार्म की फिर बात करते हैं कि हार्म माइनर होना चाहिए या फिर क्या सीरियस होना चाहिए। माइनर हार्म में टॉलरेट कर लेंगे, सीरियस हार्म में हम कॉन्स्टेंट्स लगा सकते हैं, पर ठीक है, पर पर समझो क्या है, ठीक है, but but we must make sure that constraints imposed are not so severe that they destroy freedom itself. फिर वही वाली बात आ गई कि वो फ्रीडम का झंडा सबसे ऊपर रखना चाहते हैं, तो वे बोलते हैं कि आप जब सीरियस हार्म अगर कॉज कर रहा है उस केस में भी आप क्या करोगे, जो कॉन्स्ट्रेंट्स लगा रहे हो, तो कॉन्स्ट्रेंट्स अपने आप में इतने स्ट्रिक्ट नहीं होना चाहिए कि वो फ्रीडम को पूरी तरह से खत्म कर दें। एग्जाम्पल इंटेंसिटी ऑफ पनिशमेंट और कॉन्स्ट्रेंट्स। देखो अब एक एग्जाम्पल से समझते हैं तो पूरी कहानी क्लियर हो जाएगी।
जैसे, जैसे क्या होता है कि एक एक इंडिविजुअल है, एक इंडिविजुअल ने क्या करना स्टार्ट किया, एक भड़काऊ स्पीच देना स्टार्ट करी है, ठीक है। एक इंडिविजुअल ने भड़काऊ स्पीच देना स्टार्ट करी, अब क्या होता है कि वो सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन नहीं रह गया, ठीक है, वो अदर रिगार्डिंग एक्शन हो गया। अब उसका हार्म देखो कि वो इंपैक्ट कितना रहने वाला है हार्म प्रिंसिपल के हिसाब से, तो माइनर हार्म नहीं, वो एक मेजर हार्म क्रिएट कर सकता है। अगर मान लो कि दो, दो गुट के बीच में क्या हो जाता, दंगे हो जाते, दो रिलीजियस ग्रुप्स के बीच में दंगे हो जाते, तो जान जा सकती थी। तो अब इस केस में क्या होगा, उसके अगेंस्ट में कॉन्स्टेंट्स तो लगाने होंगे। अब वो कॉन्स्टेंट्स जो लगाना है ना, तो मिल ये कहते हैं we must make sure that constraints imposed are not so severe. तो बोलते हैं कॉन्स्टेंट्स लेकिन ज्यादा सीवियर मत लगाना, नहीं तो उसकी लिबर्टी फिर खतरे में आ जाएगी, उसकी फ्रीडम फिर क्या आ जाएगी, अपने आप खतरे में आ जाएगी, क्योंकि हमें फ्रीडम को तो बचा के चलना है। तो मिल यहां पे क्या बोलते हैं कि उसको आप जेल में मत डाल दो, ऐसा नहीं कि उसका गला ही कटवा दो बस कि उसने ऐसी स्पीच कैसे दे दी, ठीक है। आप क्या कर दो, उसके ऊपर यह कॉन्स्टेंट लगा दो कि वो आगे से कभी स्पीच नहीं देगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, आपको ये एक्शन लेना होगा ताकि उसकी पूरी फ्रीडम खत्म ना हो जाए। जेल में डाल दोगे तो पूरी फ्रीडम खत्म हो गई उसकी तो, ठीक है। और पूरी फ्रीडम किस कारण से खत्म हो गई, क्यों? क्योंकि सिर्फ उसने अपने ओपिनियंस को एक्सप्रेस करे थे जो कि शायद एक मेजर हार्म को कॉज कर रहे थे। देखो मेरे शब्द नहीं, मैं मिल के पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा हूं आपको, ठीक है। तो ये आया ना समझ में आपको पूरी कहानी, हार्म प्रिंसिपल क्या है। अब ये हार्म प्रिंसिपल जो हमने पढ़ा, ठीक है, ये दुनिया भर की जो कहानी पढ़ी हमने, तो ये क्यों पढ़ी है, तो उसका सवाल ये, मतलब उसका जवाब ये है, let us start with those unanswered question. तो जो आपके आ, आ, वाला टॉपिक था, कौन सा वाला, why do we need constraints, तो उसमें जो लास्ट में सवाल छूट गए थे कि कॉन्स्टेंट्स कैसे तय किए जाएंगे, तो मिल ने अपने हार्म प्रिंसिपल की मदद से उस चीज को एक्सप्लेन करने की कोशिश की है कि कॉन्स्टेंट्स जो है वो कैसे तय किए जाएंगे। आया ना समझ में, कॉन्स्टेंट्स कैसे तय किए जाएंगे। तो उन्होंने एक प्रिंसिपल दिया है, नीड not necessarily कि आपको ये प्रिंसिपल ही लागू करना है। क्यों? क्योंकि आ, आगे जब आप और पढ़ोगे ना फ्रीडम को हायर क्लासेस में, हायर क्लासेस मतलब आप ग्रेजुएशन में पढ़ोगे, ट्वेल्थ में नहीं पढ़ोगे ये सारी चीजें। तो जब आप थ्योरी और पढ़ोगे ना इन डिटेल में, तो आपको समझ में आएगा कि मिल को भी क्रिटिसाइज किया थिंकर्स ने, अलग अलग और भी आइडियाज दिए हैं कि कैसे कॉन्स्टेंट्स तय किए जाए। मजेदार है, ठीक है, समुद्र की तरह जितना अंदर जाओगे उतना अंदर जाते ही जाओगे इस चीज में। क्लियर है? तो अभी के लिए आपका इतना ही है। क्लियर हुआ? अब जैसे आप देखोगे कि पूरा हार्म प्रिंसिपल जो आपने पढ़ा, तो इस हार्म प्रिंसिपल का एप्लीकेशन कहाँ है? तो in the constitutional discussion in India, जब आप इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्कशन चल रहा है, ठीक है, इंडिया में आप जब कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे हो, तो वहां पे आपको रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन जैसी चीज देखने को मिलती है, ठीक है। रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन क्या है देखो, तो the restrictions which are capable of being defended by reason, not excessive, not out of proportion, ठीक है, क्या लिख दिया, पॉपुलेशन, ठीक है, not out of proportion to the action being restricted, ठीक है। अब वाई और ये क्या कहानी है वो मैं समझाता हूं आपको, देखो कनेक्ट करना। तो अब हमने ये देखा कि आपने क्या कर दिया, राइट्स दे दिए, फंडामेंटल राइट्स। फंडामेंटल राइट्स से क्या हुआ, आपने, मैंने आपको वहां पे भी बताया जब हमने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क वाली बुक पढ़ी है, तो फंडामेंटल राइट्स दे देने से आपने इंडिविजुअल को एम्पावर किया है। फंडामेंटल राइट्स क्या है, इंडिविजुअल्स के लिए उनकी पावर है ना कि वो इंडिविजुअल्स उन फंडामेंटल राइट्स के सहारे स्टेट के अगेंस्ट में भी आवाज उठा सकते हैं अगर उनके साथ कुछ गलत हो रहा है तो। लेकिन अब वो फंडामेंटल राइट के नाम पे लोग फिर कुछ भी तांडव करेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल देखो तो relate with the fundamental rights, right to freedom. Right to freedom आपको कॉन्स्टिट्यूशन में दिया है, आर्टिकल 19 की बात करते हैं, freedom of speech and expression, ठीक है। तो आर्टिकल से रिलेट करके चलना, मतलब आर्टिकल आपको इंपॉर्टेंट आर्टिकल कहानी के साथ जोड़ना होंगे। तो अब क्या होता है, freedom of speech and expression आपको मिल गया, तो freedom of speech and expression के नाम पे ये थोड़ी ना कि आप छत पे खड़े होकर अपने पड़ोसी को गाली देने लगोगे, ठीक है, आगे मारेगा वो। क्यों? क्योंकि आप उसकी भी तो फ्रीडम है एक, क्या कि वो अपनी फ्रीडम, उसकी फ्रीडम ये है कि वो अपनी लाइफ रिस्पेक्टफुल वे से जी पाए, ठीक है। तो उस सेंस में क्या होता है, उस सेंस में आपको इन चीजों का ध्यान रखना होगा। अब गवर्नमेंट को पहले से पता था, गवर्नमेंट समझदार है, कॉन्स्टिट्यूशन मेकर समझदार है, ठीक है, गवर्नमेंट तो क्या समझदार है, कॉन्स्टिट्यूशन मेकर समझदार है। तो वहां पे क्या होता है, वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने बोला कि भैया आपको इस फ्रीडम के ऊपर कांस्टेंट तो लगाना पड़ेगा। अब कांस्टेंट कहां कैसे तय करोगे कांस्टेंट, सवाल वही आ गया। तो हम प्रिंसिपल को जैसे हमने इस्तेमाल किया कि अगर मान लो आप आपकी फ्रीडम और स्पीच का इस्तेमाल कर रहे हो, करो, आपकी अधिकार है, लेकिन उसी आर्टिकल में, उसी फंडामेंटल राइट में जिसे देखोगे तो आर्टिकल 19 क्लॉज 2 ये भी बोलता है कि गवर्नमेंट रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा सकती है, ठीक है, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा सकती है ताकि क्या हो, और रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस क्या होंगे, मतलब वो रिस्ट्रिक्शंस, वो कॉन्स्टेंट्स जिन्हें बाय रीजन एक्सप्लेन कर सकती हो गवर्नमेंट, ठीक है। तो एक एग्जांपल देता हूं, जैसे आर्टिकल 19 क्लॉज 2 क्या बोलता है कि आपके freedom of speech and expression पे क्या किया जा सकता है, आपके freedom of speech and expression पे कॉन्स्ट्रेंट लगाया जा सकता है अगर वो इंडिया की सिक्योरिटी से, सिक्योरिटी को किसी प्रकार का खतरा पहुंचाता है तो, ठीक है, ये आर्टिकल 19 क्लॉज 2 बोलता है। तो अब ये क्या हो गया, आप ये रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हो कि आपकी फ्रीडम ऑफ स्पीच को रोका जा सकता है। कब रोका जा सकता है? जब आप इंडिया की ही सिक्योरिटी के लिए खतरा बन जाओ। जैसे अब क्या है कि मान लो, आ, मान लो आपको कोई बहुत इंपॉर्टेंट डिफेंस डिटेल पता चल गई और डिफेंस डिटेल को आप क्या कर रहे हो अपने यूट्यूब चैनल पे, यूट्यूब चैनल क्या कोई भी खोल के बैठ जाता है, तो यूट्यूब चैनल पे आप क्या करने लगे, बताने लगे, वो टेररिस्ट को पता चल जाएगा तो फिर, तो इस केस में क्या होगा कि गवर्नमेंट आपके उस यूट्यूब चैनल को उड़ा सकती है, आपको भी उड़ा सकती है, ठीक है। तो वो क्या हो जाता है, वो एक ऐसा रिस्ट्रिक्शन है जो रीजनेबल है, गवर्नमेंट रीजन दे सकती है कि भैया एक आपके फ्रीडम और स्पीच के, स्पीच ऑफ एक्सप्रेशन के चलते हम पूरे देश को खतरे में नहीं डाल सकते ना। तो वो रिस्ट्रिक्शन जिनको आप रीजनेबली डिफेंड कर सकते हो वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, तो ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन जो है, तो यहाँ पे भी अगर आप देखोगे हार्म प्रिंसिपल के हिसाब से तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस को भी वहीं लगाया जा सकता है जहां पे वो रीजनेबली क्या किया जा सके, उन चीज को आप एक्सप्लेन कर सको। क्यों? क्योंकि अगर आप हर जगह रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाने लगोगे तो it would impinge on the general condition of freedom. वही वाली बात, फ्रीडम का झंडा सबसे ऊपर, ठीक है। तो बोलते हैं कि अगर आप रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हर जगह लगाने लगोगे तो फिर फ्रीडम जो है, ठीक है, तो फ्रीडम के ऊपर एक तरह से क्या हो जाएगा, ये फ्रीडम के ऊपर एक तरह से डोमिनेशन हो जाएगा in the society and the and it is detrimental to freedom. और ये कंडीशन जो होगी तो फ्रीडम के लिए सही नहीं रहेगी। तो इस सेंस में रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन भी सिर्फ वहीं लगाया जाए जहां पे उसे क्या किया जा सके, प्रॉपरली एक्सप्लेन किया जा सके कि क्यों यहां पे कॉन्स्ट्रेंट या फिर रिस्ट्रिक्शंस लगाना जरूरी है। तो इंडियन कंटेक्स्ट में आपने थ्योरी को जोड़ के देखा, ठीक है। अब थोड़ा सा आप क्या करते हैं कि एसेंस वाली बात करते हैं, ठीक है, एसेंस वाली बात करते हैं कि हार्म प्रिंसिपल से आप क्या-क्या सीखे। देखो हार्म प्रिंसिपल से आप ये देखें कि हार्म प्रिंसिपल एक इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल हो जाता है जेएस मिल का, जो ये एक्सप्लेन करने में मदद करता है कि कॉन्स्टेंट्स कब लगाना है, कैसे लगाना है, कहाँ लगाना है, ठीक। और ये चीज़ जो है तो ऐसे हवा में नहीं है, इससे हम इन हम आ, मतलब कह सकते हैं जैसे हमने हमारी क्या किया कॉन्स्टिट्यूशन में कॉन्स्टिट्यूशन में लगा के दिखाया है, ठीक है, कि हार्म प्रिंसिपल के हिसाब से आपने रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस वाला आइडिया लगाया कि हाँ जहां पे सच में जरूरत होगी रिस्ट्रिक्शंस की वहीं पे लगाया जाए, ठीक। तो ये पूरी कहानी थी जो मैंने आप। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे negative and positive liberty. Important topic है, अच्छे से समझना इसे। अभी तक आपने चैप्टर में क्या पढ़ा है देखो, तो आप जो चैप्टर है हमारा फ्रीडम, उस चैप्टर में आपने ये देखा कि फ्रीडम आखिर होता क्या है। आपने मल्टीपल डायमेंशंस देखे कि फ्रीडम, हाँ ये भी, इसे भी फ्रीडम कहा जा सकता है, इसे भी फ्रीडम कहा जा सकता है। फ्रीडम जो है तो फ्रीडम का मतलब क्या है? आजादी है, ठीक है, लेकिन आजादी में किसी प्रकार की बंदिशें नहीं होना चाहिए। अभी तक हम ये मान के चलते थे, लेकिन हमने देखा नहीं, फ्रीडम का मतलब ये नहीं कि आपको एकदम खुली छूट दे दी जाए। फ्रीडम का मतलब ये भी होता है कि आपके ऊपर कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकें, ठीक है। तो हमने ये देखा कि हाँ freedom comes with some constraints. अब वो कॉन्स्ट्रेंट्स कहां से आते हैं, कॉन्स्ट्रेंट्स क्यों जरूरी है, ठीक है, आप कैसे तय करोगे आप, तो आपने लास्ट Video में जाना कि हार्म प्रिंसिपल जो है, तो उससे हमें समझ में आया कि अच्छा फ्रीडम के ऊपर कॉन्स्ट्रेंट्स लगाना है तो आप कैसे कॉन्स्ट्रेंट्स लगाओगे, ठीक है। तो ये पूरी कहानी जानी समझी आपने अभी तक चैप्टर में। अब जो आपके सामने टॉपिक है एक, वो क्या है, वो है नेगेटिव एंड पॉजिटिव लिबर्टी। आप नेगेटिव और पॉजिटिव लिबर्टी को यहां पे पढ़ने वाले हो, समझने वाले हो। अब देखो यहाँ पे दो डायमेंशन दिए फ्रीडम के, या फिर जो फ्रीडम स्कूल है तो वहां पे आप, आपने जब डेफिनेशन भी पढ़ी थी फ्रीडम की, तो आपने फ्रीडम को दो डायमेंशन से देखने की कोशिश करी थी। क्या दो डायमेंशन थे? तो freedom as the absence of external constraints, और दूसरा freedom as the expansion of opportunities to express oneself, और we can say freedom means creating a situation where individual can develop his or her potential. आपने दो डायमेंशन देखे थे ना, तो अभी आगे आने वाले दो मिनट के लिए सिर्फ इतना मान के चलो आपको ऑटोमेटिकली चीजें समझ में आ जाएगी कि ये वाला जो डायमेंशन है फ्रीडम का, ठीक है, कि जहां पे आप क्या बोल रहे हो कि कोई कॉन्स्टेंट नहीं होना चाहिए, ये वाले डायमेंशन को आप नेगेटिव लिबर्टी मानोगे, ठीक है। और जो दूसरा डायमेंशन है फ्रीडम का, freedom as the expansion of opportunity to express oneself, मतलब आप जहां पे लोगों को स्पेस दे रहे हो कि आप अपनी पोटेंशियल को डेवलप करो, उसे आप
उसे आप क्या कहोगे, पॉजिटिव लिबर्टी मानोगे, ठीक है। दो मिनट के लिए मान के चलो, ठीक, अभी जब समझाऊँगा तो अपने आप क्लियर हो जाएगा वो, क्लियर है। तो अब देखो यहाँ पे, अब कहानी कहाँ आ गई है, कहानी यहाँ पे आ गई है कि यही चीजें जो है तो इन्हें नेगेटिव और पॉजिटिव लिबर्टी रिस्पेक्टिवली कहा जाता है। नेगेटिव लिबर्टी क्या होता है, अभी आपने नाम सुने ना, तो मैं अगर आपसे सवाल पूछूँ कि आपको कौन सी लिबर्टी पसंद आई है, तो majority of you would go with positive liberty. आपको लगेगा कि पॉजिटिव लिबर्टी ज्यादा सही है, पॉजिटिव लिबर्टी सही है, लेकिन ऐसा नहीं है। अब दोनों ही जो लिबर्टी है उनके पॉजिटिव्स भी हैं, उनके नेगेटिव्स भी है। इसके लिए हमें उन्हें जानना जरूरी है पहले। तो हम देखते हैं नेगेटिव लिबर्टी क्या होती है। Negative liberties define and defend, negative liberty define and defend individual as inviolable, ठीक है। इंडिविजुअल एज इनवायलेबल मतलब क्या है कि rights of the individual can not be infringed in any case. तो नेगेटिव लिबर्टी में जब आप uh, बात करते हो कि नेगेटिव लिबर्टी क्या होती है, तो वो इस तरह की फ्रीडम देने की बात करती है कि इंडिविजुअल की फ्रीडम सबसे ऊपर, सर्वोपरि, मतलब आप इसको किससे जोड़ सकते हो। देखो मैंने आपको तब भी बताया था कि जो लिबरलिज्म आइडियोलॉजी समझी तो उसमें आपने एक पर्सपेक्टिव क्या देखा था, क्लासिकल लिबरलिज्म वाला, जहाँ पे वो इंडिविजुअल्स को बहुत ज्यादा कह सकते हैं प्रायोरिटी देते हैं। दूसरा आपने जो क्लासिकल के बाद में कह सकते हैं कि मॉडर्न लिबरलिज्म को देखा, तो मॉडर्न लिबरलिज्म में कहानी कैसे बदल जाती है। मॉडर्न लिबरलिज्म में थोड़ा सा मैं ऐसा समझ में आता है कि नहीं, स्टेट का भी एक इंपॉर्टेंट रोल आता है इंडिविजुअल्स के बीच में कोऑर्डिनेशन बनाने का, वेलफेयर स्टेट का काम करने का, ठीक है। तो ये जो डेफिनेशन है ना नेगेटिव लिबर्टी की, ये आपको वेलफेयर लिबरलिज्म के साथ जोड़ के देखना है, ठीक है। तो नेगेटिव लिबर्टी क्या बोलती है, नेगेटिव लिबर्टी इंडिविजुअल को बहुत ज्यादा इनवायलेबल बताती है कि उसे आ, मतलब आप क्या इंडिविजुअल के राइट्स को किसी तरह से इन्फ्रिंज नहीं कर सकते, इंडिविजुअल्स की जो पोजीशन है सोसाइटी में सबसे अच्छी है, ठीक है। तो no external authority can interfere and individual has the right to do whatever one likes, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो, no external authority can interfere, तो यहाँ पे ये जो डायमेंशन है किस चीज का, यहाँ पे जो एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स को रोकने का, एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स को कहा जा रहा है, तो इस डायमेंशन को बताया जा रहा है। No external authority can interfere and individual has the right to do whatever one likes. आया ना समझ में? तो एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स की बात की जा रही है। अब क्या होता है देखो, अब एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स की बात की जा रही है कि कॉन्स्ट्रेंट्स किसी प्रकार के नहीं लगाए जाने चाहिए इंडिविजुअल के ऊपर। तो इंडिविजुअल के ऊपर कॉन्स्ट्रेंट कहाँ लगाएँगे, जहाँ पे इंडिविजुअल, जैसे हमने हार्म प्रिंसिपल में देखा कि वो सीरियस हार्म कॉज कर रहा है, ठीक। तो यहाँ पे बात वही आती कि इंडिविजुअल का एरिया कितना रहेगा, ठीक है। तो इंडिविजुअल का एरिया कितना रहना चाहिए कि इंडिविजुअल कहाँ तक अपनी फ्रीडम को, अपनी लिबर्टी को एक्सरसाइज कर सकता है। अब ऐसे तो इंडिविजुअल क्या बोल देगा कि मेरी लिबर्टी है कि मैं मेरे पड़ोसी के घर में जाके, उनके किचन में जाके उनके डब्बे में से कुछ भी निकाल के खा जाऊँ, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये उसका एरिया थोड़ी ना है, मतलब अगर आप देखोगे तो ये उसका एरिया ऑफ इंटरफेरेंस नहीं है, वो तो दूसरों के एरिया में घुस रहा है। तो इस तरह से डिबेट्स है इस चीज के ऊपर कि what should be the area of interference, कि कितने एरिया ऑफ इंटरफेरेंस में एक्सटर्नल अथॉरिटी को नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो ये minimum area of non interference जो है वो क्या है, उस चीज को लेकर डिबेट चलती रहती है जब आप नेगेटिव लिबर्टी की बात करते हो। तो नेगेटिव लिबर्टी में इस चीज को डिफाइन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि क्या कितना एरिया जो है वो
Minimum area of non interference की कैटेगरी में आएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जैसे अगर आप देखोगे तो इंडिविजुअल्स क्या चाहेंगे पता है, इंडिविजुअल्स क्या चाहेंगे कि हमेशा उनको हर चीज पे आजादी रहे, ठीक, हर चीज पे आजादी रहे मतलब वो जैसा सोचना चाहे, कोई भी ऐसा चाहेगा क्या कि मेरा एरिया ऑफ इंटरफेरेंस कम हो? इंडिविजुअल तो एक्सपेंड करने की कोशिश करेगा, और जब वो अपने एरिया ऑफ इंटरफेरेंस को एक्सपेंड करेगा या फिर कह सकते हैं कि अपने जो स्कोप है अपनी, ठीक है, फ्रीडम की, अपनी लिबर्टी की, उसको जब एक्सपेंड करेगा तो वो फॉर श्योर किसी दूसरे के एरिया में एनक्रोच करेगा। ऐसे जैसे कि अगर ये सोसाइटी है, इंडिविजुअल्स हैं, ये इंडिविजुअल्स हैं, अब इंडिविजुअल्स क्या करने की कोशिश करेंगे, सब अपने अपने एरिया ऑफ इंटरफेरेंस को बढ़ाने की कोशिश करेंगे, लेकिन in this process it is bound that they are going to intrude into the area of others, ठीक है। तो ये एक डिबेट रहती है कि मिनिमम एरिया ऑफ इंटरफेरेंस क्या होना चाहिए, जिसके बाहर अगर इंडिविजुअल्स अपनी लिबर्टी को एक्सरसाइज करेंगे तो एक्सटर्नल अथॉरिटी उनके ऊपर क्या कर सकती है, कॉन्स्ट्रेंट्स लगा सकती है। और जब एक्सटर्नल अथॉरिटी कॉन्स्ट्रेंट्स लगाएगी तो इस सेंस में वो नेगेटिव लिबर्टी वाली जो डेफिनेशन है, ठीक है, लिबर्टी की जो नेगेटिव डेफिनेशन है कि एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स, तो उसके अगेंस्ट जाएगी। और फिर वहीं पर क्या होते हैं, बवाल होते हैं। तो बहुत सारे सवाल ऐसे पूछे जाते हैं क्या कि जैसे स्कूल में ड्रेस पहनना, वो तो ड्रेस पहनना तो मेरा, ये तो एकदम मेरे से जुड़ा हुआ इशू है, ठीक है, कि स्कूल में मुझे क्या ड्रेस पहनना है। अगर मान लो मुझे रेड कलर के शर्ट पहन के जाने की इच्छा है, लेकिन स्कूल वाले क्या बोलते हैं कि नहीं आप रेड कलर का शर्ट पहन के नहीं आओगे, आप स्कूल की यूनिफॉर्म जो है वो पहन के आओगे, तो आप फिर आप वहां पे ऐसे मुद्दा उठाओगे क्या कि ये तो मेरा एरिया ऑफ इंटरफेरेंस है, मेरी ड्रेस पहनना है, मुझे किसी और को हर्ट भी नहीं कर रहा हूं, कोई सीरियस हार्म भी नहीं क्रिएट कर रहा हूं, फिर मुझे क्यों रेड कलर की ड्रेस नहीं पहन के आने दे रहे हैं, ठीक है। तो आप सोचना जरा कि क्या आपका ये सोचना सही है? लिबर्टी का हवाला देते हो आप, ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट हो तो आप तो कल पहुंच भी जाओगे। अपने टीचर से पूछना कि स्कूल में सभी को अपने अपने हिसाब से कपड़े पहन के क्यों नहीं आने दिया जाता है, क्यों हम वहां पे, मतलब हमारा जो एरिया ऑफ इंटरफेरेंस है, हम ऐसा तो नहीं किसी और को परेशान कर रहे हैं, हम तो अपनी लिबर्टी एंजॉय करना चाह रहे हैं, अपने पसंद के कपड़े पहनना चाह रहे हैं, ठीक है। अब विराट कोहली को अगर मतलब ऐसा लग रहा है कि नहीं ये व्हाइट यूनिफॉर्म में नहीं खेलना है या फिर इंडियन क्रिकेट टीम की जर्सी नहीं पहनना है, विराट कोहली को लग रहा है कि बढ़िया शॉर्ट्स में खेलना है, ठीक है, क्रिकेट, तो वो करे क्यों नहीं, मतलब वो तो खुद की एरिया ऑफ इंटरफेरेंस होगी ना, लेकिन फिर भी उसको क्या किया जा रहा है, टीम के गाइडलाइन के हिसाब से ड्रेस पहनना पड़ रही है। तो क्या वो सही है? क्या वो नेगेटिव लिबर्टी की डेफिनेशन के हिसाब से लिबर्टी के ऊपर एंक्रोच करना, फ्रीडम के ऊपर एंक्रोच करना होगा नहीं होगा? सोचना, डिबेट करना, अपने क्लासमेट से, अपनी क्लास टीचर से इस मुद्दे पे बहस करना थोड़ी सी, और अगर आपके अभी कोई व्यू पॉइंट है तो आप कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। चलो, तो ये नेगेटिव लिबर्टी होगी। आगे ना समझ में कैसे कनेक्ट करा हमने नेगेटिव लिबर्टी को, आप एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स वाला जो डायमेंशन है फ्रीडम का उसके साथ देखना, क्योंकि क्योंकि यहां पे बात क्या की जा रही है, मुझे अपना एरिया ये है, उसके ऊपर कांस्टेंट नहीं चाहिए। अब पॉजिटिव लिबर्टी को अगर देखें तो वो क्या कहती है, देखो liberty lies in the removal of hindrance. तो यहां पे भी क्या है, बात वही की जा रही है कि कॉन्स्टेंट्स नहीं लगाए जाए, तो यहां पे ना लगाने की जगह क्या की बात की जा रही है, यहां पे हटाने की बात की जा रही है कॉन्स्टेंट्स को, ठीक है। देखो ना लगाना और कॉन्स्टेंट्स हटाना
दोनों चीजें बहुत अलग हैं, ठीक है। सुनने में एक जैसा लग रहा होगा, यहां पे बात की जा रही है कि कॉन्स्ट्रेंट्स मत लगाओ, ठीक है। लिबर्टी को यहां पे किस डायमेंशन से देखा जा रहा है कि हमारे ऊपर बंदिशें नहीं लगाना, और यहां पे लिबर्टी को किस डायमेंशन से देखा जा रहा है, हमारे ऊपर जो बंदिशें लगी है उन्हें हटा दो।
अब बोलोगे सर एक ही चीज है दोनों, नहीं बाबू दोनों अलग है। यहां पे आप क्या कर रहे हो, गवर्नमेंट को रोक रहे हो, यहां पे आप गवर्नमेंट को बोल रहे हो कि आप बंदिशें हटाओ। रोकना और बोलना दोनों चीजों में डिफरेंस है। मतलब क्या है, देखो देखो तो क्या है कि positive liberty is concerned with the relationship between individual and the society, ठीक है। और पॉजिटिव लिबर्टी में क्या किया जाता है, people seek for the conditions for the development of individual personality, ठीक है। क्या है पॉजिटिव लिबर्टी में freedom को आप कैसे देख रहे हो, freedom as the expansion of opportunity to express oneself, ठीक है, वन सेल्फ मतलब क्या है कि आप अपने आप को बेहतर तरीके से एक्सप्रेस कर पाओ। अगर क्या आपके पास माइक नहीं है, ठीक, वो हिंड्रेंस है कि आपके पास माइक नहीं है। अब आप, मैं आपको बहुत लेमैन एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है, कि आप क्या बोल रहे हो कि आप अपने आप को एक्सप्रेस करना चाह रहे हो। जैसे यहाँ पे बात की गई कि आपके पास में क्या होना चाहिए, freedom as the expansion of opportunity to express oneself, ठीक है। तो आपके पास माइक नहीं है तो आप अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो, तो वो एक हिंड्रेंस है। अब आप क्या बोल रहे हो, आप गवर्नमेंट से ये बोलोगे कि आप हमें माइक दो, तो गवर्नमेंट ने आपको माइक दे दिया, वो हिंड्रेंस हट गई, अब आप अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहे हो, तो वो क्या हो गई, आप अपनी लिबर्टी को एंजॉय कर पा रहे हो, वो पॉजिटिव लिबर्टी का डायमेंशन हुआ। आया ना समझ में? तो positive liberty lies in the removal of hindrance, ठीक है। It is concerned with the relationship between individual and the society. तो इंडिविजुअल जो है वो सोसाइटी में किस तरह से अपने आप को ग्रो कर सकता है, ठीक है, और उस अपने आप को ग्रो करने की जब उसे अपॉर्चुनिटीज दी जाएगी तो वो पॉजिटिव लिबर्टी की डेफिनेशन में आएगी। Conditions for the development of individual personality, individual is like, individual is like a flower, ये एग्जांपल अच्छे से समझो। तो पॉजिटिव लिबर्टी किस चीज पे बेस्ड होती है कि इंडिविजुअल जो है ना वो एक फ्लावर की तरह है, इंडिविजुअल की अपनी एक आइडेंटिटी है और उसको आपको बनाए रखना होगा। मतलब वो फ्लावर है तो फ्लावर की आइडेंटिटी बनाए रखना होगी, उसको सब्जी नहीं बना देना उसकी, ठीक है, वो फ्लावर रहेगा, लेकिन उस फ्लावर की ग्रोथ के लिए आपको जितनी भी हिंड्रेंसेस हैं उन्हें हटाना होगा। हिंड्रेंसेस कैसे आ रही हैं, तो हिंड्रेंसेस जैसे आपको अगर उसको सनलाइट चाहिए तो सनलाइट दो, ठीक है, आ, फिर कह सकते हैं क्या कि उसे सॉइल चाहिए, सॉइल दो अच्छी, ठीक है, उसे खाद चाहिए, खाद दो, फिर ही तो वो क्या कर पाएगा, फ्लावर ग्रो कर पाएगा ना। तो इस सेंस में इंडिविजुअल सेंट्रिक ये भी है, इंडिविजुअल सेंट्रिक ये भी है, लेकिन यहाँ पे इंडिविजुअल जो है तो यहाँ पे फ्लावर जो है तो ये मतलब यहाँ पे छुई मुई टाइप से है वो, वो क्या बोल रहा है कि नहीं कांस्टेंट कुछ नहीं होना चाहिए, मतलब बंदिशें कुछ नहीं है तो मैं एकदम आजाद हूं, तब मेरी लिबर्टी मैं सही तरह से एंजॉय कर पा रहा हूं। लेकिन यहां पे क्या बोल रहे हैं वो, यहां पे ये बोल रहे हैं कि गवर्नमेंट जो है मुझे मेरी freedom कैसे दे कि मुझे वो पोटेंशियल, मेरी पोटेंशियल को डेवलप कर दे कि मैं अपनी freedom को एंजॉय कर पाऊं, ठीक है। चलो तो देखो अभी इसमें आपको एक और डायमेंशन में दिखाता हूं, उसके बाद में कुछ एग्जांपल लेंगे, चीजें और क्लियर होगी कि नेगेटिव लिबर्टी की अगर बात करें ना, तो नेगेटिव लिबर्टी को नेगेटिव क्यों कहा जा रहा है पता है? क्योंकि ये क्या है, ये एक तरह से ऐसे सवाल उठाती है over what area I am master, ठीक है। It is concern with the explaining the idea of freedom from. तो नेगेटिव लिबर्टी को नेगेटिव इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि ये हमेशा क्या है, इंट्रोवर्ट टाइप से आ रही है। इंट्रोवर्ट टाइप से मतलब कैसे आ रही है कि वो सोसाइटी से एक्सपेक्ट कर रही है, इंडिविजुअल जो है इंडिविजुअल सोसाइटी से एक्सपेक्ट कर रहा है नेगेटिव लिबर्टी में कि आप उसके एरिया में दखल मत दो, ठीक है, आप उसको इन सारी चीजों से फ्री कर दो। तो वो क्या चाहता है, फ्रीडम फ्रॉम चाहता है, फ्रीडम फ्रॉम कॉन्स्ट्रेंट्स, ठीक है। नेगेटिव लिबर्टी में इंडिविजुअल क्या चाह रहा है, फ्रीडम फ्रॉम कॉन्स्ट्रेंट, और वो सोसाइटी से अपने आप को अलग देख के बात कर रहा है, ठीक है। बोल रहा है कि मेरी फ्रीडम मैं अपने हिसाब से एंजॉय करूंगा, सारी चीजें सोसाइटी से कुछ लेना देना नहीं, सोसाइटी मेरे ऊपर किसी प्रकार की कोई इंपोजिशन ना लगाए, ठीक है। तो ये फ्रीडम फ्रॉम वाला कंसेप्ट है यहाँ पे, ठीक। वहीं पे आप पॉजिटिव लिबर्टी पे देखोगे ना, तो जैसे ये सवाल उठता है यहाँ पे, हु गवर्न्स मी, तो जवाब क्या मिलेगा कि आई गवर्न माई सेल्फ, मैं अपने आप को गवर्न करता हूं। अब मुझे अपने आप को जब गवर्न करना तो यहाँ पे सवाल क्या जुड़ता है, it is concern with explaining the idea of freedom to, ठीक है। तो ये फ्रीडम फ्रॉम कॉन्स्ट्रेंट की बात करता है और ये बात करता है फ्रीडम टू, मतलब पॉजिटिव लिबर्टी में आप फ्रीडम को कैसे एंजॉय कर रहे हो, freedom to have, freedom to have a quality education, ठीक है, freedom to have a quality education. ये क्या हो गया, ये आपकी पॉजिटिव लिबर्टी का डायमेंशन हो गया कि आप पॉजिटिव लिबर्टी चाहते हो। पॉजिटिव लिबर्टी में आप क्या चाहते हो, फ्रीडम को आप अपनी पोटेंशियल को डेवलप करवाने के हिसाब से देख रहे हो, और यहां पे आप क्या कर रहे हो, आप अपने इंडिविजुअल आइडेंटिटी को बचाए रखने की बात कर रहे हो। ऐसा नहीं कि यहां पे इंडिविजुअल आइडेंटिटी खत्म हो जाएगी, लेकिन यहां पे इंडिविजुअल, इंडिविजुअल आइडेंटिटी जो है तो वो सोसाइटी के साथ ग्रो करना चाहती है, ठीक है। जैसे सोसाइटी है तो वो इंडिविजुअल और इंडिविजुअल फिर सोसाइटी से सीख करता है, I should have the freedom to have a quality education, ठीक है। अब वो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई है, freedom to participate in decision making, ठीक है। तो मतलब क्या है, कॉन्स्ट्रेंट से उसे लेना देना नहीं है, वो यहां पे देखता है कि मैं अपने आप को कितना डेवलप कर पा रहा हूं, डेवलप करने की मुझे आजादी है कि नहीं है। और यहां पे क्या देखा जा रहा है कि मैं अपनी आइडेंटिटी को बचाए रखूं, मेरे ऊपर जो मेरा एरिया ऑफ इंटरफेरेंस है वो बढ़ते रहना चाहिए, मेरे अधिकार जो है मुझे ज्यादा रहना चाहिए, एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट जो है वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ऐसे जब आप देखोगे तो नेगेटिव लिबर्टी हो गई है, ठीक है। यहां पे आप देखोगे तो पॉजिटिव लिबर्टी हो गई है। अब आपको मैं एक जो बुक में नहीं है उस डायमेंशन से दिखाने की कोशिश करता हूं, स्टेट के डायमेंशन से। नेगेटिव लिबर्टी क्या चाहेगी कि स्टेट का इंटरफेरेंस ना हो, पॉजिटिव लिबर्टी क्या चाहेगी कि स्टेट का इंटरफेरेंस ना हो। ये स्टेट को कह सकते हैं कि सस्पिशियस वे में देखती है, ये स्टेट को वेलफेयर स्टेट के वे में देखती है। कुछ धुंधला धुंधला ध्यान आया, ठीक है। तो वही क्लासिकल लिबरलिज्म में नेगेटिव लिबर्टी की डेफिनेशन, या फिर कह सकते हैं क्लासिकल टाइम पीरियड में, पुराने टाइम पीरियड में लिबर्टी को नेगेटिव डायमेंशन से देखा जाता था, नए टाइम पीरियड में लिबर्टी को पॉजिटिव डायमेंशन से देखा जाता है। इसीलिए नेगेटिव और पॉजिटिव ये हो गया, ठीक है, कि नेगेटिव इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि यहाँ पे आप, अब इसके मैं आपको ड्रॉबैक्स समझाऊंगा तो और चीजें क्लियर हो जाएगी थोड़ी सी, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे क्या हो गया कि यहाँ पे बात करते हैं freedom, freedom to participate, freedom to have participation in decision making, freedom to have, freedom to develop their mind and intellect, ठीक है। मतलब ये बात करते हैं कि स्टेट जो है वेलफेयर स्टेट का काम करे, एजुकेशन प्रोवाइड करे ताकि हम अपने आप को डेवलप कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पे इंडिविजुअल को एज ए कोर कंसिडर किया जा रहा है, यहाँ पे सोसाइटी को एज ए कोर
कंसीडर किया जा रहा है। इसका ड्रॉबैक क्या हो सकता है पता है? नेगेटिव, जैसे इसाया बर्लिन एक थिंकर है, ठीक है, एक पॉलिटिकल थिंकर है, तो आप उनके आइडिया से समझाता हूं मैं आपको, आप पढ़ोगे और आगे इनके बारे में जैसे आप Political Science लोगे ना, तो इसाया बर्लिन एक एग्जांपल देते हैं कि नेगेटिव लिबर्टी में इंडिविजुअल तो क्या बोलेगा, मेरे ऊपर कांस्टेंट नहीं होना चाहिए, ये रेड, रेड लाइट क्यों लगाया, ठीक है, मेरी क्या इच्छा है कि मैं गाड़ी अपने हिसाब से चलाऊं, ठीक है, वो मेरे पास फ्रीडम होना चाहिए कि freedom to ride a bike, ठीक है, दिया आपको फ्रीडम। आप बोल रहे हो कि freedom to ride a bike है तो ये रेड लाइट क्यों लगा दिया, रेड लाइट नहीं होना चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, अपनी उस फ्रीडम को एंजॉय करूंगा, गाड़ी चलाऊंगा अपने हिसाब से। जैसे आप नेगेटिव लिबर्टी एंजॉय कर रहे हो, चलो तो एक अंकल जो है वो नेगेटिव लिबर्टी एंजॉय कर रहे हैं, ठीक है, ये उनकी गाड़ी है, उस पर बैठे हैं और जा रहे हैं इस रास्ते, ठीक है। अब एक अंकल ऐसे ही हैं और नेगेटिव लिबर्टी वाले, ये उनकी गाड़ी है और ये उनकी गाड़ी पे बैठ के ये भी जा रहे हैं, ठीक है, ये इस रास्ते जा रहे हैं। अब दोनों रेड लाइट की रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, ठीक है, मतलब वो क्या चाह रहे हैं कि कोई कांस्टेंट हो ना उनके ऊपर, समझना अच्छा एग्जांपल है, उनके ऊपर कोई कांस्टेंट हो ही ना। अब क्या होगा, दोनों अंकल जब अपनी, अ, नेगेटिव लिबर्टी वाली डेफिनेशन से बोलते हैं कि there should be absence of constraint और अपनी गाड़ी भगाते हुए ला रहे हैं, तो दिखती बात है कि जब वो टकराएंगे ना तो नेगेटिव लिबर्टी को एंजॉय करते करते you are bound to harm your own self, ठीक है, आप अपने आप को ही नुकसान पहुंचाओगे। ये इंसान को अंदर से खोखला कर देती है नेगेटिव लिबर्टी एक समय पे आके, ठीक है, कि कांस्टेंट जो है, मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था कि रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन जो है वो लगाए जा सकते हैं, तो इसीलिए आप आपकी फ्रीडम की जब बात करोगे कि गाड़ी हमें राइड करना है वो दिए, लेकिन अगर कॉन्स्टेंट्स की रिस्पेक्ट करोगे, रेड लाइट की रिस्पेक्ट करोगे, तो क्या होगा, वो आपका ही भला करेंगे, ठीक है, आपकी ही फ्रीडम को अच्छे से, आप खुद रहोगे तभी तो गाड़ी आगे चला पाओगे, रेड सिग्नल पे अगर ठुका जाओगे तो फिर क्या गाड़ी कैसे आगे जाएगी, ठीक है। तो वो कहानी यहाँ पे आया समझ में। नेगेटिव लिबर्टी का ये ड्रॉबैक होता है कि वो इंडिविजुअल को एज ए कोर मान के चलती है और, अ, लॉन्ग टर्म में क्या होता है, इंडिविजुअल्स को उसका नुकसान भी हो जाता है नेगेटिव लिबर्टी का। पॉजिटिव लिबर्टी का भी कोई ड्रॉबैक हो सकता है क्या सर? पॉजिटिव लिबर्टी में तो चलो वो कांस्टेंट की रिस्पेक्ट करे, वो इंडिविजुअल को सोसाइटी का पार्ट देख रहे हैं, तो क्या इसका भी कोई ड्रॉबैक हो सकता है? ड्रॉबैक हो सकता है। जैसे पॉजिटिव लिबर्टी में क्या हो गया कि freedom to, freedom to participate, freedom to have, uh, participation in decision making, freedom to develop their mind and intellect, जैसे एजुकेशन सिस्टम। तो यहां पे आपने क्या देखा कि गवर्नमेंट का एक रोल आ जाता है, ठीक है। तो ड्रॉबैक बस इतना ही है कि लोगों को यह चिंता रहती है कि गवर्नमेंट आज जो पावर में आई है कल कोई टेरेंट ना बन जाए, मतलब गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट क्या एक्सेसिव कंट्रोल ना करने लगे, किस नाम पे, आ, आ, जैसे फ्रीडम के नाम पे क्या होने लगेगा, धीरे धीरे कॉन्स्टेंट्स लगाते जाएंगे लगाते जाएंगे, और फिर गवर्नमेंट क्या करेगी, अपनी इच्छा के हिसाब से अनरीजनेबल कॉन्स्टेंट्स अगर लगाने लगी तो पॉजिटिव लिबर्टी किसी काम की नहीं रह जाएगी। आप जो वेलफेयर स्टेट को बोल रहे थे वो वेलफेयर स्टेट कब अथॉरिटेटिव स्टेट बन जाएगा पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो इस कारण से कुछ थिंकर जो है वो पॉजिटिव लिबर्टी को क्रिटिसाइज करते हैं कि आप स्टेट पर विश्वास मत करो, ये ब्लफ कर जाएगा आपके साथ में, ठीक है। तो ये कहानी, ये दोनों के ड्रॉबैक थे, पॉजिटिव और नेगेटिव लिबर्टी मैंने आपको समझाई। आशा करता हूं चीजें समझ में आई है, नेगेटिव लिबर्टी और पॉजिटिव लिबर्टी, ठीक है। आप इसको कैसे समझ सकते हो, फ्रीडम के जो अलग-अलग दो डायमेंशन है उनकी मदद से समझ सकते हो, या फिर आप कह लो इसे क्लासिकल और मॉडर्न लिबरलिज्म की डेफिनेशन के हिसाब से समझ सकते हो, ठीक है। तो ये वाला टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है यहाँ पर। I hope you enjoyed it, सारी चीजें आपको समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. अब इंपॉर्टेंट चीज सुनो, आपने चैप्टर के मेजर मेजर पार्ट सारे पढ़ लिए। फ्रीडम की जब हम बात करते हैं तो फ्रीडम में एक जो सबसे इंपॉर्टेंट डायमेंशन है वो है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, ठीक है, freedom of speech and expression के आप जो फील करते हो। अब मतलब आज वैसी फ्रीडम तो नहीं कि आपके हाथ पैर में, अ, शैकल्स लगा दी हो, आपको, अ, बेड़ियों में कस के बांध के रखा हो, ठीक है, स्लेवरी नहीं है ना। लेकिन आज फ्रीडम का जो डिबेटेबल इशू है वो freedom of speech and expression किस हद तक होना चाहिए, कितना होना चाहिए, रिस्ट्रिक्शंस होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, ये सारी चीजें, ठीक है। तो वो जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। अ, क्लियर है? नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं उस टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे freedom of expression by John Stuart Mill. Last topic है आपके इस चैप्टर का, ये जो प्यारा सा चैप्टर था फ्रीडम, तो इसमें आपने फ्रीडम को हर डायमेंशन से देखने की, समझने की कोशिश की है। आपने डेफिनेशन को देखा, कॉन्स्ट्रेंट्स को समझा, कॉन्स्ट्रेंट्स क्यों जरूरी है, कॉन्स्ट्रेंट्स कैसे तय करोगे, हार्म प्रिंसिपल को पढ़ा, ये सारी चीजें जो है आपने यहां पर देख ली, एक आइडियोलॉजी को समझा आपने लिबरलिज्म को। तो इतना सब कुछ जानने के बाद में, इतना सब कुछ जानने के बाद में, समझने के बाद में आप किस कंक्लूजन पे आओगे? आप इस कंक्लूजन पे आओगे कि फ्रीडम एक बहुत बेसिक राइट है, ठीक है, बहुत एसेंशियल है ह्यूमन सर्वाइवल के लिए। ये सारी कहानी आपने पढ़ी, जानी, समझी। अभी जो लास्ट टॉपिक है ना, इसको भी उसी प्रेम से, उसी सद्भाव से पढ़ना, समझना, ठीक है। क्या है देखो, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। फ्रीडम की जब आप बात करते हो ना, तो फ्रीडम जैसे आपके फंडामेंटल राइट में भी है, तो वो मल्टीपल डायमेंशंस पे है। Freedom of speech and expression, ठीक है, freedom to move around in the any in any part of country, ठीक, आप कंट्री में कहीं भी घूम सको, ये भी तो एक फ्रीडम है, फिजिकल फ्रीडम की बात की जा रही है। तो उस फिजिकल फ्रीडम से ज्यादा मायने क्या रखती पता है? मेंटल फ्रीडम, या फिर कह सकते हैं freedom of speech and expression. आप अपने सोच को फ्रीली एक्सप्रेस कर पाओ, अपने विचारों को फ्रीली एक्सप्रेस कर पाओ, तो वो भी फ्रीडम का एक क्रूशियल, एक एसेंशियल पार्ट है। हम उसे समझने वाले हैं। और अब आप और हम कौन होते हैं समझने वाले, समझाने वाले, ठीक है, तो हम थिंकर्स के पर्सपेक्टिव से समझने की कोशिश करेंगे। तो हम जॉन स्टुअर्ट मिल का एग्जाम्पल लेंगे, उनके एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे वो क्या कहना चाह रहे हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के कंटेक्स्ट में। आगे समझ में, टॉपिक समझ में आ गया ना, रिलेट कर लिया, कनेक्ट कर लिया है, तो अब आगे चीजें एकदम मक्खन की तरह जाने वाली है, ठीक। देखो क्या है, तो understand the heading, I hope you got the heading. आगे क्या है, relate with the minimum area of non interference. अभी जब मैंने आपको पॉजिटिव लिबर्टी और नेगेटिव लिबर्टी का कंसेप्ट समझाया था, तो पॉजिटिव लिबर्टी में एक बात बताई थी मैंने आपको, बहुत प्यारी बात बताई थी, क्या कि पॉजिटिव लिबर्टी जो है तो उसमें फ्रीडम टू की बात की जाती थी, और जो नेगेटिव लिबर्टी की बात थी तो उसमें फ्रीडम फ्रॉम से बात की जाती थी, फ्रीडम फ्रॉम कॉन्स्ट्रेंट्स, ठीक है। अब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे जब हम आते हैं ना और नेगेटिव लिबर्टी के साथ जोड़ के देखते हैं उस चीज को, तो नेगेटिव लिबर्टी के हिसाब से इंडिविजुअल क्या चाहेंगे, वो अपने minimum area of non interference को बढ़ाना चाहेंगे। तो अब क्या वो minimum area of non interference में ये वाली फ्रीडम आती है, नहीं आती है, दो मिनट के लिए सोचो बस।
अभी तक आया समझ में क्या बताया मैंने कि आपको पता है कि minimum area of non interference जो है, इंडिविजुअल्स क्या चाहेंगे कि उनका minimum area of non interference expanded रहे, ठीक है। अब ऐसा कौन सा एरिया आएगा, जैसे क्या आएगा कि मुझे कौन से कपड़े पहनना है, किस कलर के कपड़े पहनना है, वो तो मेरा मिनिमम एरिया ऑफ इंटरफेरेंस में आ जाएगा। लेकिन वही चीज स्कूल में बदल जाती है। स्कूल में आपको क्या यूनि मतलब एक कोड फॉलो करना पड़ता है कि हाँ आपको ये यूनिफॉर्म पहन के आना है, ठीक। तो उस तरह से क्या है, सवाल एक ये भी आता है कि क्या मैं क्या सोचूं या ना सोचूं, क्या मैं बोलूं या ना बोलूं, वो एरिया मेरा minimum area of non interference में आएगा या नहीं आएगा, ठीक है। आप सोचो दो मिनट के लिए कि क्या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को इंसान के minimum area of non interference में डाल देना चाहिए, ठीक है। आपने भी सोचा होगा, मैंने भी सोचा होगा, थिंकर्स ने भी सोचा होगा, तो वैसे ही जेएस मिल ने भी सोचा होगा। जेएस मिल ने क्या आर्ग्यूमेंट दिया इस चीज के ऊपर कि freedom of expression should come under the minimum area of non interference और नॉट। तो जेएस मिल क्या कहते हैं, देखो, J S Mill set out good reasons why freedom of expression should not be restricted, ठीक है। तो एक चीज तो समझ आ गई आपको क्या, कि ये जो इंसान है इन्होंने बोल दिया भैया फ्रीडम सर्वोपरि होना चाहिए, सबसे ऊपर झंडा किसका लहराएगा, फ्रीडम का लहराना चाहिए। तो जेएस मिल क्या बोलते हैं, जेएस मिल कौन, तो political thinker and activist from Britain. तो इनका यह मानना था कि J S Mill sets out good reasons why freedom of expression should not be restricted. इनका यह कहना था कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को इंसान के minimum area of non interference में ही डाला जाना चाहिए। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को कभी रिस्ट्रिक्ट मत करो। आप क्या सोच रहे हो और आप क्या बोलना चाह रहे हो उस चीज की आपको पूरी पूरी आजादी दी जाना चाहिए। आप चाहे गलत बोलो कुछ भी, लेकिन आपको उस चीज की आजादी दी जानी चाहिए, ठीक है। क्यों सवाल ये आता है कि आप, हाँ हमने आपकी बात मान ली, आप बोल रहे हो कि इंसानों को बोलने दिया जाना चाहिए, ठीक है, सबका मुंह है सब बोलेंगे, लेकिन क्यों बोलने दिया जाना चाहिए, ठीक है। क्यों आप इस आइडिया को, अ, क्या कह सकते हैं, क्यों इस आइडिया के फ्लैग बियरर बन रहे हैं, क्यों आप कह रहे हैं कि हाँ सबको बोलने की आजादी होना चाहिए, ठीक है। तो he offered a passionate defence of freedom of expression including freedom of thought and discussion. तो इन्होंने क्या किया है कि एक तरह से freedom of expression including freedom of thought and discussion, मतलब आप क्या सोचते हैं, आप क्या बोलना चाहते हैं, हर चीज को, अ, हर चीज को आजादी मिले, हर चीज को फ्रीडम मिलना चाहिए, हर चीज को minimum area of non interference में डाला जाना चाहिए। उसके लिए वो क्या करते हैं, ही ऑफर्ड फोर रीजंस, ठीक है, वो चार रीजन देते हैं why there should be freedom of expression even for those who espouse ideas that appear false और मिसलीडिंग टुडे। समझो, गहराई समझना टॉपिक की, ठीक है, डूबते चले जाओगे, इतना गहरा टॉपिक है ये। क्या कि minimum area of non interference में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन इंसान का आना चाहिए नहीं आना चाहिए। तो जेएस मिल जो है, ठीक है, जेएस मिल जो हम कह सकते हैं कि क्लासिकल लिबरलिज्म के थिंकर हैं, वो इस चीज को सपोर्ट करते हैं। वो बोलते हैं कि हाँ भैया पूरा पूरा, आ, मतलब पूरे क्या कहते हैं, कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं होना चाहिए, कोई भी कॉन्स्टेंट्स नहीं होना चाहिए, आ, और, अ, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है उसे अलाउ किया जाना चाहिए इंडिविजुअल को। तो वो चार रीजंस देते हैं, ठीक है। अगर आप गलत भी बोल रहे हो तो भी आपको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन दिया जाना चाहिए। क्या है चार रीजन, देखो, पहला,
देखो ये बॉक्स में डिटेल दी है आपको, क्वेश्चन नहीं आएंगे, आ, आ भी सकते हैं, ऐसा नहीं है आपने बोल दिया सर ने बोल दिया नहीं आएंगे तो पढ़ के नहीं जाए, इसलिए तो पढ़ा रहे हैं। आ भी सकते हैं, अगर टीचर इंटरनल क्वेश्चन सेट करते हैं तो क्वेश्चन आएगा भी इस पे, ठीक। लेकिन इस चीज को समझोगे तो आपके कंसेप्ट्स बिल्डअप होंगे, और जिसकी फाउंडेशन स्ट्रांग है तो आप आठ मंजिला इमारत भी बना सकते हो उस पर। तो फाउंडेशन स्ट्रांग रखना, बाकी सब मोह माया है, ठीक। तो देखो यहां पे क्या है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को क्यों रिस्ट्रिक्ट नहीं किया जाना चाहिए, जेएस मिल चार रीजन देते हैं। पहला सुनो, प्रेम से सुनना, ठीक है। पहला क्या है, first, no idea is completely false. What appears to us as false has an element of truth. If we ban false ideas, we would lose that element of truth they contain. आया समझ में? पढ़ के ही समझ में आ गया होगा, जिसको पढ़ के समझ में नहीं आया उनके लिए एग्जाम्पल भी आएगा, ठीक है, सब्र करो। देखो क्या है, तो जेएस मिल पहला रीजन तो ये देते कि अगर, अगर आप क्या करते हो, किसी को भी बैन करते हो कुछ बोलने से, या फिर कि, किसी को फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं देते हो, ठीक है, तो क्या हो रहा है कि आप एक ट्रुथ का जो एक एलिमेंट होता है ना उसे छुपा दे रहे हो, या फिर कह दे रहे, कह सकते हैं कि उसे ऊपर आने ही नहीं दे रहे हो। एक आपको एग्जांपल देता हूं, बहुत ग्राउंडेड एग्जांपल है, कनेक्ट करना, ठीक है। सबने बचपन में वो कहानी सुनी है ना कि एक गडरिया रहता है, तो वो गडरिया क्या बोल देता है कि वो भेड़ें जब लेके जाता है चराने, तो वो गांव वालों को परेशान करने के लिए बार बार क्या बोल देता है कि लोमड़ी आ गई, और या फिर कह सकते हैं वो सियार आ गया, वुल्फ आ गया, और उसने क्या ले गया, जो भेड़ें थी, शिप्स जो थी, तो उन्हें ले गया, ठीक है। तो इस तरह से वो झूठ मूठ बोल देता था। अब हम इस कहानी, इस कहानी से क्या सीखे, देखो तो कहानी से हम ये सीखे कि वो लड़का झूठ बोल रहा था, ठीक है। अब लेकिन जेएस मिल की थ्योरी में उसको सेट करो एग्जाम्पल को, तो जेएस मिल क्या बोलते हैं कि अगर कोई झूठ भी बोल रहा है तो उसमें एक एलिमेंट होता है सच का। अब यहां पे क्या सच का एलिमेंट, तो देखो लड़का झूठ बोल रहा था कि वो क्या कह सकते हैं लोमड़ी जो थी या फिर जो वुल्फ था वो आया नहीं था, ठीक है। लेकिन वो लड़का जब ये कहानी सुनाता था, झूठी मूठी कहानी भी, तो उसमें एक एलिमेंट तो ये था कि अगर वुल्फ आएगा तो वो भेड़ को लेके जाएगा, ये तो सच था ना, ये तो एक कह सकते हैं कि नेचुरल ट्रूथ हो गया। तो इस तरह से जेएस मिल बोलता है कि कोई अगर झूठ भी बोल रहा है तो उसे भी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन दिया जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि उस फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में एक एलिमेंट होता है ट्रुथ का। आया समझ में? ठीक है, चलो दूसरा पॉइंट, ठीक है, तो एक पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट क्या है, मैंने आपको यहां पे क्या बताया कि ऑफर्ड फोर रीजंस, चार रीजंस देते हैं वो कि क्यों फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को रेस्ट्रिक्ट नहीं किया जाना चाहिए। दूसरा पॉइंट समझो क्या है, तो second, truth does not emerge by itself, ठीक है, it is only through a conflict of opposing views that truth emerges, evolution of one from another. समझो, देखो जिन लोगों को स्टेटमेंट पढ़ के समझ में आ गया वेल एंड गुड, जिनको नहीं समझ में आया आप लोगों को भी एग्जांपल से समझाता हूं। जेएस मिल कहते हैं सेकंड पॉइंट में कि सच जो होता है ना आसमान से नहीं गिरता है, सच जो होता है आसमान से नहीं गिरता है, रात होती है तभी क्या होता है, दिन होता है। मतलब हमेशा जैसे हम कहते हैं अच्छाई है तभी बुराई है, ठीक है, भूत है ना इसीलिए भगवान है, तो वही कंसेप्ट है। जेएस मिल क्या कहते हैं कि truth does not emerge by itself, evolution होता है ट्रुथ का भी, कुछ गलत है कुछ झूठ है इसीलिए कुछ सही है, ठीक है। तो इस सेंस में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन रहेगा तभी लोग क्या करेंगे, कंट्रास्टिंग ओपिनियंस प्रेजेंट करेंगे, कोई झूठ बोलेगा और उस झूठ के अगेंस्ट में सच आएगा, ठीक है। तो इस तरह से सेकंड पॉइंट में वो इस चीज को सपोर्ट करते हैं। क्लियर हुआ ये? थर्ड पॉइंट देखो, ठीक है, what is the third reason which he offered. तो truth always runs the risk of being reduced to an unthinking cliche, ठीक है। It is only when we expose it to the opposing views that we can be sure that this idea is trustworthy. समझो भैया, अच्छी तरह से समझना, ठीक है, कि truth always runs the risk of being reduced to unthinking cliche. सच तो सच होता है, ठीक है। तो अब क्या होता है, जैसे दो और दो चार होते हैं, एग्जांपल समझो अपने आप ये स्टेटमेंट समझ में आ जाएगा। दो और दो चार होते हैं, इस चीज को आप मान के चले हो, बचपन से मान के चले हो। अब अगर मैं आपसे कहूँगा कि दो और दो पाँच होते हैं, तो बोलोगे सर इसीलिए आप सोशल पढ़ा रहे हो क्योंकि आपको मैथ्स के बारे में कुछ नहीं पता है, दो और दो चार ही होते हैं, ठीक। तो ट्रुथ क्या होता है, एक अनथिंकिंग क्लीशे की तरह हो गया। क्लीशे क्या मतलब, वो जो बात बार बार बोली जाती है जिस पर हम ध्यान देना ही छोड़ देते हैं, हम मान ही लेते हैं कि हाँ ये तो ऐसा ही है। लेकिन क्या होगा कि अगर हम उसको इस तरह से, अ, ट्रुथ के बारे में सोचेंगे ही नहीं, हम दो और दो चार होते चार होते हम मान के चल रहे हैं, ठीक है। लेकिन जब अपोजिंग व्यूज आएँगे, समझना, it is only when it is expose to opposing views. Opposing views कैसे, जैसे मैंने बोला दो और दो पाँच होते हैं, अब आप चार बोल रहे हो, मैं पाँच बोल रहा हूँ, कौन सही है कौन गलत है, दिखती बात है मैं गलत हूँ। लेकिन जब ये अपोजिंग व्यूज निकल के आए सामने, हमने अबैकस पे क्या करके देखा, वो दो, दो गोटी जो रहती, दो बीन्स, उनको दो और दो के साथ में जोड़ा और इधर दो और तीन को जोड़ा, पाँच देखा, तो हमने बोला कि पाँच होते हैं, ठीक है। तो जब तक आप सच के सामने एक अपोजिंग व्यूज नहीं लाएँगे तब तक क्या रहेगा, तब तक सच जो है एक तरह का क्या रहेगा, अनथिंकिंग क्लीशे की तरह माना जाएगा, ठीक है। Truth always runs the risk of being reduced to unthinking cliche. तो उसको और लेजिटिमेसी देने के लिए, या फिर कह सकते हैं कि जैसा टीम इंडिया है, आपको पता है टीम इंडिया बहुत अच्छा परफॉर्म करती है, ठीक है। तो अब क्या होगा, जब तक उसके अपोजिंग में कोई सी दूसरी टीम नहीं आएगी तो हम कैसे बोलेंगे कि अच्छी, अच्छा परफॉर्म करती है। जब वो अपोजिंग टीम्स को हराएगी तभी हम बोलेंगे ना अच्छा परफॉर्म करती है। तो उस तरह से क्या है कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होगा तभी लोग अपोजिंग व्यूज लाएँगे और तब हम कंपेयर कर पाएँगे कि क्या सच है क्या गलत है। तीसरा पॉइंट क्लियर हुआ। चलो चौथे पॉइंट पे आते हैं। We cannot be sure that what we consider true is actually true. समझना ये वाला पॉइंट भी। We cannot be sure that what we consider true is actually true.
Very often ideas that were considered false at one point of time, ठीक है, uh, by the entire society, uh, were suppressed and turned out to be true later on, ठीक है। अब स्टेटमेंट से जिसको समझ में आ गया वेल एंड गुड, नहीं आया अभी एग्जांपल लेते हैं हम। क्या होता है कि हम ये मान के चलते हैं कि कुछ चीजें क्या होती है, कुछ चीजें तो गलत हैं, ठीक है, और सोसाइटी क्या कर देती है, उन आइडियाज को सप्रेस कर देती है, लेकिन बाद में समझ में आता है कि यार वो आइडियाज सही थे। बाद में क्यों समझ में आता है? क्योंकि बाद में आपने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जब अलाउ किया तो लोगों ने फिर सच को एक्सप्रेस करने की कोशिश की होगी। आपने एक बार एक आइडिया को दबा दिया तो इसका मतलब ये नहीं कि वो आइडिया सच नहीं है, उसके अंदर भी एक एलिमेंट ऑफ ट्रुथ होगा। पहले पॉइंट से रिलेट करो, इसका एक एग्जांपल देता हूं, उससे आप बेहतर तरीके से कनेक्ट कर पाओगे। कॉपरनिकस ने क्या बोला कि अर्थ जो है, अर्थ क्या करता है, सन के आजू बाजू चक्कर लगाता है। ऐसा नहीं है कि सन अर्थ के आजू बाजू चक्कर लगाता है। अब इतनी ज्योग्राफी पढ़ ली है ना आपने टेंथ क्लास तक, तो क्या होता है कि पहले जो सोसाइटी थी, कहा कि जो हम डार्क एज में जो मैंने आपको बताया था कि जब चर्च की अथॉरिटी थी, यूरोपियन हिस्ट्री जो लिखी जा रही थी, तो वहां पे सब कुछ, अ, चर्च और पोप के हिसाब से चलता था। तो उन लोगों ने कॉपरनिकस को बोला ये कैसा बुड़बक इंसान है, क्यों? क्योंकि, अ, सन, हम तो क्या देखते हैं कि सन इधर से ईस्ट से आएगा वेस्ट में डूब जाएगा, ठीक है, हम इस तरह से देखते चलते हैं। तो इस सेंस में क्या हुआ, इस सेंस में अगर आप समझोगे तो कॉपरनिकस तो सही बोल रहे थे, लेकिन क्या कर दिया सोसाइटी ने उस ट्रुथ को सप्रेस करा और बाद में फिर जब और रिसर्चेस की गई तो वही आज सच है। तो इस तरह से क्या है कि आपको freedom of speech and expression को अलाउ करना पड़ेगा ताकि आप जिस, जिस चीज को गलत बोल के दबा रहे हो, क्या पता उसमें एक सच का एलिमेंट छुपा हो, ठीक है। तो ये चार रीजंस जो हैं, आगे चारों रीजन समझ में। देखो मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया, इस चीज को हम स्किप कर सकते हैं लेकिन स्किप इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि हर चीज कहीं ना कहीं आपकी थिंकिंग में फाउंडेशन बिल्डअप करने में आपकी मदद करने वाली है, ठीक है। तो ये चार रीजंस जो है, ये चार रीजंस किसके द्वारा प्रोवाइड किए गए? ये चार रीजंस जे एस मिल के द्वारा दिए गए। और वो क्यों दिए गए? तो he offered four reasons why there should be freedom of expression, ठीक है। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है उसे रिस्ट्रिक्ट क्यों नहीं किया जाना चाहिए, क्यों फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन दिया जाना चाहिए। क्वेश्चन बनेगा तो लिखोगे ना, चार पॉइंट है या पांच नंबर का अगर क्वेश्चन आएगा तो लेके आना पूरे पांच, नाक मत कटवाना, ठीक है। तो अब क्या कह सकते हैं हम, कंक्लूड अगर करें तो society that completely suppresses all ideas that are not acceptable today runs the danger of losing the benefit of what might turn out to be very valuable and knowledgeable. इस पॉइंट के साथ रिलेट कर सकते हो। तो अगर आप क्या कर देते हो कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को रिस्ट्रिक्ट करते हो तो आप बहुत सारे ऐसे आइडियाज को सप्रेस कर दोगे जो, अ, बहुत यूजफुल, बहुत नॉलेजेबल हो सकते हैं। आगे ना समझ में? तो ये पूरी कहानी थी जो मैंने आपको समझानी थी। अभी स्टार्टिंग ही है, अब टॉपिक यहां से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो टॉपिक यहां से स्टार्ट होता है। तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में आपको क्या समझ में आता है ये बताओ, ठीक है। इन जनरल लेमैन डेफिनेशन में आपसे पूछा जाए अगर कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन से आपको क्या समझ में आएगा, तो आप ये बोलेंगे कि सर हम जो सोच रहे हैं उस चीज को हमें एक्सप्रेस करने की आजादी हो।
आपने क्या सोचा? आपने ये सोचा कि स्कूल की छुट्टियां अब एक साल तक क्या कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए, क्योंकि एक साल तक तो ये कोरोना वाले लॉकडाउन में क्या रहा, स्कूल पूरा बंद ही रहा, तो अब जब स्कूल जब भी खुलेगा तो अब कोई छुट्टियां नहीं दी जाना चाहिए। यह आपका सोचना है, जरूरी नहीं कि हर इंसान इससे एग्री कर जाए। कुछ स्टूडेंट्स आज भी ऐसे होंगे जो बोल रहे होंगे कि चलता रहे कोरोना, ठीक है, स्कूल ना भी खुले तो भी चल जाएगा। तो सबके अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं, ठीक है, लेकिन आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू को एक्सप्रेस कर पाओ, ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, ठीक है, ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, उसे माना जाए नहीं माना जाए वो एक अलग इशू हो, सेकेंडरी चीज हो जाती है। प्राइमरी क्या है, that you should be in a position that you can express your view point, ठीक है, ये चीज हो गई। तो let us understand this with some examples. अब आपकी बुक में जो कुछ एग्जाम्पल दिए हैं तो उन एग्जाम्पल्स की मदद से हम समझते हैं, ठीक है। आपकी बुक में क्या एग्जाम्पल क्या दिया है कि there are demands to ban books, plays, films और एकेडमिक आर्टिकल्स इन रिसर्च जर्नल्स, ठीक है। तो आपकी बुक में जैसे एग्जाम्पल दिए अभी बहुत सारे, यहां पे मैं बताऊंगा सारी चीजें ये कि कंटिन्यूसली आपने देखा होगा प्रोटेस्ट होता रहता है, ठीक है। अब बुक जब लिखी गई थी उस टाइम पीरियड की ये सारी चीजें हैं, तो आज के रिसेंट में जैसे हम आपको बताएं तो स्पेसिफिक कम्युनिटीज डिमांड करती है कि ये पिक्चर को रिलीज मत होने दो, ठीक है, इस राइटर की बुक को पब्लिश मत होने दो, ठीक। तो इस तरह से क्या होता है, कंटिन्यूस डिमांड्स होती है यहाँ पे to ban books, plays, films, academic articles, ये सारी चीजें। तो अब बताओ इज इट जस्टिसेबल, ये जस्टिसेबल है या नहीं है ये बताओ, ठीक है। अब इसको आप कहां से जोड़ के देखना, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन से जोड़ के देखना कि जिसने वो बुक लिखी है, जिसने वो फिल्म बनाई है, उस इंसान के फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को कर्टेल किया जा रहा है, रिस्ट्रिक्ट किया जा रहा है। उन्होंने सोचा और लोगों को बताने की कोशिश की, ठीक है, उन्होंने सोचा और लोगों को बताने की कोशिश की, लेकिन उसे बैन करने की जब डिमांड उठ रही है तो क्या वो जस्टिसेबल है, क्या उसे बैन किया जाना चाहिए, ठीक है। तो freedom of expression is a fundamental value and for that society must be willing to bear some inconvenience to protect it from people who want to restrict it. ये स्टेटमेंट समझ लो, परम ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी। क्या कि जस्टिशिएबल नहीं होता है कि आप हमेशा चीजों को बैन करो। क्यों? क्योंकि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है ना, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन क्या है, फ्रीडम, फ्रीडम को जो, जो आपने ब्रॉड आइडिया पढ़ा तो उसमें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन भी एक फंडामेंटल बेसिक आइडिया होता है, एक वैल्यू होती है जिसे क्या किया जाना चाहिए, जिसे लोगों को अलाउ किया जाना चाहिए, ठीक है। तो freedom of expression is a fundamental value and for that society must be willing to bear some inconvenience. अगर मैं कुछ गलत कह भी रहा हूं जो शायद सच नहीं है, मतलब फॉल्स है, ठीक है, तो भी सोसाइटी को क्या करना होगा, इनकन्वीनियंस बियर कर लेना चाहिए। जैसे मैंने आपको बताया था, हम देखो ये मैं नहीं कह रहा हूं, और एक चीज बता देता हूं, नहीं तो आप मेरे सिर पर नारियल फोड़ दो, ठीक है। ये कौन कह रहे हैं, ये जेएस मिल के आइडिया से देख रहे हैं हम। जेएस मिल के आइडिया के हिसाब से देखिए तो आपको हार्म प्रिंसिपल में उन्होंने क्या बताया था कि हार्म प्रिंसिपल में उन्होंने ये बताया था कि अगर कोई अदर रिगार्डिंग एक्शन है भी, ठीक है, मतलब मैंने अगर मान लो डीजे बजा भी दिया रात में, ठीक है, तो डीजे बजा दिया तो ऐसा नहीं कि मेरे ऊपर लीगल एक्शन ले लिया जाएगा, तिहाड़ जेल में पहुंचा दोगे कि बस अब इनको फांसी लगाना है, ठीक है। अगर वो
हार्म अगर मैं माइनर हार्म है कि लोगों को बहुत ज्यादा मेजर हार्म नहीं हो रहा है, हार्म अगर माइनर है, हार्म प्रिंसिपल के हिसाब से अगर मैं आपको हार्म पहुंचा रहा हूं अपनी एक्शन से जो कि हार्म माइनर है, तो उसमें legal action, use of, uh, force by law तो होना ही नहीं चाहिए। उसमें क्या होना चाहिए, सोसाइटल डिसअप्रूवल होना चाहिए। तो वो सोसाइटल डिसअप्रूवल की बात करते थे जेएस मिल। तो यहां पे भी वही बोलते हैं कि अगर कोई अपनी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को प्रैक्टिस कर रहा है तो उसके चलते सोसाइटी को थोड़ा सा इनकन्वीनियंस सह लेना चाहिए, ठीक है, सोसाइटी को थोड़ा सा इनकन्वीनियंस सह लेना चाहिए to protect it from people who want to restrict it, ठीक है, लोगों को रिस्ट्रिक्ट नहीं करना चाहिए। और इस, अ, मतलब इस तरह का जो आइडिया है ना ये कि सोसाइटी को फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के चलते थोड़ा सा इनकन्वीनियंस, थोड़ा सा टॉलरेशन की पॉलिसी अडॉप्ट कर लेना चाहिए, ये आइडिया जो है तो वोल्टायर के वर्ड्स में सबसे बेहतर सूट होता है। ये मैंने आपको पहले भी बताया था, उनके शब्द को समझना, ये स्टेटमेंट दिल को छू जाएगा आपके, ठीक है। क्या है, I disapprove, I disapprove of what you say, ठीक है, I disapprove of what you say but I will defend to death your right to say it. आप क्या बोल रहे हो मैं उससे डिसअप्रूव करता हूं, मैं बिल्कुल आप में इंटरेस्टेड नहीं हूं, आप जो बोल रहे हो गलत बोल रहे हो, लेकिन ये आपका अधिकार है कि आप बोलो उस चीज को, और आपके उस अधिकार को दिलाने के लिए मैं मरते दम तक खड़ा रहूंगा, ठीक है। तो ये आइडिया जो है ये एक्सट्रीम, अ, कह सकते हैं टॉलरेंस को शो करता है कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है, वेस्टर्न कंसेप्ट जो है, या फिर कह सकते हैं क्लासिकल लिबरलिज्म का जो आइडिया है, क्लासिकल लिबरलिज्म में जो फ्रीडम का स्टैंड था, उस चीज को वोल्टायर अपने वर्ड्स में शो करने की कोशिश करते हैं। आया ना समझ में? तो ये मैंने आपको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ऊपर एक थोड़ा सा फाउंडेशन दिया है, ठीक है। अब इस चीज को अगर यहां पे देखोगे तो incidents which shows the denial of freedom of expression, ठीक है। यहां पे मैंने आपको क्या बताया कि there, there are being continuous demands to ban books, plays, films और एकेडमिक आर्टिकल्स। तो कुछ इंसिडेंट्स जैसे यहां पे दिए गए हैं, Deepa Mehta was not allowed to make a film about widows in Varanasi, ठीक है। तो जैसे वाटर एक मूवी है, पुरानी मूवी है, शायद 2007 वगैरह में आई थी। तो दीपा मेहता जो है, ठीक है, वो पहले ये मूवी वाराणसी में बनाना चाह रही थी, लेकिन क्या हुआ, कंटिन्यूस प्रोटेस्ट और इन सारी चीजों के चलते फिर उन्होंने ये मूवी ब-, उन्हें मतलब बनाने ही नहीं दी गई वाराणसी में। मूवी तो बनी लेकिन उन्होंने फिर दूसरी जगह, दूसरी लोकेशन, सारी चीजें करी, ठीक है। तो ये जो है, अब लोगों ने क्यों अपोज किया होगा सोचो, वो उनका फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन था। दीपा मेहता चाहती थी कि विडोज का जो प्लिथ है, जो उनको परेशानियां सहनी पड़ती है, किस तरह से, अ, अ, रिलीजियस प्लेस में विडोज की जो पोजीशन है बहुत डिग्रेडिंग है, तो इस चीज को वो शो करना चाहती थी। लेकिन लोगों ने प्रोटेस्ट क्या किया कि जब आप ये शो करोगे, आप तो अपनी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पे शो कर दोगे, लेकिन वर्ल्ड वाइड इंडिया की इमेज क्या होगी, एक नेगेटिव इमेज पोर्ट्रेट होगी, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, देखो लोगों ने अपना ओपिनियन दिया, अम, दीपा मेहता अपना ओपिनियन दे रही थी क्या कि, अ, मेरी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का मुझे एक्सरसाइज करना चाहिए, ठीक है। तो लेकिन क्या होता है, अल्टीमेटली उन्हें वाराणसी में बनाने नहीं दी जाती। Ramayan retold by
ओब्रे मेनन, ठीक है, ओब्रे मेनन के द्वारा जो बुक लिखी गई है, तो वो भी उसी तरह से कि रिलीजियस लाइंस पे लोगों ने प्रोटेस्ट किया कि उन्हें ये बुक नहीं लिखना चाहिए। और उससे बेहतर एग्जांपल क्या हो गया कि सनेटिक वर्सेस बाय सलमान रुश्दी, ठीक है, कंट्रोवर्शियल पर्सनैलिटी। अब सलमान रुश्दी ने जो अपनी बुक लिखी, ठीक है, तो उसमें उन्होंने क्या किया, ओपनली अलग-अलग रिलीजियस सेंटिमेंट्स पे आ, मतलब अपना व्यू पॉइंट देते हुए क्रिटिसाइज भी किया है, ठीक है, और लोगों के सेंटिमेंट्स हर्ट भी हुए। तो इस कारण से क्या है, सलमान रुश्दी के ऊपर तो मतलब हमेशा ही कंट्रोवर्सी रहती है, इनके प्लेस देख लो, ठीक है, ये कुछ बोल भी देते तो भी कंट्रोवर्सी हो जाती है। तो इस तरह से क्या है कि ये अपनी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का हवाला देते हैं कि मैं अपनी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का इस्तेमाल कर रहा हूं, ठीक है, और लोग क्या बोलते हैं कि हमारे सेंटिमेंट्स हर्ट हो रहे हैं। अब इस चीज को अगर आप किसके पर्सपेक्टिव से देखोगे, जेएस मिल के पर्सपेक्टिव से, या फिर हम कह सकते हैं कि जो क्लासिकल लिबरलिज्म है, ठीक है, तो वहां पे वो कैसे देख रहे हैं कि सोसाइटी को इनकन्वीनियंस बियर करना चाहिए, अगर वो गलत भी बोल रहे हैं तो सुनो, उन्हें आजादी दी जाना चाहिए एक्सप्रेस करने की अपनी फ्रीडम को, ठीक है। The last temptation of Christ, तो वही कहानी लास्ट टेम्पटेशन ऑफ क्राइस्ट इस पिक्चर के साथ में है। और मी नाथुराम बोलते, तो अब जैसे नाथुराम गोडसे, दो स्कूल ऑफ थॉट्स है, समझाता हूं मैं आपको, ठीक है। कुछ लोगों का यह भी मानना है कि नाथुराम गोडसे ने महात्मा गांधी को असैसिनेट किया है तो वो गलत किया है, बिल्कुल गलत किया है, ठीक है, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन नाथुराम गोडसे का भी अपना एक स्टैंड था, और जब उस स्टैंड को दिखाने की कोशिश की गई तो लोगों ने प्रोटेस्ट किया, ठीक है, लोगों ने प्रोटेस्ट किया, तो उसके चलते क्या होता है, all were banned after protest. तो ये जितने भी एग्जाम्पल मैंने दिए ना, ये सारे एग्जाम्पल क्लासिकल एग्जाम्पल है किस चीज के, कि लोगों को किस तरह से फ्रीडम ऑफ, लोगों की फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को किस तरह से डिनाई किया गया है। अब, अब आपके लिए होमवर्क देता हूं मैं, आप बताओ मुझे कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को डिनाई करना सही है या गलत है, ठीक है। बैनिंग जो है, ये बैन कर देने वाला ऑप्शन सही है या गलत है, क्यों? क्योंकि देखो अल्टीमेटली मैंने आपको क्या बताया था कि कोई भी आर्ग्यूमेंट होगा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में, तो हर आर्ग्यूमेंट का दो डायमेंशन होगा, हर अगर गलत है तो गलत में भी एलिमेंट ऑफ ट्रुथ रहता है, और सही है तो सही में भी एक डायमेंशन ऐसा रहेगा जहां उसे गलत प्रूफ किया जा सकता है। आगे ना समझ में? तो इसके चलते क्या है, इसके चलते मतलब एक बहुत ग्रे एरिया डेवलप हो जाता है कि क्या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन कितना होना चाहिए, उसका जो एरिया ऑफ इंटरफेरेंस है वो कितना होना चाहिए, लोगों को कहां तक अलाउ किया जाना चाहिए, नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है। बैनिंग क्या सोल्यूशन होगा, ठीक है, तो banning is an easy solution for short term. Short term के लिए बैनिंग बहुत इजी सॉल्यूशन है, ठीक है। आपने बैन कर दिया उस चीज को कि आपको ये बुक नहीं लिखने दी जाएगी, आपको ये मूवी नहीं बनाने दी जाएगी, ठीक है, but it is very harmful for long term prospects, ठीक है। लॉन्ग, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से अगर देखोगे तो वो हार्मफुल होता है बैनिंग। क्यों? क्योंकि जब आप चीजों को बैन करने लगते हो ना, तो एक बार आपने बैन कर दिया, दो बार बैन कर दिया, तो उसके चलते क्या होगा कि सोसाइटी उस चीज की यूज टू हो जाएगी, ठीक है, यूज टू हो जाएगी। और फिर क्या होने वाला है, तो जो जेएस मिल ने चार आर्ग्यूमेंट दिए उससे कनेक्ट करने की कोशिश करना कि बहुत सारे ऐसे आइडियाज हैं जिन्हें सप्रेस कर दिया जाएगा, ठीक है, जो सच में सच हो सकते थे, लेकिन क्योंकि banning was an easy tool और उसको जब यूज करते चले गए तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को बैन करते जाओगे, रिस्ट्रिक्ट करते जाओगे, तो बहुत सी बार क्या होगा, जो सच में सच होता है उस चीज को दबा दिया जाएगा और जो कह सकते हैं कि फॉल्स है, ठीक है, तो उस फॉल्स को ट्रुथ की तरह डिपिक्ट कर दिया जाएगा। आया समझ में? तो यहाँ पे वही आर्ग्यूमेंट आता है कि because once once one begins to ban then one develops a habit of banning and in this habit of banning you are bound to you are bound to lose the element of truth. ठीक है, जो सच होगा उसे आप भूल जाओगे, वो आपसे खो जाएगा। आ गया समझ में? तो इस सेंस में क्या है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन बहुत ज्यादा जरूरी है। अब क्या होता है ना, एक चीज और समझाता हूं बहुत अच्छी तरह से कि जब ये बैनिंग एक इजी ऑप्शन हो जाता है तो उसके चलते क्या होगा कि जैसे फॉर एग्जांपल आज के समय में हम स्टेट की बात करें, डेमोक्रेसी में बात की जाए, डेमोक्रेसी में अगर इंडिविजुअल्स को अलाउ नहीं किया जाएगा अपने आप को एक्सप्रेस करने, ठीक है, और आप क्या कर दोगे, उन्हें सप्रेस करते चले जाओगे, तो वो डेमोक्रेसी कब डिक्टेटरशिप में बदल जाएगी आपको पता नहीं चलेगा। ठीक है, जो कह सकते हैं कि टेरेनी वाला एलिमेंट है ना, वो यहाँ पे क्या हो जाता है, स्ट्रांग हो जाता है। तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन तो एक ऐसा राइट है जो होना चाहिए, और ये आज और कल की आ, मतलब डिबेट नहीं है। ये कहां से आप फ्रेंच रेवोल्यूशन से उठा के अगर देखोगे ना, तो उस टाइम पीरियड से ही लोग फ्रांस को ऐसा मतलब यूरोपियन हिस्ट्री के हिसाब से अगर देखें हम, यूरोसेंट्रिक हिस्ट्री, क्योंकि वर्ल्ड वाइड हिस्ट्री तो यूरोप के पर्सपेक्टिव से लिखी गई है, तो यूरोसेंट्रिक हिस्ट्री क्या बताती है कि सारे अच्छे आइडियाज कहां से निकल के आए हैं, फ्रांस से निकल के आए। जब फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ तो वहां से निकल के आए। हम भी पढ़ रहे हैं तो उस पर्सपेक्टिव से पढ़ लेते हैं। तो जो लिबर्टी, ठीक है, लिबर्टी के आइडिया, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी के जो कोर आइडियाज निकल के आए फ्रेंच रेवोल्यूशन से, तो उसमें यह बात की जाती है कि लिबर्टी जो दी जाए इंडिविजुअल को, तो वो freedom of speech and expression, freedom of thought, ठीक है, इन सारी चीजों की भी क्या दी जानी चाहिए, लिबर्टी दी जाना चाहिए। और बहुत सारे सवाल ऐसे उठते हैं यहाँ पे, देखो अब अब वही वाली बात आती है कि जब आप बोल रहे हो कि बैनिंग लॉन्ग टर्म में सही नहीं है, तो फिर आपने तो गवर्नमेंट ने खुद क्या बना के रखा है, एक सेंसर बोर्ड बना के रखा है, ठीक है। गवर्नमेंट ने, देखो अच्छा सवाल है, गवर्नमेंट ने तो खुद सेंसर बोर्ड बना के रखा है, तो फिर ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को कर्टेल नहीं करता है। तो कंसेप्ट समझो, देखो हर चीज का डायमेंशन होता है एक देखने का। अब वो सेंसर बोर्ड क्यों बनाया गया है, ताकि उन सारे एलिमेंट्स को सेंसर किया जा सके जो कल को सोसाइटी में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, सोसाइटी में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कोई मूवी है, कोई मूवी में अगर कोई एक स्पेसिफिक सीन है, या तो सीन को क्या किया जाता है, सेंसर बोर्ड के द्वारा हटाया जाता है, उस सीन को डिलीट किया जाता है, ना कि पूरी मूवी को। हाथ में आपको समस्या होगी तो आप उस हाथ का इलाज करवाओगे, उस हाथ को काट के नहीं रख दोगे, ठीक है। तो उसी तरह से क्या है कि सेंसर बोर्ड का काम करने का तरीका और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे रिस्ट्रिक्शन लगाने का तरीका दो अलग-अलग चीज है, दोनों अलग-अलग चीजों को एक तराजू में नहीं तोला जा सकता है, ठीक है। अब जैसे एक एग्जांपल आपकी बुक में यह भी अच्छा दिया है क्या कि ब्रिटेन के रॉयल फैमिली में जैसे जो इंसान काम करता है उनके साथ, रॉयल पैलेस में जो काम करेगा, तो उस इंसान से पहले ही काम कर, काम पे रखने से पहले कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा लिया जाता है कि आप काम छोड़ के जाओगे ना तो आप किसी को कभी इंटरव्यू नहीं दोगे, आप कभी कुछ लिख नहीं सकते हो किसके बारे में, ये जो रॉयल फैमिली है ब्रिटेन की इसके बारे में, ठीक है, कभी कुछ लिख नहीं सकते हो, किसी को इंटरव्यू नहीं दे सकते हो। तो ये क्या है, ये भी एक तरह से फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे क्या कर्टेलमेंट है नहीं है, सोचो, आराम से सोचना। रात में सोने से पहले सोचोगे तो सपने में भी यही सोचोगे आप, ठीक है, सोचना जरा उस चीज पे।
आगे समझ में? तो कॉन्स्ट्रेंट्स जो लगाए जाते हैं, तो constraints of different kind thus exist and we are subject to them in different situations. तो कॉन्स्ट्रेंट्स जो लगाए जाते हैं ना, वो अलग-अलग तरह के होते हैं और उन अलग-अलग तरह के कॉन्स्ट्रेंट्स को हम क्या करते हैं, we are subject to them in different situation. तो depending on the situation constraints सही भी है गलत भी है। स्टार्टिंग में चले जाओ एकदम, ठीक है, एकदम स्टार्टिंग में चले जाओ, वहां पे हमने क्या पढ़ा था कि फ्रीडम क्या है। फ्रीडम एक तरह से freedom comes with some constraints. Absence of constraints आप बोल रहे हो, लेकिन उस एब्सेंस का भी मीनिंग क्या होता है कि मिनिमम या फिर रिड्यूस्ड सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स होना चाहिए। तो आप एकदम ये नहीं बोल सकते हो कि एकदम खुली छूट है, तो खुली छूट हो जाएगी तो उसमें क्या हो जाएगा कि जो पावरफुल है वो तो वीक के ऊपर एकदम डोमिनेट करके बैठ जाएगा। तो इसके लिए क्या है कि कॉन्स्ट्रेंट जो होते हैं अलग-अलग तरह के होते हैं, ठीक है, होते हैं कॉन्स्ट्रेंट अलग-अलग तरह के होते हैं, thus exist and we are subject to them in different situations. तो अलग-अलग सिचुएशन में अलग-अलग कॉन्स्ट्रेंट्स, जैसे for example, some constraints are difficult to fight against. कभी-कभी क्या होता है कि स्टेट, गवर्नमेंट या फिर कह लो आपकी रिलीजियस अथॉरिटीज जो होती है वो कॉन्स्ट्रेंट लगा देती है, ठीक है। अब जैसे सनेटिक वर्स सलमान रुश्दी की जो बुक लिखी गई, तो वो क्या है, उसके ऊपर रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस ने बढ़ चढ़ के क्या किया, अपोज किया, ठीक है, रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस ने बढ़ चढ़ के अपोज, अपोज किया। तो इस तरह के जो कॉन्स्ट्रेंट्स लगेंगे अब, ठीक है, क्योंकि ये क्या हो रहा है, एक प्रेशर क्रिएट हो रहा है, तो sometimes these constraints are difficult to fight against, इनसे आप नहीं लड़ पाओगे। फिर कुछ कॉन्स्ट्रेंट्स ऐसे भी होते हैं, कॉन्स्ट्रेंट्स बाय विलिंगनेस, कभी-कभी हम खुद से कॉन्स्ट्रेंट लगाते हैं चीजों पे, हमारे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे, हमारी फ्रीडम पे। आपको आइसक्रीम खाने की फ्रीडम है पूरी पूरी, ठीक है, अभी ये वीडियो लेक्चर बंद करके आप आइसक्रीम खा सकते हो, कोई नहीं रोक रहा है, लेकिन आप कभी-कभी आइसक्रीम खाने के ऊपर कॉन्स्ट्रेंट खुद से लगा लेते हो। कैसे लगाते हो, खुद से क्यों लगाते हो? अब आपको सर्दी हो रही है, तो सर्दी हो रही है तो क्या करना होगा आपको, आइसक्रीम आप खुद नहीं खाओगे ना, तो ये जो कॉन्स्ट्रेंट लगाया है ये आपने अपनी विलिंगनेस से लगाया है। आगे समझ में? तो constraint depends on different situation. कुछ कॉन्स्ट्रेंट आपके ना चाहते हुए भी लगाए जाते हैं, वो, आ, मतलब उनसे लड़ना भी आसान नहीं होता है, कुछ कॉन्स्ट्रेंट आप खुद लगाते हो। तो अब इस केस में तो आप ये नहीं बोलोगे कि आपकी फ्रीडम को रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया, आपने खुद नहीं आइसक्रीम खाई है ना, क्यों? क्योंकि आपको पता है आइसक्रीम खा लेंगे तो सर्दी और बिगड़ जाएगी, ठीक। तो उस सेंस में आपको एक ब्रॉड डायमेंशन रखना होगा जब आप फ्रीडम को पढ़ते हो, ठीक है। फ्रीडम में कॉन्स्ट्रेंट्स की बात करते हो, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे थे हम चीजें, लेकिन अब चैप्टर भी कंक्लूड हो रहा है तो आप सारी चीजों को मिक्स कर सकते हो कि चैप्टर, अ, मतलब ब्रॉड फ्रीडम की हेडिंग को ले सकते हो आप, ठीक है। तो लेट्स सम अप, उसको सम अप करते हैं हम कैसे कि फ्रीडम जो है, तो freedom means absence of external constraints. Starting में डेफिनेशन यही पड़ी थी, फ्रीडम का मतलब क्या होता है कि कोई एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स नहीं होना चाहिए। Freedom means absence of external constraints, ठीक है। तो अब, अ, जब कॉन्स्ट्रेंट्स नहीं होंगे तो उसमें वही समस्या आती है कि इंडिविजुअल क्या है, अपने आप को हार्म भी तो कर सकता है। तो यहां पे फिर क्या कहा जाता है कि freedom embodies our capacity and our ability to make choices, ठीक है। लेकिन फ्रीडम क्या करती है, हमारे को कॉन्स्ट्रेंट्स खत्म कर देना ही फ्रीडम नहीं है। फ्रीडम जब हमारे पास सही मायने में होगी तो वो क्या करेगी, हमारी एबिलिटी टू मेक चॉइसेस, इस चीज को एनहांस करती है फ्रीडम, ठीक है। तो choices comes from responsibility of our action and their consequences. अब जब देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो फ्रीडम में क्या है, एब्सेंस, देखो कनेक्ट करना, freedom means absence of constraints, constraints की कमी होना चाहिए। अब कॉन्स्ट्रेंट्स की जब कमी होना चाहिए ना, तो उसमें क्या होगा कि आपके पास में चॉइसेस के ऑप्शन रहेंगे, ठीक है। अब आपको बोल दिया गया कि आपके ऊपर कोई बंदिश नहीं है, तो आप अपने हिसाब से चीजों को करोगे। लेकिन जब आप अपने हिसाब से चीजों को करोगे तो क्या होगा, choices comes from responsibility for our action and their consequences. एक एग्जांपल लेते हैं, चलो ठीक है। एग्जांपल क्या लेते हैं कि पेरेंट्स बोल रहे थे, क्या बोल रहे थे कि पढ़ लो बेटा, ठीक है, पढ़ लो बेटा। क्यों? क्योंकि एग्जाम में आप पढ़ के जाओगे तभी तो कुछ लिख के आओगे, नहीं तो आगे पीछे वालों के भरोसे जाओगे फिर तो एग्जाम में, ठीक है। तो उस तरह से पेरेंट्स ने बहुत बोला पढ़ लो पढ़ लो, लेकिन आप नहीं पढ़े। तो अब क्या होगा कि आपने अपनी फ्रीडम एक्सरसाइज करी, बोला कि पढ़ू ना पढ़ू ये मेरी फ्रीडम, ठीक, आपने अपनी फ्रीडम एक्सरसाइज करी, आपने चूज क्या करा, नहीं पढ़ना। तो आपने जो चॉइस बनाई है, चॉइस कम्स फ्रॉम रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो आप अपने बुरे मार्क्स के लिए फिर खुद रिस्पॉन्सिबल रहोगे। आगे समझ में? तो choices comes from responsibility of our action and their consequences. और फिर बुरे नंबर आएंगे, ठीक है, बुरे नंबर आएंगे और कह सकते हैं पिटाई होगी, तो उसके जो कंसीक्वेंसेस होंगे उसके लिए आप खुद जिम्मेदार रहोगे। आया ना समझ में? तो इस तरह से आपको चीजों को समराइज करना कि फ्रीडम जो है, फ्रीडम में कॉन्स्ट्रेंट्स बुरे नहीं है, ठीक है, कॉन्स्ट्रेंट्स बुरे नहीं है, बस वो कॉन्स्ट्रेंट सिचुएशन पे डिपेंड करते हैं। और उसके बाद में जब आप फ्रीडम में बोलते हो कि हमें चॉइसेस रहना चाहिए, तो आपकी चॉइसेस, आप फ्रीडम को एक्सरसाइज करके अपनी चॉइसेस ले रहे हो, तो आपकी चॉइसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल भी आप खुद रहोगे। क्लियर हुआ ये? ठीक है। तो therefore one is needed to develop the capacity to make choices. तो इसीलिए क्या है, फ्रीडम का सही मायना में अगर हम देखें तो वही होगा कि आप अपनी कैपेसिटी टू मेक चॉइसेस उन्हें डेवलप करो, ठीक है। आप सही मायने में चॉइसेस जो है वो करेक्टली चूज कर पाओ चीजों को। डिसीजन लेने की आपकी जो कैपेसिटी है, आपकी पोटेंशियल को डेवलप करना ही क्या है, आपकी पोटेंशियल को डेवलप करना ही सही मायने, सही डेफिनेशन है फ्रीडम की, ठीक है। थ्रू, और वो जो कैपेबिलिटी है कि कैसे सही डिसीजन लिया जाए वो कैसे डेवलप होगा, तो through education and cultivation of judgments. तो आप सही एजुकेशन, सही कल्टीवेशन ऑफ जजमेंट को जब इंक्लूड करोगे तो अपने आप क्या होगा, ऑटोमेटिकली, अ, सही डिसीजन लेने की जो पोटेंशियल है वो डेवलप होते चली जाएगी, ठीक है। और ये उतना ही जरूरी है, it is important as much as it is needed to be nurtured by limiting the authority of state and society, ठीक है। जब आप फ्रीडम को एब्सेंस ऑफ कांस्टेंट के पर्सपेक्टिव से देखते हो, आप क्या बोलते हो कि स्टेट जो है उसकी अथॉरिटी की, मतलब स्टेट की जो अथॉरिटी उसको लिमिट किया जाए, तो स्टेट की अथॉरिटी को लिमिट करना भी उतना ही जरूरी है जितना क्या आप अपने डिसीजन मेकिंग प्रोसेस को डेवलप करो। आया समझ में? तो देखो भैया, इसी के साथ हमारा ये चैप्टर जो है कंप्लीट होता है। चैप्टर कंप्लीट होता है। अगर आपको ये लग रहा है freedom of expression lengthy topic था, अलग-अलग डायमेंशन देखे सर हम तो चक्कर ही खा गए, तो एक बार मैं आपको दो मिनट में समराइज कर देता हूं। देखो क्या है, समराइज कैसे कर सकते हैं कि, अ, जेएस मिल जो है, तो जेएस मिल क्या है, वो आर्ग्यूमेंट देते हैं कि freedom of expression should not be restricted, ठीक है। तो वो आर्ग्यूमेंट चार पॉइंट्स में देते हैं, चारों पॉइंट्स मैंने आपको बताया, ठीक है। फिर उसके बाद में अगर हम देखें तो क्या चीज, मतलब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को रिस्ट्रिक्ट करना या फिर बैनिंग करना चीजों की, ये जस्टिशिएबल है या नहीं है? तो ये जस्टिशिएबल नहीं है। क्यों? शॉर्ट टर्म में तो सही, लॉन्ग टर्म में क्या है कि आप जो, अ, ट्रुथ का एक एलिमेंट होता है जेएस मिल के हिसाब से, आप उसे खो दोगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या कहते हैं वो कि, अ, चीजों को अलाउ किया जाना चाहिए, लॉन्ग टर्म में वो सही नहीं होता है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को कर्टेल करना, ठीक है। और <coughs> सॉरी, ठीक है, फिर ये जो कांस्टेंट है ना, तो ये कांस्टेंट सही होते हैं गलत होते हैं, तो मैंने आपको भी बताया कि कांस्टेंट जो है बहुत अलग-अलग तरह के होते हैं। तो कांस्टेंट किस पे डिपेंड करते हैं, सिचुएशन पे, और उस सिचुएशन के हिसाब से अगर आप कांस्टेंट देखोगे तो कांस्टेंट्स भी जरूरी है, और कांस्टेंट के साथ साथ जरूरी यह है कि आप अपनी चॉइसेस के लिए खुद रिस्पॉन्सिबल होते हो, उनके जो कॉन्सिक्वेंसेस होंगे उनके लिए खुद रिस्पॉन्सिबल होते हो। तो आपको, अ, फोकस उस चीज पे किया जाना चाहिए कि आप कैसे सही चॉइसेस लेने के लिए सक्षम बन पाए, ठीक है, उस कैपेसिटी को कैसे डेवलप करें, वो सही मायने में फ्रीडम होगा, उतना ही जितना कि आप फ्रीडम में क्या बोलते हो कि स्टेट की जो अथॉरिटी है उसे लिमिट किया जाए, रिस्ट्रिक्ट किया जाए, ठीक है। So this was all about freedom of expression and this whole chapter. So with this we come to an end of our chapter, ठीक है, चैप्टर कंप्लीट हुआ, नाचो गाओ ऐश करो। तो अब क्या है नेक्स्ट चैप्टर जो है आपका, एक पॉलिटिकल आइडिया समझा है आपने, अभी आपने इंट्रोडक्शन वाला पहला चैप्टर देखा, दूसरा फ्रीडम देखा है। अब जो नेक्स्ट आपका पॉलिटिकल आइडिया है कौन सा, इक्वालिटी, फ्रीडम और इक्वालिटी। चलो मैं आपको लूपिंग करवा देता हूं, मतलब ये चैप्टर और पिछला अगला चैप्टर जो है जुड़ा हुआ है बताता हूं। फ्रीडम और इक्वालिटी जो है ना, दोनों आपस में बहुत गहरी दोस्ती लेकर बैठे हैं। कैसे, कहां, क्या, वो जब हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो चीजें ऑटोमेटिकली क्लियर होते चली जाएगी, उसको उसके साथ जोड़ के देखना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then stay connected, keep learning with Magnet Brains. Thank you.